Hello everyone welcome to our YouTube channel audioverse School of Magic chapter 341 to 360 आसमान से अविश्वसनीय रूप से चिपचिपी मिट्टी की एक बड़ी फुहार उड़ी, झांग जियाहो और आदर्श तुरंत मिट्टी के लोगों में बदल गए। झांग जियोहो को खुद को साफ करने में काफी मेहनत करनी पड़ी और अब वह फिर से एक मिट्टी के बंदर में बदल गया। टीएल नोट जियोहो का मतलब छोटा बंदर भी हो सकता है। आदर्श बेहतर जगह पर था, इसलिए नहीं कि उस पर कीचड़ नहीं लगा था, बल्कि वह शुरुआत में ही गंदा था, इसलिए मिट्टी की एक अतिरिक्त परत से वास्तव में कोई फर्क नहीं पड़ा। भाई भाई आदर्श, अब हमें क्या करना चाहिए? झांग शियाहो, जो आखिरकार आदर्श से मिले थे, विशालकाय जहरीली कनखजूरे से कुछ दूरी बनाने में कामयाब रहे। हालाँकि जल्द ही दूरी कम हो गई जब दोनों राक्षसों ने उन्हें दोनों दिशाओं से उड़ा दिया। दो विशाल राक्षसों को अपनी दिशा में बढ़ते देख झांग जियाओ अपने पेट को पलटते हुए महसूस कर सकता था। उसने सोचा कि इंटरमीडिएट जादूगर बनने के बाद आखिरकार उसे कुछ राक्षस जानवरों को मारने का मौका मिला। हालाँकि वह अभी भी इन कमांडर स्तर के दानव जानवरों के सामने बहुत छोटा था। मुझे लगता है कि मेरे पास कोई विकल्प नहीं बचा है। आदर्श कीचड़ भरे दलदल को घूरता रहा। वह देख सकता था कि कीचड़ की लहरें उनकी ओर छलक रही थीं। अपने दांतों को भींचते हुए वह अपने नुकीले दांतों को लंबे समय तक और अपनी पुतलियों को रंग बदलते हुए देख सकता था। वास्तव में आदर्श को राक्षसी शक्ति का उपयोग करने का मन नहीं कर रहा था, क्योंकि हर बार जब इसका उपयोग किया जाता था तो वह अपनी आत्मा को अधिक बेच रहा था। वह यह भी नहीं बता सकता था कि इस बार प्रयोग करने के बाद भी वह जीवित रहेगा या नहीं। हर बार जब वह शक्ति का उपयोग करता तो उसे चार आत्मा टूटने से बचना होता, उसके पिछले सभी प्रयास व्यर्थ होंगे। विशालकाय जहरीला कनखजूरा कीचड़ पर तैरता था और पानी के सांप की तरह एस आकार में तेजी से छटपटाता था। हर बार जब वह गरजता तो आकाश से मिट्टी का एक बड़ा ढेला नीचे गिरता, जिसके बाद उसकी सांसों का घिनौना झोंका आता। यदि उसके शरीर के दूसरे भाग के छूटे हुए अंग उसके संतुलन को बाधित नहीं करते तो वह आसानी से झांग जियाओ तक पहुँच जाता। कनखजूरे के मुँह के दोनों तरफ बड़े बड़े जबड़े होते थे, जो स्टील के दो ब्लेड की तरह दिखते थे। जैसे ही वह दलदल में तैर रहा था, वे जोर जोर से चिल्लाने लगे। यह उस आदमी को फाड़ने के लिए इंतजार नहीं कर सकता था जिसने अपनी पूंछ पर कदम रखा था। कनखजूरा लगातार चीख रहा था। यह पता चला कि उसका पुराना दुश्मन एक्सयूएनडब्ल्यू जायंट छिपकली उसके लिए एक बड़ा खतरा पैदा कर रहा था, इसलिए उसने सीधे अपने शिकार पर आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं की। इसी तरह एक्सयूएनडब्ल्यू जायंट छिपकली को भी कनखजूरे से टकराने की उम्मीद नहीं थी। इसकी लालटेन के आकार की आँखें बेहद जहरीले राक्षस जानवर को घूर रही थीं। इसका गुफा के आकार का मुँह चेतावनी में विशालकाय जहरीले कनखजूरे पर गूंज उठा। दानव जानवरों की दहाड़ गगनभेदी थी। हालाँकि दो जानवरों की झिझक ने किसी तरह झांग जियोहो और आदर्श को खरीद लिया, जो कुछ समय के लिए उनके बीच फंस गए थे। कहा जा रहा है कि दो कमांडर स्तर के दानव जानवर भी बुद्धिहीन नहीं थे।
वे जल्दी ही आपस में एक समझौते पर आ गए। अपनी हैवानियत दिखाने के लिए वे पहले शापित मनुष्यों के टुकड़े टुकड़े करेंगे। एक भंवर, भाई आदर्श, यह आ रहा है। ठीक समय पर झांग शियाओ हो चिल्लाने लगा जब जीवन रक्षक भंवर अंत में दलदल में दिखाई दिया। आदर्श ने भी देखा था। उसने तुरंत अपने आप को दानव तत्व को सक्रिय करने से रोक लिया। उसने झांग जियोहो को पकड़ लिया और भागती हुई छाया डालने के लिए डूबते सूरज से पहाड़ की छाया का उपयोग किया। एक विशाल पंजा बह गया। डब्ल्यू जायंट छिपकली ने अपना हमला शुरू कर दिया था। दो जादूगरों की तो बात ही छोड़िए, एक थप्पड़ की ताकत ही एक छोटी सी पहाड़ी को चकनाचूर करने के लिए काफ़ी थी। आदर्श और झांग जियोहो ने फ्लीइंग शैडो से हमले को चकमा दिया। हालाँकि थप्पड़ से शॉकवेव पूरी तरह से भयानक थी। यह आदर्श और झांग शियाहो दोनों को उस छाया से बाहर निकालने में कामयाब रहा जिसमें वे यात्रा कर रहे थे। दोनों उड़ते हुए गिर गए। ऐसा लगा जैसे अब उनकी हड्डियाँ किसी भी क्षण टूटकर गिर जाएँगी। सौभाग्य से वे भंवर की ओर खिसक गए। यदि वे दूसरी दिशा में उड़ रहे होते तो वे निश्चित रूप से एक्सयूएनडब्ल्यू जायंट लिजर्ड या जायंट पॉइजन सेंटीपीड के किसी भी साधारण हमले से मारे जाते। हवा से गिरते हुए आदर्श ने जल्दी से झांग जियोहो को कसकर पकड़ लिया और सीधे भंवर में गिर गया। दलदल के नीचे चट्टानों की परत उखड़ चुकी थी। एक मज़बूत धारा के साथ मोटी मिट्टी को भूमिगत नदी में खींच लिया गया था। जैसे ही नीचे विस्फोट से खुला, दलदल का जल स्तर तेज़ी से डूबने लगा। यह कुछ मीटर के व्यास के साथ एक छोटे से भंवर से शुरू हुआ था, लेकिन जैसे ही उद्घाटन का विस्तार हुआ, यह जल्द ही विस्तारित हो गया। काले दलदल की सतह कुछ ही क्षण पहले शांत थी, रात के आकाश को प्रतिबिंबित करने के लिए पर्याप्त शांत थी, लेकिन अब यह लहरों की गड़गड़ाहट और एक बड़े छेद से नीचे गिरती कीचड़ की बारिश से भर गई थी। दो विशालकाय जीव दलदल में खड़े थे। उफनती लहरों का उन पर कोई खास असर नहीं दिख रहा था। गतिरोध के बीच वे एक दूसरे पर दहाड़ते रहे, दिखाई देने वाले भंवर को पूरी तरह से नजरअंदाज करते हुए। भंवर धीरे धीरे बड़ा होता गया। उसका व्यास 20 मीटर तक पहुँच गया था। जानवरों के दृष्टिकोण से भंवर उतना छोटा नहीं था जितना पहले था। खाली जगह को भरने की कोशिश में पास की मिट्टी पागल गति से छेद में डाली गई। आदर्श और झांग जियोहो पहले ही भंवर में कूद चुके थे। प्रवाह ने उन्हें और नीचे खींच लिया और जल्द ही उन्होंने खुद को भंवर के केंद्र में पाया। दो प्राणियों ने भंवर पर झपट्टा मारा जब उन्होंने मनुष्यों को करंट से घसीटते हुए देखा। अपने विशाल आकार के कारण जब वे एक ही दिशा में उछले तो दोनों ने गलती से मान लिया कि दूसरा उन पर हमला करने की कोशिश कर रहा है। इस प्रकार विशालकाय जहरीले कनखजूरे ने जुआनवू जायंट छिपकली में अपना सिर फोड़कर जवाब दिया, जबकि बाद में उसने अपने अगले अंगों को ऊपर उठाया और कनखजूरे के शरीर के ऊपर अपना वज़न दबाया। तो डब्ल्यू जायंट छिपकली ने ज़ोर से पटकने से पहले अपने शरीर के आधे हिस्से को हवा में उठा लिया। भयानक प्रभाव ने झील के केंद्र से शुरू होने वाली सुनामी की अंगूठी को हिलाकर रख दिया। दलदल के किनारे विशालकाय छिपकली अब अपने शांतिपूर्ण आराम का आनंद लेने के मूड में नहीं थी। मिट्टी की सुनामी ने उन्हें पहले ही कहीं दूर धकेल दिया था, जिससे पेड़ों, ज़मीन और पहाड़ की तलहटी पर भारी गंदगी हो गई थी।
दलदल के नीचे पानी की सतह से एक बड़ी ताकत निकली, जिसने तुरंत भंवर को तोड़ दिया। सौभाग्य से आदर्श और झांग जियोहो पहले से ही भूमिगत नदी में बह रहे पानी के खंभे में थे। यदि यह कीचड़ और पानी से कुशनिंग के लिए नहीं होता तो बल दलदल के नीचे एक बड़ा छेद कर देता। पूरा दलदल धराशायी हो जाता और उनके बचने का कोई रास्ता नहीं था। विस्फोट से पहले ही ली मैन छेद से कुछ दूर चला गया था। झरने की अंतहीन गर्जना के साथ उसके कान गूंज से बहरे हो गए। पानी के खंभे से निकलने वाली मिट्टी इतनी तेज थी कि वह चट्टानों को भी टुकड़े टुकड़े कर सकती थी। चट्टानों की परत को तोड़ दिया गया था और योजना के अनुसार भंवर बनाया गया था। हालाँकि यह बहुत आश्चर्य की बात होगी कि करंट द्वारा घसीटे जा रहे दो व्यक्ति अपनी यात्रा के बाद बिल्कुल अच्छा महसूस करेंगे। जब उसका शरीर मिट्टी के नीचे गिरने की गति से भूमिगत नदी के तल पर पटक दिया तो आदर्श को अंततः एहसास हुआ कि उसकी योजना को सही मानने के लिए बहुत जल्दी थी। यह एहसास निश्चित रूप से सुखद नहीं था, जब उसने अभी अभी कमांडर स्तर के दानव जानवर के रौंदने के प्रभाव का अभी अभी अनुभव किया था। मिट्टी और पानी की परत न होती तो अब तक उसकी हड्डियाँ टुकड़े टुकड़े हो चुकी होती। आदर्श और झांग शियाहो ने अपनी साँसें थाम लीं, जबकि तेज धारा उन्हें घसीट रही थी। वे महसूस कर सकते थे कि उनका दिमाग खाली जा रहा है, लेकिन उन्होंने सचेत रहने की पूरी कोशिश की, क्योंकि उन्हें पता नहीं था कि करंट उन्हें आखिर में कहाँ खींच ले जाएगा। खांसी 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 टिल्ड, खांसी खांसी टिल्ड। आदर्श अधमरे झांग शियाहो को घसीटते हुए नदी के किनारे ले गया। यह बताना असंभव था कि वह मिट्टी की कितनी परतों से ढका हुआ था, क्योंकि वह इतनी मोटी थी कि वह अब मानव नहीं दिखता था। वह खांसता रहा, नाक और गले में घुसी गंदगी को हटाने की कोशिश करता रहा। यह बहुत ही घृणित लगा। ली मैन ने जल्द ही दो आदमियों को ढूंढ लिया। जब उसने झांग जियोहो को आदर्श के पास बेहोश पड़ा देखा तो उसने बिना किसी दया के अपना पैर उसके पेट पर पटक दिया। होश में आते ही झांग जियोहो के मुँह से मिट्टी का एक खंभा निकला। वाटर बैरियर ली मैन ने तेज़ी से जल मंत्र डाला और पानी की छोटी छोटी बूंदों का उत्पादन किया। उन्होंने जल्द ही पानी की एक पट्टी बनाई और ली मैन के नियंत्रण में दो कीचड़ वाले लोगों को मिटा दिया। पानी से भरा रिबन उनकी नाक और गले में घुस गया, जिससे उन्हें पूरी तरह से सफ़ाई मिली। आदर्श और झांग जियोहो को वापस सामान्य करने के लिए ली मैन ने कुछ वाटर बैरियर डाले। उसने दो आधे अधूरे युवकों को देखा और गिड़गिड़ाया, मुझे उन किशोरों से मिले हुए कुछ समय हो गया है, जो अपनी जान जोखिम में डालने के लिए तैयार थे। ली मैन वास्तव में उन दोनों के साहसी हौसले से काफ़ी प्रभावित थे। आमतौर पर कमांडर स्तर शब्द सुनकर किसी का भी चेहरा पीला पड़ जाता था और जितना संभव हो उतना दूर रहता था, अकेले उन्हें भड़काने की पहल करता था। उनमें से प्रत्येक एक कमांडर स्तर के दानव जानवर को लुभाने के प्रभारी थे और विश्वास करना सबसे कठिन बात थी, वे वास्तव में एक टुकड़े में भागने में सफल रहे। भाई आदर्श, क्या आप मुझे अगली बार खुले छेद को विस्फोट करने का प्रभारी बना सकते हैं? झांग जियोहो धीरे से बुदबुदाया। क्या आप वास्तव में अगली बार चाहते हैं? आदर्श ने उसी स्वर में पूछा।
झांग जियोहो ने अपना सिर बेतहाशा हिलाया। आदर्श कभी भी कमांडर स्तर के राक्षस जानवर के साथ परेशानी का सामना नहीं करना चाहेगा अगर यह इस तथ्य के लिए नहीं था कि उसे इसके आत्मा अवशेष की सख्त ज़रूरत थी। भूमिगत गुफा की छत ज़ोर से हिली। ऐसा लगा कि चट्टानों की नाजुक परत किसी भी क्षण उखड़ जाएगी। दो विशाल जानवर आपस में लड़ने लगे थे। अंतहीन कंपन सबसे अच्छा संकेत था। क्या हमें ऊपर जाना चाहिए? झांग जियाहो ने अपना आराम पूरा करने के बाद पूछा। एक कमांडर स्तर का दानव जानवर इतनी आसानी से नहीं मरेगा, लड़ाई खत्म होने में कई दिन लगेंगे। वैसे ली मैन, क्या आपने पृथ्वी तत्व आत्मा बीज के बारे में कुछ नहीं बताया? आदर्श से पूछा। मम्मा, यह उस दिशा में है। बहुत अफसोस है कि हम अपने साथ कटाई का कोई उपकरण नहीं लाए। एक बार जब मैंने इसे विस्फोट से खोल दिया तो आत्मा के बीज की ऊर्जा बहुत जल्द ही समाप्त हो जाएगी, ली मैन ने दयनीय स्वर में उत्तर दिया। पृथ्वी तत्व आत्मा बीज निश्चित रूप से कुछ उल्लेखनीय था, क्योंकि ली मैन केवल मज़बूत उन्नत जादू के साथ इसे पंचर करने में सक्षम था। कोई आश्चर्य नहीं कि कई शिकारी इसे खोजने के इच्छुक थे, क्योंकि वे निश्चित रूप से इसे अविश्वसनीय कीमत पर बेचने में सक्षम होंगे। हौजी, क्या तुम पृथ्वी के जादूगर नहीं हो? तुम किसका इंतज़ार कर रहे हो? क्या तुम वहाँ तब तक खड़े रहने वाले हो जब तक इसकी ऊर्जा पूरी तरह समाप्त न हो जाए? आदर्श ने झांग शियाहो पर लात मारी, जो अपने विचारों में खोया हुआ था। मुझे झांग जियाहो ने अपनी ओर इशारा किया और अविश्वास से बुदबुदाया। ली मैन और मेरे पास पृथ्वी तत्व नहीं है। हम में से और कौन इसे ले सकता है? जल्दी करो। एक बार जब आप पृथ्वी तत्व आत्मा बीज का दावा करते हैं तो दो मूर्ख जानवरों से निपटने के लिए सतह पर जाने का समय आ गया है। आदर्श ने कहा। झांग जियोहो अब अपने पिछले अनुभव से दुखी महसूस नहीं कर रहा था। उसने तुरंत ली मैन के निर्देशों का पालन करते हुए अर्थ एलिमेंट सोल सीड के स्थान पर पहुँचा दिया। एक के बाद एक कीचड़ की लहरें उठ रही थीं, हर लहर पहले की तुलना में अधिक भयंकर थी। घाटी के पश्चिम की ओर मासूम विशालकाय छिपकली दलदल के केंद्र में पैदा हो रहे कीचड़ के गर्जन वाले ज्वार को घूरते हुए पहाड़ पर चढ़ गई। उनकी सहज प्रवृत्ति उनसे यथासंभव दूर रहने का आग्रह कर रही थी। कमांडर स्तर के दो राक्षसों के बीच लड़ाई के कुछ सौ मीटर के दायरे में सब कुछ खतरे में था। निकटतम सुरक्षित दूरी कम से कम एक या दो किलोमीटर दूर होगी। विशालकाय छिपकलियों ने अपने दिमाग को कस लिया और पहाड़ पर चढ़ना जारी रखा। वे उन शरणार्थियों की तरह थे जो अपने घरों को कीचड़ से भर जाने के बाद अपनी जान बचाने के लिए भाग रहे थे। दलदल के केंद्र के करीब भूमि के विभिन्न खंड सभी दिशाओं में कीचड़ की निरंतर लहरों से भस्म हो गए थे। कमांडर स्तर के दो राक्षस जानवर घाटी में कुछ समय से दुश्मन थे और प्रत्येक यह देखते हुए कि वर्तमान में दूसरे गंभीर रूप से घायल हो रहे थे, उन दोनों ने मान लिया कि शिझाओ घाटी को जीतने का उनका समय आखिरकार आ गया है। जैसे उन्होंने उन दो मनुष्यों को पूरी तरह से नजरअंदाज कर दिया जो किसी तरह गायब हो गए थे और आपस में जीवन मरण की लड़ाई शुरू कर दी।
जायंट जहरीला कनखजूरा लगभग सत्तर वर्षों से घाटी में रह रहा था। विशालकाय छिपकलियों के आने से पहले ही इसने डोंगटिंग झील के एक हिस्से को जीत लिया था। हालाँकि, जब विशालकाय छिपकली लगभग 20 साल पहले चली गई थी, तब इसका निवास स्थान उनके साथ उग आया था। जुआनवो विशालकाय छिपकली का उल्लेख नहीं किया गया था, जिसने इसके पुराने घोंसले पर जबरन कब्जा कर लिया था। उसके पास पास के एक छोटे दलदल में जाने के अलावा कोई चारा नहीं था। दोनों प्राणी बहुत लंबे समय से शत्रु थे, इस प्रकार वे युद्ध में पूरी तरह से बाहर हो गए। वे जानते थे कि घाटी में जल और पृथ्वी तत्वों का एक सही संतुलन था, इस प्रकार या तो जल तत्व आत्मा बीज या पृथ्वी तत्व आत्मा बीज हर पाँच या छह साल में दिखाई देगा। जायंट पॉइजन्स कनखजूरा और जुआनवू जायंट लिजार्ड दोनों ही इस बात पर सहमत थे कि उन्हें खेती करने के लिए डोंगटिंग झील से बेहतर जगह नहीं मिल सकती। इस घाटी में केवल एक कमांडर की अनुमति थी। जायंट जहरीला कनखजूरा अब एक्सयूएनडब्ल्यू जायंट छिपकली के खिलाफ अपने मन में द्वेष नहीं रख सकता था, जो कि उसके निवास स्थान को छीन लिए जाने के बाद से बन रहा था। जब एक्सयूएनडब्ल्यू जायंट छिपकली अभी भी गंभीर चोटों से उबर रही थी, तब उसने खुद का बदला लेने की ठान ली थी। विशालकाय जहरीले कनखजूरे के शरीर के छिद्रों से एक बैंगनी जहरीली धुंध निकली थी। जहर ने तेजी से पानी को दूषित कर दिया और यहाँ तक कि हवा में भी फैल गया। जायंट जहरीले कनखजूरे का सबसे बड़ा हथियार उसका जहर था। यहाँ तक कि कमांडर स्तर के दानव जानवर जो उससे ज्यादा मजबूत थे, एक बार जहर दिए जाने के बाद उनके भोजन में बदल जाएंगे। तो एक्सयूएनडब्ल्यू जायंट छिपकली का रुख थोड़ा कमजोर हो गया जब उसने जहर फैलते देखा। यह जायंट जहरीले सेंटीपीड से काफी अधिक मजबूत था। इसका शरीर पहाड़ के आकार का था, न कि केवल सजावट के उद्देश्य से। इसकी पीठ पर खोल आसानी से कनखजूरे की तेज मंडियों का विरोध कर सकता था। उसे अभी तक पूरी तरह से दूर भगाने का कारण उसका जहर था। तो एक्सयूएनडब्ल्यू जायंट छिपकली को इसके मजबूत जहर के बारे में पता था और वह तुरंत इससे पीछे हट गई। यह आश्चर्य की बात है, विशाल जहरीला कनखजूरा अपने 100 मीटर लंबे शरीर के साथ उस पर झपटा और मांस के एक बड़े हिस्से को काटते हुए उसके चेहरे को फाड़ दिया। एक्सयूएनडब्ल्यू जायंट छिपकली पूरी तरह से व्यथित थी। यह सीधा खड़ा हो गया और अपने पंजों से विशालकाय जहरीली कनखजूरे के अंगों को पकड़ लिया, उन्हें अलग कर दिया। आगे के दो अंग कट गए। फव्वारे की तरह घावों से बड़ी मात्रा में तरल पदार्थ निकला। विशालकाय विषैला चालीस पद ने एक भयंकर गर्जना की। इसने एक्सयूएनडब्ल्यू जायंट लिजर्ड पर तरल स्प्रे करने की कोशिश की। निकलने वाला तरल पदार्थ भी जहरीला था। विशालकाय विषैला चालीस पद ने दो कटे हुए अंगों की परवाह नहीं की, क्योंकि उसके अभी भी बारह शेष थे। यह अपने साहसी कदम के साथ जुआनवू जायंट छिपकली को जहर देने की कोशिश कर रहा था। दोनों राक्षसों ने एक दूसरे को अपना नश्वर शत्रु मानते हुए जमकर युद्ध किया। इस बीच भूमिगत गुफा में झांग जियाहो ने पृथ्वी तत्व आत्मा बीज बहने वाली मिट्टी को परिष्कृत किया था। वह खुद को आसमान में उड़ते हुए महसूस कर सकता था। यह झांग जियाहो का पहली बार आत्मा बीज प्राप्त करना था। इससे उनकी ताकत में काफी सुधार हुआ था। अब वह कुछ ऐसे मिशन भी पूरा कर सकता था जिन्हें करने में समूहों को परेशानी होती, वह भी अपने दम पर। यह बहती हुई मिट्टी पृथ्वी तत्व आत्मा बीजों में से एक है जो मैंने देखा है।
जब यह जम जाता है तो यह एक चट्टान की तरह दृढ़ होता है और नरम होने के साथ यह एक जहरीली मिट्टी में बदल सकता है, जो चिपचिपा और जहरीला होता है, ली मैन ने कहा। झांग जियोहो को थोड़ी शर्मिंदगी महसूस हुई, क्योंकि उसे उम्मीद नहीं थी कि दोनों उसे आत्मा का बीज ऐसे ही देंगे। बहती मिट्टी के बीज ने झांग जियाओहो को दो अलग अलग भावनाएँ दी। जैसा कि ली मैन ने उल्लेख किया था, इसकी दो अलग अलग विशेषताएँ थीं। आत्मा के बीज के लिए अलग अलग विशेषताओं का होना दुर्लभ था। इससे न केवल झांग जियोहो की पृथ्वी तत्व शक्ति में सुधार हुआ, बल्कि उसे अपने पृथ्वी तत्व का उपयोग करने के विभिन्न तरीके भी मिले। उदाहरण के लिए, अधिकांश लोग अपना स्थान बदलने के लिए अर्थ वेव का उपयोग करेंगे। जो लोग इसके साथ निपुण थे, वे इसे दुश्मन के आंदोलन में बाधा डालने के लिए उतार चढ़ाव वाले त्वरित रेत के रूप में इस्तेमाल कर सकते थे। हालाँकि बहती मिट्टी की पृथ्वी की लहर एक विशाल दलदली जाल बिछा देगी। दुश्मन उनके पैरों को कीचड़ में फंसा हुआ पाएँगे, जिससे न केवल उनकी आवाजाही बाधित होगी, बल्कि जल तत्व विष भी कीचड़ के माध्यम से उनके अंदर घुस जाएगा। झांग जियाहो कह सकता था कि उसकी ताकत कई गुना बढ़ गई थी। जैसा कि उन्होंने सोचा था, भाई आदर्श का अनुसरण करना निश्चित रूप से एक बुद्धिमान विकल्प था। साधारण जादूगरों के पास अपने पूरे जीवन की बचत करने के बाद आत्मा बीज खरीदने के लिए भी पर्याप्त पैसा नहीं होगा, जबकि उन्हें मुफ़्त में एक असाधारण आत्मा बीज दिया गया था। शर्मिंदा महसूस न करें, यह वही है जिसके आप हकदार हैं। आपने इसके लिए अपना जीवन दाव पर लगा दिया, आदर्श ने झांग जियाओ के कंधों पर ताली बजाई। झांग शियाहो ने योजना में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। इसके अलावा, उसने केवल दो सोल एसेंस पाने के लिए अपनी सारी संपत्ति बेच दी थी। आदर्श के पास अपने मूर्ख भाई के साथ दुर्व्यवहार करने का कोई तरीका नहीं था, और उन्होंने संयोग से आत्मा बीज को आसानी से खोज लिया था। क्या कोई कारण था कि वह इसे झांग जियाहो को नहीं दे रहा था? मम झांग जियोहो ने ज़ोर से सिर हिलाया। चलो चलते हैं, ली मैन ने कहा। चल दर। यह बहुत अच्छा होगा अगर वे दोनों मर गए। तीनों जल्दी से सतह पर लौट आए और दलदल के केंद्र की ओर भागे। वे दूर से ही दोनों राक्षसों के बीच की जोरदार टक्कर सुन सकते थे। आदर्श उनकी जीवटता से प्रभावित हुए बिना नहीं रह सका। उन्होंने काफ़ी समय भूमिगत आराम करते हुए बिताया था और फिर भी दोनों प्राणी अभी भी एक दूसरे से लड़ रहे थे। अचानक एक पेड़ के आकार का एक विशाल अंग उनके सामने ज़मीन पर पटक दिया। उन्होंने तुरंत प्रतिक्रिया दी और एक तरफ़ चकमा दिया। कनखजूरा का अंग काफ़ी नुकीला था। ऐसा लग रहा था कि एक विशाल दराती उनकी दिशा में फेंकी जा रही है, जिससे झांग जियाहो का दिल बेथाशा दौड़ रहा था। विशालकाय कनखजूरा के केवल छह पैर शेष हैं, झांग शियाओहो ने विशाल जहरीली कनखजूरे की ओर इशारा किया और खुशी से झूम उठा। दलदल के ऊपर हवा में विशालकाय जहरीला कनखजूरा अपने लंबे शरीर को चुस्त दुरुस्त कर रहा था क्योंकि इसने अपने अंगों को जुआनवू जायंट छिपकली पर ज़ोर से फेंका था। तुक्सुएनडब्ल्यू जायंट छिपकली ने ढाल के रूप में अपनी पीठ पर खोल का इस्तेमाल किया। हालाँकि बड़ी ढाल पर एक बड़ी दरार आ गई थी, जो विशालकाय जहरीले सेंटीपीड की चाल की उत्कृष्ट शक्ति को दर्शाती है।
टक्सीएनडब्ल्यू जायंट छिपकली भारी दलदल में गिर गई। झटका काफ़ी तगड़ा था। टक्सीएनडब्ल्यू जायंट छिपकली को अपने पैर जमाने में काफ़ी समय लगा। विशालकाय जहरीले कनखजूरे ने जुआनवू जायंट छिपकली को अपनी सांस पकड़ने के लिए कोई समय नहीं दिया। इसने अपने अंगों को जुआनवू जायंट लिजर्ड की छोटी गर्दन के चारों ओर लपेटा और उसकी गर्दन को सीधे काटने की कोशिश कर रहा था। टक्सीएनडब्ल्यू जायंट छिपकली ने बुरी तरह संघर्ष किया। उसके अपेक्षाकृत छोटे अंग ऐसी स्थिति में पूरी तरह बेकार हो जाते थे। इसके अलावा विष के प्रभाव के कारण वह अपनी पूरी शक्ति का उपयोग नहीं कर सकता था। यह देखते हुए कि कीचड़ में रहना वास्तव में अपनी गतिविधियों को प्रतिबंधित करेगा टक्सीएनडब्ल्यू जायंट छिपकली दलदल से बाहर निकली और आगे निकल गई। विशाल कनखजूरा अभी भी एक्सयूएनडब्ल्यू जायंट छिपकली के गले में जंजीर से बंधा हुआ था। या तो एक्सयूएनडब्ल्यू जायंट छिपकली ने उन मनुष्यों की उपस्थिति की खोज की थी जिन्होंने यह सब शुरू किया था, या यह केवल एक यादृच्छिक दिशा में चल रही थी, लेकिन एक्सयूएनडब्ल्यू जायंट छिपकली किसी तरह सीधे उस ओर चार्ज कर रही थी जहाँ तिकड़ी खड़ी थी। तीनों जल्दी से छिप गए। एक क्षण बाद उन्होंने एक विशाल जीव को देखा, जिसके गले में कनखजूरा लिपटा हुआ था, जो घाटी की दीवारों से टकरा रहा था। दोनों प्राणियों की दृष्टि में वृक्ष जंगली घास के गुच्छे के समान थे। पहाड़ की दीवार उनके लिए छोटी छोटी चट्टानों से बनी दीवार मात्र थी। डब्ल्यू जायंट छिपकली को ऐसा लगा जैसे उसका दम घुट रहा हो क्योंकि उसकी गर्दन कसकर जकड़ी हुई थी। यह पागलपन से दीवार में पटक दिया, उसके सिर से विशालकाय जहरीले सेंटीपीड को गिराने की कोशिश कर रहा था। विशालकाय जहरीला चालीस पद अपने जीवन के साथ जुआ खेलने के लिए दृढ़ था। यह एक्सयूएनडब्ल्यू जायंट लिजर्ड को लगने वाला अंतिम झटका था। यदि यह जुआनवू जायंट छिपकली के सिर से दूर फेंका जाता है तो यह निश्चित रूप से जुआनवू जायंट छिपकली के रौंदने वाले पंजों से टूट जाएगा, क्योंकि यह अपने शेष अंगों के साथ समय से बच नहीं पाएगा। जैसे टॉक्सीएनडब्ल्यू जायंट छिपकली चाहे कितनी भी ज़ोर से दीवारों में पटक दे, जायंट जहरीला कनखजूरा अपने सिर पर कसकर पकड़ लेता है। उसके शरीर से निकलने वाला रक्त और तरल पदार्थ एक्सयूएनडब्ल्यू जायंट लिजर्ड के शरीर पर फैल गया। बस थोड़ी देर और जहर अपने दुश्मन में घुस जाएगा। जब ऐसा हुआ तो एक्सयूएनडब्ल्यू जायंट छिपकली का सिर उसके शरीर के बाकी हिस्सों से अलग हो जाएगा। उनकी गड़गड़ाहट की गति अविश्वसनीय रूप से चौंकाने वाली थी, जिससे ज़मीन में और पहाड़ की दीवारों पर छेद और खड्ड बन गए। जगह जगह खून और मांस के टुकड़े बिखरे हुए थे। दो कमांडर स्तर के दानव जानवर अपना अंतिम प्रदर्शन कर रहे थे। रक्त और शरीर का तरल पदार्थ। जायंट जहरीले सेंटीपीड के अंदर कोई भी तरल पदार्थ घातक जहरीला था। वे एक्सयूएनडब्ल्यू जायंट छिपकली की त्वचा पर छींटे मार रहे थे, छिद्रों के माध्यम से घुस गए या उसके घावों के माध्यम से उसके शरीर में प्रवेश कर गए। टुक्सयूएनडब्ल्यू जायंट छिपकली को बैंगनी रंग में रंगा गया था। यह एक संकेत था कि यह जहर से गहराई से दूषित था। तथ्य की बात के रूप में पूरी लड़ाई के दौरान जुआनवू जायंट छिपकली का पलड़ा भारी रहा था। इसने एक एक करके विशालकाय जहरीले सेंटीपीड के अंगों को फाड़ दिया था और इसके खोल को भी चकनाचूर कर दिया था। हालाँकि जैसे जैसे लड़ाई आगे बढ़ी, जहर का असर और भयानक होता गया। टुक्सीएनडब्ल्यू जायंट छिपकली को उम्मीद नहीं थी कि वह अंत में अपने दुश्मन के जहर पर गिर जाएगी। यह महसूस कर सकता था कि उसका शरीर सुन्न हो रहा है, क्योंकि उसके अंग पूरी तरह से लकवाग्रस्त हो गए थे।
यह अब अपने शरीर को नहीं हिला सकता था। गर्दन में असहनीय दर्द हो रहा था। यह कनखजूरे को टुकड़ों में तोड़ने में विफल रहा था और दीवार पर उसका अंतिम प्रहार हुआ था, जिसके बदले में उसे हार का सामना करना पड़ा था। कई सालों तक एक्सयूएनडब्ल्यू जायंट लिजर्ड ने विशाल जहरीले कनखजूरे को आसानी से दूर भगाने में कामयाबी हासिल की थी। हालाँकि एक ऐसी लड़ाई में जहाँ दोनों जीव पूरी तरह से हार गए, बाद वाला अधिक घातक साबित हुआ। मांस का विशाल पर्वत धीरे धीरे धराशायी होकर धराशायी हो गया। जहर उसके पूरे शरीर में फैल चुका था। इसकी गर्दन उखड़ गई थी, क्योंकि यह विशालकाय जहरीले सेंटीपीड द्वारा आधी अधूरी कर दी गई थी। यह पूरी तरह से नहीं टूटा था, क्योंकि जायंट जहरीला कनखजूरा भी अपनी ताकत खो चुका था। टक्करों के प्रभावों के कारण इसके तीन अन्य अंग खो गए थे। उसके केवल तीन अंग शेष थे, जबकि उसका पूरा शरीर घावों से भरा हुआ था। इसने गर्व से अपना सिर उठाया और घाटी में जानवरों को यह घोषणा करते हुए आकाश में चिल्लाया कि उसने अंततः अपने क्षेत्र को पुनः प्राप्त कर लिया है। हम इसके अंडे खा चुके हैं, इसलिए इसका जहर हमारे खिलाफ बेकार है। चलो इसे मार डालो। आदर्श ने अन्य दो लोगों से कहा जो उसके पास छिपे हुए थे। विशालकाय जहरीला कनखजूरा सबसे बड़ा हथियार उसका जहर था, जिससे वे डरते नहीं थे, भले ही उनका पूरा शरीर उसमें भीग गया हो। अब उनके पास जहरीले कनखजूरे को मारने का सबसे अच्छा मौका था। आदर्श सबसे पहले आगे बढ़े। उन्हें कमांडर स्तर के आत्मा अवशेषों की सख्त जरूरत थी। इसकी ऊर्जा फैलने से पहले उसे जुआनवू जायंट छिपकली की आत्मा अवशेष को पुनः प्राप्त करना पड़ा। क्या आप खुद को मारने की कोशिश कर रहे हैं? जब आदर्श को इस तरह भागते हुए देखा तो ली मैन शर्मा गई। भले ही विशालकाय जहरीला सेंटीपीड गंभीर चोटों के कारण मरने के कगार पर था, फिर भी यह एक योद्धा स्तर के प्राणी को एक यादृच्छिक हमले से तुरंत मार सकता था। अगर आदर्श सीधे उस पर हमला कर रहा होता तो क्रोधित विशालकाय जहरीली कनखजूरे से निश्चित रूप से उसकी मौत हो जाती। आदर्श जोखिम की कम परवाह नहीं कर सकता था। उसे जल्द से जल्द आत्मा के अवशेष को इकट्ठा करना था। एक्सयूएनडब्ल्यू जायंट छिपकली वास्तव में बहुत बड़ी थी। आदर्श को लगा जैसे वह किसी बड़ी इमारत के खंडहर के नीचे भाग रहा हो। उसने लिटिल लोच पेंडेंट को अपने सीने से बाहर निकाला। जल्द ही मृत एक्सयूएनडब्ल्यू जायंट छिपकली जुगनू की तरह चमकने लगी। चमक ने पूरी तरह से अपने शरीर की रूपरेखा का पालन किया। लिटिल लोच पेंडेंट ने एक समान चमक उत्सर्जित की क्योंकि यह धीरे धीरे एक्सयूएनडब्ल्यू विशालकाय छिपकली के मांस से आत्मा को बाहर निकालता था। हालाँकि आदर्श के आश्चर्य के लिए एक्सयूएनडब्ल्यू जायंट छिपकली की आत्मा भी बड़ी थी। वह इसे अनिच्छा और मृत्यु के क्रोध से अपने ऊपर गिरते हुए भी देख सकता था। उसने महसूस किया कि एक बड़ी ठंडक सीधे उसकी आत्मा में उतर गई। एक्सयूएनडब्ल्यू विशालकाय छिपकली की आत्मा ने आदर्श के निर्देशन में काटने की कोशिश करते हुए अपना मुंह चौड़ा कर लिया। आदर्श अवाक रह गया। एक्सयूएनडब्ल्यू जायंट छिपकली की आत्मा पूरी तरह से जीवित लग रही थी। यहां तक कि इसमें कमांडर स्तर के राक्षसी जानवर का दम घुटने वाला दबाव भी था। गगनभेदी गर्जना ने आदर्श के कानों को गुंजायमान कर दिया, उसे पूरी तरह से चौंका दिया। उस पर खतरे का एक प्रबल आभास हुआ। आदर्श खुद को घातक आभा के भीतर कैद महसूस कर सकता था। उसके शरीर और आत्मा के टुकड़े टुकड़े होने जा रहे थे।
बस टिल्ड लिटिल लोच पेंडेंट ने एक चमकीली झंकार निकाली, यह महसूस करते हुए कि उसका मालिक खतरे में था। लटकन से एक शांत नीली चमक निकली, जो उक्सीएनडब्ल्यू विशालकाय छिपकली की आत्मा पर प्रकाश की किरणों में बदल गई। उक्सीएनडब्ल्यू जायंट छिपकली किरणों से डरने लगती है। घबराहट में तैरने से पहले यह कुछ कदम पीछे हट गया। लिटिल लोच पेंडेंट का अपने शिकार को जाने देने का कोई इरादा नहीं था। यह पहली बार कमांडर स्तर की आत्मा का स्वाद चख रहा था, इस प्रकार यह जुआनवू जायंट छिपकली को भागने नहीं देगा। प्रकाश की किरणें प्राण श्रृंखलाओं की लंबाई में परिवर्तित हो गईं, डब्ल्यू विशालकाय छिपकली की विशाल आत्मा को भेदते हुए। जंजीरों ने भागने वाली आत्मा को कसकर बाँध दिया। डब्ल्यू जायंट छिपकली को भागने से पहले कसकर बाँध दिया गया था और प्रकाश की किरणों द्वारा लटकन की आंतरिक दुनिया में वापस खींच लिया गया। डब्ल्यू जायंट छिपकली पूरी तरह से डरी हुई थी। वह दर्द की चीखों में फूट पड़ा, लेकिन कितना भी संघर्ष करने के बाद भी वह जंजीरों से मुक्त नहीं हो सका। एक आत्मा वज़न में काफ़ी हल्की थी। डब्ल्यू जायंट छिपकली के विशाल आकार और ताकत के बावजूद लिटिल लोच पेंडेंट अपनी आत्मा को आसानी से वापस खींचने में सक्षम था। इसे लटकन की ओर जितना करीब खींचा गया डब्ल्यू जायंट लिजर्ड उतनी ही छोटी हो गई। जब यह आदर्श के ठीक सामने था तो यह लॉ के छोटे नीले कश में बदल गया। लॉ अब पहले जैसी भयावह नहीं रही। जैसे ही आदर्श ने अपने विचार एकत्र किए, जुआनवू जायंट छिपकली की आत्मा को पूरी तरह से लिटिल लोच पेंडेंट में खींच लिया गया, जिससे पेंडेंट के अंदर दुनिया के अन्य लोग जुड़ गए। मैंने सोचा कि यह मेरे लिए अंत था, आदर्श का चेहरा डर से सफ़ेद हो गया था। उसने कभी नहीं सोचा था कि यूक्सीएनडब्ल्यू जायंट छिपकली मरने के बाद भी इतनी भयानक होगी। इसने आदर्शों कमांडर स्तर के दानव जानवर का पुनर्मूल्यांकन करने के लिए मजबूर किया। न केवल उनका शरीर शक्तिशाली था, उनकी आत्माएँ भी अधोलोक में दबंग थीं। आदर्श ने राहत की सांस ली, यह जानकर कि लिटिल लोच पेंडेंट ने एक बार फिर उसकी जान बचाई है। लटकन के आंतरिक भाग का शीघ्रता से निरीक्षण करने के बाद आदर्श ने पाया कि यूक्सीएनडब्ल्यू विशालकाय छिपकली की आत्मा नदी के ऊपर तैर रही थी। संसार में भटकने वाली आत्माओं के बीच यह निश्चय ही उत्कृष्ट था। लिटिल लोच पेंडेंट के अंदर एक अनोखी दुनिया मौजूद थी। भूमिगत पवित्र वसंत जिसे उसने अवशोषित किया था, वह दुनिया में अंतहीन साइकिल चलाने वाली लंबी नदी में बदल गया था। आत्मा सार और आत्मा अवशेष जिसे लिटिल लोच पेंडेंट ने अवशोषित कर लिया था, वह भूमिगत पवित्र झरने से बनी नदी के ऊपर तैरने लगा था। आत्माएँ नदी को मोमबत्ती की रोशनी और लालटेन की तरह सजा रही थीं। नदी की सतह पर प्रतिबिंबों ने राक्षस जानवरों की उपस्थिति को दिखाया, जबकि वे अभी भी जीवित थे। दूर से ऐसा लग रहा था कि आत्माएँ तारे हैं, जबकि नदी आकाशगंगा की तरह थी जिसमें वे शामिल थे। इस बात की परवाह किए बिना कि जब वे अभी भी जीवित थे, तब राक्षस जानवर कितने जंगली थे, उनकी आत्मा इस जगह में एक शांत और शांतिपूर्ण दुनिया के साथ विलय करते हुए एक सुंदर चमकते सितारे में बदल गई थी। आखिरकार मैंने एक कमांडर स्तर का आत्मा अवशेष प्राप्त कर लिया है, बहुत बुरा है कि यह एक आत्मा सार नहीं था। आदर्श को राहत मिली जब उसने आखिरकार जुआनवू जायंट छिपकली की आत्मा को वश में कर लिया। उसे अब दानव तत्व से पीड़ित नहीं होना पड़ा। इस कमांडर स्तर के आत्मा अवशेष की मदद से उन्हें विश्वास था कि वे दानव तत्व से अंतिम आत्मा टूटने से बच सकते हैं और एक बार फिर से मानव बन सकते हैं।
भाई आदर्श भाई आदर्श, तुम्हारे पीछे। झांग जियोहो ने कांपते दांतों के साथ पुकारा। आदर्श शांति से घूमा और उसने देखा कि एक रक्तरंजित जाइंट कनखजूरा हवा में आधा उठ रहा है और उसे घूर रहा है। उसके धन से हुए चेहरे पर आँखों ने एक शातिर और तिरस्कारपूर्ण टकटकी दिखाई। गौरवशाली युद्ध जीतने के बाद एक साधारण इंसान ने अपनी लूट को चुराने का साहस किया। जुआनवो जायंट छिपकली को मारने के बाद विशालकाय जहरीला सेंटीपीड पूरी तरह से हैवानियत से भर गया था, जिसका खुद से बड़ा वंश था। यह अत्यधिक संभव था कि इसके बाद विशालकाय जहरीला सेंटीपीड एक महत्वपूर्ण विकास से गुजरेगा। जंगल के कानून का पालन करने वाली इस दुनिया में राक्षस जानवर जो एक उच्च वंश वाले राक्षस जानवर को मारने में कामयाब रहे, वे टूट जाएँगे, जैसे कि वे प्रकृति द्वारा आशीर्वादित हों। वर्तमान में हालाँकि विशालकाय जहरीला चालीस पद मरने के कगार पर था, लेकिन इसकी आभा पहले से अधिक मज़बूत थी। आदर्श का शरीर पूरी तरह से अकड़ गया था जब राक्षस जानवर उसे नीचे घूर रहा था। धिक्कार है, मैं बहुत अधीर था, आदर्श को श्राप दिया। आदर्श कमांडर स्तर के आत्मा अवशेष को प्राप्त करने के लिए बहुत उतावले थे, साथ ही उन्हें डर था कि आत्मा की ऊर्जा बहुत जल्दी बिखर जाएगी। इस तरह वह लापरवाही से उसकी ओर बढ़ा था। उनके आश्चर्य के लिए विशालकाय जहरीला चालीस पद अपनी गंभीर चोटों के बावजूद हमेशा की तरह गर्म स्वभाव का था। उसने धीरे से अपना विशाल मुँह खोला, मानो उसने आदर्श को पहले ही मौत की सजा दे दी हो। डूबती किरणें। जैसे ही आदर्श अपने दांत भींच रहा था और फ्लीइंग शैडो के साथ भागने ही वाला था, उसने ली मैन की दबंग आवाज़ सुनी। उसके बगल में कई शानदार नक्षत्रों को बुलाया गया था, जिसने उसे एक देवी की तरह दिखाया जो सांसारिक दुनिया में उतरी थी, पवित्र लेकिन ग्लैमर्स। उसके सान्निध्य में सुनहरी किरणें प्रकट हुई, जो धीरे धीरे उसके वश में बाणों की वर्षा में परिवर्तित हो गईं। विज्ञापन उन्नत। झांग जियाहो विस्मय में खो गया था। आदर्श ने भी अपनी आँखें चौड़ी कर लीं और महिला को अविश्वास से देखा। हे भगवान, यह बड़ी लूट वाली महिला एक उन्नत जादूगर है। बाणों की झिलमिलाती बारिश हवा से सुनहरी आंधी की तरह बरस रही थी। हो सकता है कि कमांडर स्तर के राक्षस जानवर की त्वचा की सतह को खरोंचने के लिए कुछ तीर पर्याप्त न हो, लेकिन कुछ सौ या उनमें से एक हज़ार भी एक पूरी तरह से अलग कहानी थी। जायंट जहरीले कनखजूरे को इंसानों के समूह के बीच इतना शक्तिशाली जादूगर मिलने की उम्मीद नहीं थी। अपने डार्क एलिमेंट के कारण लाइट एलिमेंट इसकी सबसे बड़ी कमजोरियों में से एक निकला। प्रत्येक प्रकाश तीर आसानी से घुस गया और उसके कवच के माध्यम से पिघल गया। जब उसके घावों से उबलती हुई सुनहरी किरणें जल रही थीं तो राक्षस पशु दर्द से चीख उठा। गिरती हुई किरणें पवित्र जप। सफ़ाई करने वाली शक्ति दुष्ट जानवरों के खिलाफ घातक थी। विशालकाय जहरीला कनखजूरा जहर से भरा था, इसलिए उसके खून की हर एक बूंद पवित्र मंत्र की सफ़ाई करने वाली शक्ति वाले हल्के तीरों से भयभीत थी। जैसे ही हल्के तीर नीचे गिरे, तेज हथियारों के छेदन से खून के छींटे पड़ने के बजाय सुनहरे तीरों ने वास्तव में राक्षस जानवर के कवच को पिघला दिया, जैसे जलता हुआ लोहा मोम के माध्यम से पिघलता है।
इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि उसका मांस कितना मोटा और कितना मज़बूत था, पवित्र मंत्र की सफ़ाई शक्ति अभी भी उनके माध्यम से प्रवेश करने में सक्षम थी। दर्द में ज़मीन पर लुढ़कने से पहले विशालकाय जहरीला चालीस पद ने अपने शरीर को बेतहाशा हिलाया। इसकी पूंछ की हर एक हलचल पूरे क्षेत्र को ज़ोर से हिला देती थी। आदर्श तुरंत मौके से फरार हो गया। वह एक कमांडर स्तर के आत्मा अवशेष से संतुष्ट था। वह इस विशालकाय जहरीली कनखजूरे को मारने में बहुत उतावला नहीं था। हालाँकि प्रकाश तत्व वास्तव में दानव जानवर को गंभीर नुकसान पहुँचा रहा था। विशालकाय जहरीला चालीस पद बमुश्किल खुद को एक साथ रख सकता था। यदि वे हमले में अधिक गोलाबारी जोड़ते हैं तो वे इसे एक गंभीर झटका देने में सक्षम होंगे। जायंट जहरीला कनखजूरा झूल गया, उस पर लाइट एलिमेंट मैजिक डालने वाले जादूगर का पता लगाने की कोशिश कर रहा था। ज़मीन पर ज़ोर से पटकने से पहले इसने अपनी पूंछ को मोड़ लिया। ज़मीन की सतह तेज़ी से दरकने लगी। यह ली मैन की स्थिति में दरार की तरह फैल गया। ली मैन ने बड़ी फुर्ती के साथ एक तरफ़ चकमा दिया। हालाँकि कुछ हल्के तीरों ने अपनी सटीकता खो दी, जिससे उसकी क्षति आउटपुट कमज़ोर हो गई। जायंट जहरीले कनखजूरे ने ली मैन और झांग शियाओ हो की दिशा में चट्टानों के टुकड़े फेंके। वे विशाल जहरीले कनखजूरे की आँखों में चट्टानों के टुकड़े हो सकते हैं, लेकिन झांग जियाओ और ली मैन के लिए वे उनकी ओर उड़ते विशाल पत्थर थे। उन्होंने आने वाले प्रोजेक्टाइल को जल्दी से चकमा दिया। जायंट जहरीला सेंटीपीड ने मौके का फ़ायदा उठाया और दलदल के केंद्र की ओर भाग निकला। उसके केवल कुछ ही अंग शेष थे और वह विशुद्ध रूप से सांप की तरह छटपटा रहा था। अपना संतुलन खोते ही वह कीचड़ में गिर गया और तेज़ी से दलदल में और गहरा हो गया। इसे भागने मत दो, झांग जियाओ अवचेतन रूप से चिल्लाया। विशालकाय जहरीला कनखजूरा लगभग मर चुका था। इसे मारने का यह सही मौका था। एक कमांडर स्तर का दानव जानवर निश्चित रूप से बहुत सारी मूल्यवान लूट गिरा देगा। मम्मा तुम जाओ, ली मान ने उत्तर दिया। आदर्श को भी जानवर का पीछा करने में कोई दिलचस्पी नहीं थी। उसका अनुभव उसे बता रहा था कि एक कमांडर स्तर के दानव जानवर को मारना बेहद तकलीफदेह था। हालाँकि राक्षस जानवर जो कमांडर स्तर तक रैंक करने में कामयाब रहे थे, उनके पास अलग अलग स्तर की ताकत होगी, उनके पास निश्चित रूप से उनके ट्रंप कार्ड के रूप में भागने या आश्चर्यजनक हमलों में उत्कृष्ट क्षमताएँ होंगी। ली मैन को अभी पूरी तरह से जहर से उबरना बाकी था, इस प्रकार वह अपनी ताकत का पूरी तरह से उपयोग नहीं कर पाई। इस बीच आदर्श और झांग जियोहो केवल इंटरमीडिएट जादूगर थे। यहाँ तक कि अपने आत्म बीजों के साथ भी वे अभी भी कमांडर स्तर के राक्षसी जानवर को कोई गंभीर नुकसान नहीं पहुँचा सकते थे। जायंट पॉइजन सेंटीपीड ने एक सीएनडब्ल्यू जायंट छिपकली के खिलाफ लड़ाई जीतकर पहले ही उन्हें चौंका दिया था। यह पहले से ही जुआनवू जायंट छिपकली को मारने में उनकी सहायता कर चुका था। अगर वे लालच के कारण इसका पीछा करते तो पूरे समूह का सफाया हो जाता। रहने भी दो, जब तक हमारे पास जहरीले कनखजूरे को फंसाने का कोई तरीका नहीं है, हम इसे मार नहीं पाएँगे। आदर्श को जानवर का पीछा करने में कोई दिलचस्पी नहीं दिख रही थी। ली मैन ने भी यही विचार साझा किया। यदि आदर्श और झांग जियोहो दोनों उन्नत जादूगर थे तो उनमें से तीन के पास गंभीर रूप से घायल विशालकाय जहरीले कनखजूरे को फंसाने का एक मौका हो सकता है।
हालाँकि वे केवल इंटरमीडिएट जादूगर थे। यह काफ़ी चमत्कार था कि उनकी योजना ने वास्तव में जुआनवू जायंट छिपकली को मार डाला था। तो तुम एक उन्नत जादूगर हो। आपने हमें जल्दी क्यों नहीं बताया? योजना को सफल बनाने के लिए हमें इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। झांग जियोहो ने प्रशंसा के एक संकेत के साथ कहा। ये मैन अपनी शक्ल से काफ़ी जवान लग रही थी, लेकिन उसकी ताकत प्रभावशाली थी। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। हम इन राक्षसों को हराने में सक्षम नहीं होंगे, ये मान ने कहा। बिल्कुल नहीं। क्या इसका मतलब यह है कि एक उन्नत जादूगर एक कमांडर स्तर के दानव जानवर को नहीं हरा सकता? झांग जियोहो विस्मय में बोल पड़ा। ली मैन ने अपना सिर हिलाया और कहा, उन्नत जादूगरों में से केवल सबसे मज़बूत ही कमांडर स्तर के राक्षस जानवर को अपने दम पर लेने में सक्षम हैं। कहा जा रहा है कि उनमें से अधिकांश कमांडर स्तर के दानव बीस्ट को भी मारने में सक्षम नहीं होंगे, क्योंकि जब स्थिति सही नहीं होगी तो जानवर भाग जाएँगे। कमांडर स्तर के दानव जानवर अत्यधिक बुद्धिमान होते हैं। वे इंसानों की तरह जाल बिछाना जानते हैं। उसके शीर्ष पर इसके नेतृत्व में अंतहीन योद्धा स्तर और नौकर वर्ग के राक्षस जानवर पहले से ही निपटने के लिए काफ़ी दर्द हैं। कोई आश्चर्य नहीं कि बॉस झान कांग कभी भी डार्कविंग वुल्फ को मारने में कामयाब नहीं हुए। क्या इसका मतलब यह नहीं है कि वह उन्नत जादूगरों के बीच एक विशेषज्ञ माना जाता है, क्योंकि वह अपने दम पर डार्कविंग वुल्फ से लड़ने की हिम्मत करता है? झांग जियाओ अपने श्रेष्ठ से और भी अधिक प्रभावित था। जादूगरों को एक कमांडर स्तर के दानव जानवर को खत्म करने के लिए एक सटीक योजना बनानी पड़ी। सबसे पहले उन्हें नौकर वर्ग और योद्धा स्तर के प्राणियों के महासागरों से निपटना होगा, क्योंकि कमांडर स्तर के दानव जानवर उन्हें मुफ़्त प्यादों के रूप में खर्च कर सकते थे। दूसरा, एक स्वस्थ कमांडर स्तर के दानव जानवर की ताकत छह या सात उन्नत जादूगरों के बराबर थी। यहाँ तक कि कमज़ोर लोग अभी भी पाँच उन्नत जादूगरों के बराबर होंगे। इसके अलावा, इन प्राणियों में उत्कृष्ट सहन शक्ति और मज़बूत जीवन शक्ति थी। उन्नत जादूगरों द्वारा पूरी तरह से अपनी ऊर्जा समाप्त करने के बाद भी जानवर अभी भी जोरदार और जीवंत होंगे। अंत में, कमांडर स्तर के दानव जानवरों के पास भागने का बहुत अच्छा कौशल था। जब वे भागने की कोशिश कर रहे थे, तब दानव जानवरों को फंसाने की उपयुक्त योजना के बिना जादूगर उन्हें कभी भी मार नहीं पाएँगे। उनके विशाल आकार ने उन्हें अपनी इच्छानुसार आने और जाने की अनुमति दी। यदि जादूगर उनका पीछा करते हैं तो वे युद्ध के लिए तैयार की गई संरचना को नष्ट कर देंगे और यहाँ तक कि खुद को मार भी सकते हैं। वे कई कारकों के कारण इस बार केवल एक कमांडर स्तर के दानव जानवर को मारने में सक्षम थे। तो जायंट लिजर्ड और जायंट पॉइजन सेंटीपीड पहले ही घायल हो चुके थे। वे भी केवल एक दूसरे के प्रति द्वेष के कारण अपनी अंतिम सांस तक लड़ रहे थे। आमतौर पर कमांडर स्तर के अधिकांश दानव जानवर लड़ाई में पूरी तरह से नहीं जाते। केवल सेवक श्रेणी के राक्षसी जानवर ही ऐसा बेवकूफ़ी भरा काम करेंगे। आदर्श ने ली मैन पर एक नज़र डाली और मुस्कुराते हुए कहा, मैं शर्त लगाता हूँ कि सेना भी विशालकाय जहरीले कनखजूरे को मरना नहीं चाहेगी। ली मैन ने सिर हिलाया और जवाब दिया, विशालकाय छिपकलियों की भीड़ हाल ही में नियंत्रण से बाहर हो गई है क्योंकि उनका वास्तव में यहाँ कोई प्राकृतिक दुश्मन नहीं है।
हालाँकि जायंट पॉइजन सेंटीपीड ने जुआनवु जायंट छिपकली को मार दिया है और इसके ठीक होने के बाद इसकी ताकत में काफ़ी सुधार होगा। यह और विशालकाय छिपकली आग और पानी की तरह थे। यह विशालकाय छिपकलियों के विकास को रोकने में हमारी मदद कर सकता है। मैं सहमत हूँ। एक महीने के भीतर आपको यहाँ जिझाओ घाटी में कोई विशालकाय छिपकली नहीं मिलेगी, आदर्श ने सिर हिलाया। ली मैन के चेहरे पर एक दुर्लभ मुस्कान आ गई। बी सिटी का सबसे बड़ा खतरा विशालकाय छिपकलियों की भीड़ थी। चूँकि ली मैन को बिया शहर में फिर से आवंटित कर दिया गया था, इसलिए वह विशालकाय छिपकलियों के विकास को दबाने के लिए किसी व्यवहार्य योजना के साथ आने में असमर्थ रही थी। वह शुरू में डोंगटिंग झील के डेथब्रिंगर की जाँच करने की योजना बना रही थी, यह समझने की कोशिश कर रही थी कि संभवतः इतने विशालकाय छिपकलियों को क्या मार सकता है। उसके आश्चर्य के लिए वह शिझाओ घाटी में एक गुफावासी और एक युवा लेकिन साहसी सैनिक से टकरा गई थी। दोनों ने कमांडर स्तर के राक्षस जानवर को खत्म करने के लिए दो राक्षस जानवरों को एक दूसरे से लड़ने के लिए उकसाने की सरल रणनीति का इस्तेमाल किया था। ली मैन के लिए यह निश्चित रूप से अच्छी खबर थी, क्योंकि इससे बी सिटी को कुछ राहत मिलेगी। उसके ऊपर यह जानने के बाद कि विशाल जहरीला चालीस पद लड़ाई का विजेता निकला, ली मैन को जल्दी से एक विचार आया और विशेष रूप से प्रकाश तत्व पवित्र मंत्र के साथ जीव को चिन्हित किया। उसने जानबूझकर इसे जीवित रहने दिया, ताकि यह विशालकाय छिपकलियों को दबा सके। जायंट लिजर्ड होर्डे के एक नए प्राकृतिक दुश्मन का निर्माण करते समय विशालकाय छिपकलियों के एक कमांडर को मारना, यह विशालकाय छिपकलियों के दो घोंसलों को दबाने के बराबर था। मैंने पहले भी उल्लेख किया है, लाश मेरी है, आदर्श ने सख्ती से कहा पक्सीएनडब्ल्यू विशालकाय छिपकली के विशाल मृत शरीर की ओर इशारा करते हुए। मम्मा, मुझे वह मिल गया है जो मैं चाहता था, ली मैन ने कहा। आदर्श भाई, मुझे जो चाहिए वो मुझे भी मिल गया है। जहाँ तक पहाड़ की बात है तो आपको इसे वापस लाना चाहिए और अपने लिए एक इमारत बनानी चाहिए, झांग शियाओ हो हँसते हुए फूट पड़ा। एक कमांडर स्तर के दानव जानवर की लाश उपयोगी घटकों से भरी हुई थी। आदर्श को लाश लूटने में ही कुछ वक्त लगेगा। मैं सहायता करूँगा। मैं लाश को वापस सेना में ले जाने और उसकी चीरफाड़ करने के लिए बैटल मैच की एक टुकड़ी भेज सकता हूँ। कौन जानता है कि आप इसे स्वयं करने में कितना समय लेंगे, ली मैन ने सुझाव दिया। उसके चेहरे पर अब और रंग आ गया था और वह और भी स्त्रैण लगने लगी थी। वह अच्छे मूड में थी क्योंकि जहर साफ हो गया था और क्योंकि उसने सेना के लिए एक बड़ा खतरा सुलझा लिया था। मैं इसे सेना को क्यों नहीं बेच देता? चूँकि हम इसे आपके बिना नहीं कर सकते थे, मैं आपको दस प्रतिशत की छूट दूँगा। आदर्श इस बात से सहमत था कि इतनी बड़ी लाश को हिलाने से निश्चित रूप से उसके सिर में भारी दर्द होगा। वह भी काम करता है। अनुसंधान दल निश्चित रूप से एक कमांडर स्तर के दानव जानवर को लेकर बहुत खुश होगा। एक कमांडर के रूप में ली मैन के पास स्वयं निर्णय लेने का अधिकार था। मैं हमारे अच्छे सहयोग की कामना करता हूँ, आदर्श ने अपना गंदा हाथ बढ़ाया। उसके बाल लंबे बालों के साथ उग आए थे। यह एक संकेत था कि दानव तत्व अभी तक पूरी तरह से निष्क्रिय नहीं हुआ था। वैसे ही ली मैन ने एक कोमल मुस्कान पहनी थी। उसने प्रशंसा के एक संकेत के साथ कहा, आप कुछ खास हैं। यह मेरा पहली बार है जब एक इंटरमीडिएट जादूगर एक कमांडर स्तर के राक्षस जानवर को मार रहा है।
यहाँ तक कि उन्नत जादूगरों के बीच भी एक कमांडर स्तर के दानव जानवर को मारना एक प्रभावशाली उपलब्धि मानी जाती है। हे मैं यहाँ कुछ महीनों के लिए एक गुफावासी की तरह रहकर सिर्फ़ प्रकृति का अनुभव करने नहीं आया हूँ, आदर्श अपने नुकीले नुकीले दांतों को दिखाते हुए मुस्कुराया। तो फिर तुम मुझे यह क्यों नहीं बताते कि मेरे यहाँ आने से पहले कमांडर स्तर के दो दानव जानवर गंभीर रूप से क्यों घायल हो गए थे? ये मैन ने आदर्श की आँखों में देखा, जैसे वह उसके झूठ के आर पार देखने की कोशिश कर रही हो। ईश्वर जानता है, आदर्श ने आँखें मूंद लीं, जैसे यह उसका कोई काम न हो। ये मैन ने आगे नहीं पूछा, यह देखते हुए कि वह विषय से बचने की कोशिश कर रहा था। ली मैन का मानना था कि यह गुफावासी डोंगटिंग झील के डेथब्रिंगर से निकटता से संबंधित था, लेकिन वह विवरण नहीं जानती थी। बी सिटी में वापस आने के बाद आदर्श को लगा कि फाइनल सोल ब्रेकडाउन होने वाला है। यह आदर्श के लिए एक क्लेश जैसा था। उसे उस शक्ति का उपयोग करने के लिए स्वर्ग द्वारा दंडित किया जा रहा था जो उसकी नहीं थी। यदि वह क्लेश से बचने में सक्षम होता तो सब कुछ ठीक होता, लेकिन यदि वह असफल हुआ तो वह अभिशप्त होगा। आदर्श को पता नहीं था कि उसने कितनी विशालकाय छिपकलियों को मारा था और उसे पता नहीं था कि उसने कितने सोल एसेंस खा लिए थे। किसी भी तरह से वह फिर से दानव तत्व द्वारा नियंत्रित नहीं होना चाहता था। यदि यह लिटिल लोच पेंडेंट के लिए नहीं होता तो वह कई बार मर जाता। एक बार जब वह अंतिम सोल ब्रेकडाउन से बच गया तो उसके शरीर का रक्त शरीरा पूरी तरह से गायब हो जाएगा। आदर्श राक्षस के वंश से छुटकारा पाने के लिए झिझकता अगर यह चरम परिणाम के लिए नहीं होता। उन्हें एक कमांडर स्तर के दानव जानवर की गंदगी को मात देने में सक्षम होने की भावना पसंद आई। दुर्भाग्य से महान शक्ति सिर्फ़ मुफ़्त में नहीं आएगी। उसे जो कीमत चुकानी पड़ी वह उसके लिए बहुत अधिक थी। उसने जियांग यी के शब्दों को याद किया। यहाँ तक कि अगर वह जीवित रहने में कामयाब रहे, तब भी उनकी खेती में गिरावट आएगी। जब आदर्श ने क्लेश पर काबू पाने के लिए कमांडर स्तर के आत्मा अवशेष का उपयोग किया तो उसकी आत्मा गंभीर स्थिति में थी, जबकि उसकी साधना में भी काफ़ी गिरावट आई। आदर्श को ऐसा लगा जैसे वह बिना आँसू के रो रहा हो। उन्होंने अपने अग्नि तत्व को तीसरी श्रेणी में सुधारने के लिए इतना प्रयास किया था। नाइन हॉल्स फिएरी फिस्ट के साथ उन्हें बहुत मज़ा आया, लेकिन अब यह दूसरी श्रेणी फिएरी फिस्ट ग्राउंड ब्रेक में गिर गया था। न केवल उनके अग्नि तत्व में गिरावट आई, उनके बिजली तत्व, छाया तत्व और समन तत्व सभी एक ग्रेड से गिर गए। अगर आदर्श को पहले राक्षस तत्व की शक्ति से थोड़ा सा भी छुआ था तो उसकी खेती में गिरावट ने उसे इसके बजाय अपना मन बनाने के लिए मजबूर कर दिया था। उनकी खेती कड़ी मेहनत का नतीजा थी। कहा जा रहा है कि आदर्श के लिए अब चाहकर भी उसे राक्षसी बनाना बिल्कुल असंभव होगा। अंतिम आत्मा टूटने के बाद दानव तत्व की ऊर्जा पूरी तरह से समाप्त हो गई थी। उसे फिर से दानव तत्व का उपयोग करने के लिए एक नए रक्त शरीरा की आवश्यकता होगी। लहू शरीरा फौजी के हाथ में था। आदर्श ने हमेशा अपने साथ एक को लाने पर विचार किया, क्योंकि अपनी खेती के एक ग्रेड को खोने की तुलना में अपना जीवन खोना डरावना था। यह कुछ ऐसा होगा जिसके बारे में उसे भविष्य में सोचना होगा। अपने मानवीय रूप को पुनः प्राप्त करने के बाद आदर्श ने झांग जियोहो का दक्षिणी सेना में वापस पीछा किया। सेना का एकमात्र व्यक्ति जिस पर वह भरोसा कर सकता था, वह झांग कांग था। वह दानव तत्व के बारे में जानकारी को दबाने में कामयाब रहा था, इसलिए बहुत से लोग उसके रहस्य के बारे में नहीं जानते थे। मुझे कभी कभी आश्चर्य होता है कि क्या आप अजय हैं।
आप उसके बाद भी जीवित कैसे हैं? अपने सामने जिंदादिल आदर्श को देखकर जान कोंग मुस्कुराया। मैं वैसे भी बहुत ज़्यादा मर चुका हूँ। मेरी खेती में गिरावट आई है, आदर्श ने कुटिल मुस्कान के साथ कहा। ऐसा कुछ नहीं है, आप आसानी से अपनी खेती को पुनः प्राप्त कर सकते हैं। मैंने उनसे आपके शरीर की पूरी जाँच करने को कहा है। आपके शरीर में दानव वंश पूरी तरह से साफ़ हो गया है और आपकी आत्मा भी ठीक हो रही है, झान कांग ने कहा। यह एक राहत है, आदर्श ने सिर हिलाया और राहत की सांस ली। वैसे मैंने आपके शरीर पर रक्त शरीरा की ऊर्जा का उपयोग करके एक छोटा सा प्रयोग किया है। मैंने पाया है कि आपका शरीर अब इसके प्रति प्रतिरक्षित है, झान कांग ने कहा। प्रतिरक्षा आदर्श असमंजस में था। सच कहूँ तो रक्त शरीरा का आप पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। अब आप शैतानी नहीं कर पाएँगे। यदि यह वास्तव में एक तत्व होता तो आप एक नए तत्व को जगाते। हालाँकि आपके आध्यात्मिक संसार में दानव तत्व होने के बजाय अब आपके पास केवल चार तत्व हैं। उन्होंने जो आविष्कार किया, वह एक वायरस, एक परमानंद, एक जैव रासायनिक दवा जैसा था। इसका नए तत्व से कोई लेना देना नहीं है, झान कांग ने कहा। आदर्श ने सिर हिलाया। लुनियान और उसका समूह पागल थे, कुछ ऐसा बनाने की कोशिश कर रहे थे जिससे एक नया जादू हो। आपको यहाँ कुछ समय के लिए प्रशिक्षण लेना चाहिए, कोशिश करें और पहले अपनी खेती को ठीक करें। आपकी मृत्यु के बारे में समाचार अभी भी प्रकाशित हो रहे हैं, क्योंकि ब्लैक वेटिकन की नज़र अभी भी आप पर है। अगर आपके शरीर में कुछ समय के लिए कुछ भी गलत नहीं है तो आप वापस स्कूल जा सकते हैं, झान कांग ने कहा। धन्यवाद प्रशिक्षक, आदर्श को यह जानकर काफ़ी सुकून मिला कि अब उसकी जान को कोई खतरा नहीं है। आदर्श भाई, आपको यहाँ और अधिक समय तक रहना चाहिए, झांग शियाहो ने मुस्कुराते हुए कहा। तुम्हें अब प्राचीन राजधानी में जाना चाहिए। मैंने तुम्हें वहाँ खुद को प्रशिक्षित करने के लिए भेजा था, और फिर भी तुम समय बर्बाद कर रहे हो, झांग कांग ने दया के बिना डांटा। झांग जियोहो ने कंधा उचकाया, आगे कुछ भी कहने की हिम्मत नहीं हो रही थी। प्राचीन राजधानी शी एन. मुझे बताया गया था कि यह मरे हुए लोगों की भूमि के काफ़ी करीब है, आदर्श से पूछा। झांग शियाहो ने ज़ोर से सिर हिलाया और कहा, मरे हुए कभी कभार कहीं से भी निकल आते हैं। उनका सफाया करना लगभग असंभव है, क्योंकि वे काफ़ी जल्दी पुनर्जन्म लेंगे। वैसे पृथ्वी तत्व आत्मा बीज बहती मिट्टी के साथ मुझे अब मरे हुओं से घिरे रहने का डर नहीं है। मुझे कुछ समय के लिए जगह का दौरा करना चाहिए, आदर्श ने कहा। वह स्थान जहाँ राजवंश उठे और गिरे, अनगिनत सैनिकों की कब्रगाह। जैसे ही सूर्य पूर्व से उदय हुआ, जीव जाग उठे और अपने दैनिक कार्यों में लग गए। हालाँकि जैसे ही सूर्य क्षितिज पर अस्त होता है, मरे अधीरता से रेत, पाल और ताबूत के ढक्कन खोलते हैं क्योंकि वे अंधेरे की पूजा करते हैं। मकबरे, कब्रें, युद्ध के मैदान, लाशों के गड्ढे, दबे हुए सैनिक। यह किस प्रकार का रोमांचक राज्य होगा? पलक झपकते ही शरद ऋतु आ गई थी। हांगजो में गिरे हुए पत्तों और कैटकिंस से भरी सड़कें एक काव्यात्मक दृश्य में संयुक्त हो गई थीं।
शरद ऋतु के दौरान हांगझो दक्षिण के शहरों की तरह गर्म नहीं था, जहाँ तापमान गर्मियों के समान था। यह उत्तर के स्थानों की तरह सर्द भी नहीं था। यह एकदम सही तापमान था, एक कोमल हवा के साथ। यह आगामी सर्दियों के मौसम के शगुन के बजाय ड्राइंग के लिए स्याही या रंग की कोमल, सुरुचिपूर्ण अंतिम धुलाई की तरह था। झेजियांग संस्थान में एक ही सुस्त ग्रे रंग था। अधिक गिरे हुए पत्ते हर दिन साफ होने की प्रतीक्षा कर रहे थे। वे उन कपड़ों की तरह थे जिन्हें महिलाओं ने मौसम के बदलते ही फेंक दिया था, भावनात्मक रूप से जुड़े होने के लायक नहीं थे। छात्राओं ने शॉर्ट स्कर्ट और ब्लैक स्टॉकिंग्स पहनने के सामान्य चलन को अभी भी बरकरार रखा है। मौसम की परवाह किए बिना पोशाक को लड़कियों के बीच ऑल अराउंड आउटफिट माना जाता था और इसे कभी भी आउट ऑफ फैशन के रूप में वर्णित नहीं किया जाएगा। यह निप्पॉन लिली की तरह था, जो हर समय वसंत की चमक बनाए रखता था। टीएल नोट मजेदार तथ्य, वसंत की चमक कभी कभी कुछ सेक्सी या कामुक एस्ट्रिस्क विंक एस्ट्रिस्क की थोड़ी सी झलक का जिक्र करती है। इसकी तुलना में पुरुषों के बीच सबसे लोकप्रिय पहनावा सैंडल और जर्सी का संयोजन था। दक्षिण में यह पहनावा पिछले साढ़े तीन सीजन के लिए काफी अच्छा था। जिन लोगों को छोटी छोटी बातों की परवाह नहीं थी, वे सभी मौसमों में इसे पहनेंगे, इसलिए नहीं कि ठंड के मौसम में वे केवल डाउनकोट की एक बाहरी परत पहनेंगे, बल्कि इसलिए कि उन्हें अपनी आग या आग के कारण कपड़ों से अतिरिक्त गर्मी पर निर्भर रहने की आवश्यकता नहीं थी। बर्फ के तत्व। उन तत्वों के होने के भत्तों के बारे में बात करना। झेजियांग संस्थान के पश्चिम में एक छोटी सी झील थी और इसके केंद्र में एक मंडप था। काफी देर तक पंडाल सूना पड़ा रहा। यहाँ तक कि मंडप को जोड़ने वाला लकड़ी का पुल भी झील के तल में गिर गया था, जैसे कि यह छात्रों को झील के आसपास न घूमने के लिए एक संकेत के रूप में काम कर रहा हो। दुर्भाग्य से वहां हर कोई एक जादूगर था, इस प्रकार पुल से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। पूरी तरह से सेट बालों वाला एक सुंदर आदमी झील के किनारे खड़ा था और मुस्कुराते हुए बोला, मैं तुम्हें वहां धक्का दूंगा, यह उल्लेख के लायक कुछ भी नहीं है। स्वच्छ झील की शांत सतह उसकी अपेक्षाकृत लंबी आकृति को दर्शाती थी। कोमल फिर भी मर्दाना हरकत और लहजे से पता चलता है कि वह काफी शिक्षित पृष्ठभूमि से आया था। उसने अपना हाथ बढ़ाया और उसे झील के पार बहा दिया। किनारे पर खरपतवार धीरे धीरे बर्फ की परत से ढक गए। बर्फ तेजी से पानी में फैल गई, जिससे कर्कश आवाज हुई। झील की सतह जम गई। बर्फ की पतली परत धीरे धीरे मोटी हो गई, क्योंकि बर्फीली ऊर्जा उसके चारों ओर फैलती रही। ऐसा लग रहा था जैसे एक बर्फ का पुल धीरे धीरे झील की सतह पर फैल रहा था, जिसके परिणामस्वरूप एक जादुई दृश्य दिखाई दे रहा था। यह बर्फ का राजकुमार है, लियू यिलिन। वह न केवल सुंदर है, बल्कि बर्फ के तत्व पर उसका नियंत्रण भी बहुत प्रभावशाली है। जैसा कि हमारे स्कूल के लीडर बोर्ड पर किसी को रैंक मिलने की उम्मीद थी। आसपास की कुछ लड़कियों ने अपने फेफड़ों के शीर्ष पर चिल्लाया। प्रिंस ऑफ आइस एक मानार्थ उपाधि थी जिसे झेजियांग संस्थान ने लियू यिलिन को दिया था। यहाँ आने के कुछ समय बाद ही उन्होंने अपने हिम तत्व से पूरे स्कूल को जीत लिया था। अपने उत्कृष्ट रूप और शांत व्यवहार के साथ उन्होंने बहुत जल्दी लड़कियों के दिलों पर कब्जा कर लिया। क्या उनके जैसा आदमी नहीं था जिसके कारण उन्होंने बिजली घर संस्थानों में एक स्थान सुरक्षित करने के लिए इतनी मेहनत की थी? आह, वह फिर से उस लड़की के साथ है।
मेरी समझ में नहीं आता, जो लड़की ठीक से चल भी नहीं सकती उसका क्या भला। एक आदर्श मिडस्प्लिट हेयर स्टाइल वाली एक छात्रा ईर्ष्या में भड़क उठी। दिखने के मामले में कई लड़कियाँ उन्हें आसानी से मात दे सकती हैं। मुझे यकीन है कि वह सिर्फ़ उस पर दया कर रहा है। मैं उन लोगों से नफरत करता हूँ जो इस तरह काम करते हैं, जैसे वे सबसे ज़्यादा दयनीय हैं। बड़बड़ाना जब किसी ने चींटी पर कदम रखा हो। आह, मैं चल नहीं सकता, कृपया मुझे चारों ओर धकेलें। आह, मुझे हल्का सिरदर्द हो रहा है, मुझे लगता है कि मुझे सर्दी हो गई है। कमज़ोर होने का ढोंग करना तो सभी जानते हैं। हम चेन युनकी बोला। उसकी नकल बिंदु पर थी, जिसने उसके आसपास के दोस्तों को हंसने से रोकने के लिए प्रेरित किया। पेड़ों से सजे रास्ते में हँसी की गूंज उठी। बर्फ़ के राजकुमार लियू यिलिन ने पीछे मुड़कर उन लड़कियों पर नज़र डाली जिनके साथ वह घूमता था। वह धीरे से मुस्कुराया और अपना सिर थोड़ा नीचे कर लिया। उन्हें बुरा मत मानना, वे केवल ईर्ष्या कर रहे हैं क्योंकि मैं तुम्हारे साथ अपना समय बिता रहा हूँ। चलो पवेलियन चलते हैं। मैं कुछ समय अकेले बिताना चाहता हूँ, क्षमा करें, शिनक्सिया ने सिर उठाया। उसकी स्पष्ट आँखों में शांति के अलावा और कोई भाव नहीं था। उसने अपनी व्हीलचेयर को अपनी पतली भुजाओं से घुमाया। उसने जमे हुए रास्ते को नहीं लिया, बल्कि झील के किनारे आ गई। लियू यिलिन ने अपनी नाक थपथपाते हुए अपनी हँसी उड़ाई। इस बीच चेन यूकी की कष्टप्रद आवाज़ दिखाई दी, यो एक रईस की तरह अभिनय कर रहा है, उसे बेहतर ढंग से समझने के लिए दूरी बनाए रखने का नाटक कर रहा है, कितना प्रभावशाली है। ठीक है, यूंकी आप ऐसा नहीं कह सकते, शायद किसी को प्रिंस ऑफ़ आइस में कोई दिलचस्पी नहीं है। हो सकता है कि किसी ने पहले ही उसके दिल पर कब्जा कर लिया हो, मिडस्प्लिट वाली लड़की ने कहा। फिर शायद उसकी प्रियतमा किसी ऐसे व्यक्ति के साथ बाहर जाना पसंद करती है, जिसके साथ वह सड़कों पर घूमते समय हाथ पकड़ सकता है, कोई हमारे जैसा जिसे उसे व्हीलचेयर पुश करने की आवश्यकता नहीं होगी। मुझे यकीन है कि आप उनमें से कई रोमांस उपन्यास पढ़ रहे होंगे। है टिल्ड। लियू यिलिन की भौहें तन गईं। उनकी राय में चेन युनकी और उसके दोस्त बहुत दूर चले गए थे। वे किसी के शारीरिक दोषों के बारे में कैसे बात करते रह सकते हैं? यह सिर्फ़ यह उजागर करेगा कि वे कितने अशिक्षित थे। लड़कियाँ अपने आप पर भद्दे कमेंट्स का आदान प्रदान करती रहीं। अंत में लियू यिलिन का धैर्य टूट गया और उन्होंने कहा, क्या आप इसके साथ कुछ ज़्यादा ही नहीं जा रहे हैं? बहुत दूर। मुझे ऐसा नहीं लगता, हम बस वही कह रहे हैं जो हम कहना चाहते हैं और वही कर रहे हैं जो हम करना चाहते हैं। हम उन लड़कियों को पसंद नहीं करते हैं जो नाटक करना पसंद करती हैं। सच कहूँ तो वह अभी भी अभिनय कर रही है, जैसे कि वह हमारे द्वारा उपहास किए जाने के बाद एक संत थी, यह दिखावा करते हुए कि वह हमसे नाराज़ नहीं है। मुझे यकीन है कि वह अपने दिल में हमें कोस रही होगी, चेन युनकी ने मजाकिया लहजे में कहा। यह सही है, हम यह स्पष्ट कर देते हैं कि हम किसे पसंद नहीं करते हैं। जब हम सफ़ेद कमल को नापसंद करते हैं तो हम इसे थूकने का साहस करते हैं। जो लोग अभिनय करते हैं, वे सबसे घृणित हैं।
लड़कियों ने अपने तर्क से लियू यिलिन को अवाक छोड़ दिया। लियू यिलिन समझ नहीं पा रही थी कि क्या किया जाए। उसने व्हीलचेयर पर बैठे व्यक्ति की अकेली पीठ पर नज़र डाली। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वह उसे कैसे दिलासा दे। जब वह खोया हुआ महसूस कर रहा था, एक काले रंग की छोटी बाजू की कमीज पहने हुए एक आदमी उसके पास से गुजरा। उसके पहनावे को देखते हुए वह सबसे अधिक संभावना दक्षिण से आया था। ठंडे तापमान के कारण कोई उसके जैसे कपड़े नहीं पहनता। उस आदमी की एक भयंकर उपस्थिति थी। उनका शरीर एक अनूठी छाया के अंदर लिपटा हुआ था, जिसके परिणामस्वरूप उनकी उज्जवल, आकर्षक आभा के साथ भारी विपरीतता थी। यहाँ तक कि वह एक गुंडे की तरह लग रहा था कि तीन ढीले बटनों से उसकी छाती कैसे खुल गई। तुम जैसी कुतिया को पानी में ही रहना चाहिए, उस आदमी ने चेन युन की और उन लड़कियों से कहा जो अभी भी बिना रुके बात कर रही थीं। पुरुषों में निश्चित रूप से महिलाओं के प्रति कोमल हृदय की कमी थी। उसकी लात लड़कियों के शरीर के तीन अलग अलग हिस्सों पर सटीक लगी। चेन युन की मिडस्प्लिट वाली लड़की और चश्मा पहने हुए अन्य लड़की को आश्चर्यचकित कर दिया गया और सीधे बर्फीले झील में गिरा दिया गया। रास्ते में छींटे बहुत स्पष्ट थे। इसने तुरंत ही आसपास की भीड़ का ध्यान अपनी ओर खींच लिया। किसी भी लड़की में जल तत्व नहीं था। उनके शरीर भीग गए थे और पानी भी ठंडा था। उनके कपड़े, बाल, श्रृंगार पानी में पूरी तरह से अस्तव्यस्त हो गए थे। लियू यिलिन दंग रह गया। उसने अविश्वास से उस आदमी को देखा। एक पुरुष महिलाओं के खिलाफ इतना कठोर व्यवहार क्यों करेगा? भले ही उसने कई बार लड़कियों को झील में लात मारते हुए खुद को चित्रित किया था, लेकिन एक महान जीवन जीने की उसकी अंतरात्मा उसे कभी भी इस तरह के घृणित कार्य करने की अनुमति नहीं देगी। कौन सा झटका मुझे पानी में लात मारने की हिम्मत करता है, मैं तुम्हें कुचल दूँगा। यह काली शर्ट में वह लड़का है, यह वह है। बहनों, चलो उसकी चमड़ी उतार दें। उसे सिखाएँ कि झेजियांग संस्थान की सबसे सुंदर तीन बहनें कोई नहीं हैं जिसके साथ वह खिलवाड़ करना चाहेगा। मध्य विभाजन। ओह, गीले बालों वाली लड़की एक पागल औरत में बदल गई थी। उसने बर्फीले पानी को पूरी तरह से नजरअंदाज कर दिया और अपने सितारे दिखाने लगी। चेन युनकी नाम की लड़की और भी पागल थी। उसके पैरों के नीचे एक स्टार पैटर्न धीरे धीरे खींचा गया था। हालाँकि उसका शरीर ठंड से कांप रहा था और एक छींक के बाद इसने जादू की कास्टिंग को तुरंत बाधित कर दिया, जिससे वह वास्तव में गुस्से में आ गई। तुम्हारी जैसी कुतिया जो केवल शब्दों के साथ लोगों को गाली देना जानती हैं, मेरे खिलाफ लड़ने की हिम्मत करती हैं, काली कमीज पहने हुए आदमी ने सीटी बजाई और लड़कियों के गीले कपड़ों को घूरते हुए कहा, किसी की कमर मोटी है, किसी की छाती चपटी है और किसी की टांगें खुली हुई हैं। मुझे आश्चर्य नहीं है कि आप दूसरों से ईर्ष्या करेंगे। तीनों लड़कियाँ पागल हो गईं जब बेशर्म आदमी ने उन हिस्सों की ओर इशारा किया जिनसे वे शर्मिंदा थे। वे उन नियमों के बारे में पूरी तरह से भूल गए जहाँ छात्रों को प्रशिक्षण के मैदान के बाहर द्वंद्वयुद्ध करने की अनुमति नहीं थी और उन्होंने अपने नेबुला और स्टार पैटर्न को बुलाया। Lightning strike electric field. आदर्श ने बिजली का जादू बखूबी दिखाया। उसकी लहर के पीछे घनी बिजली की चाप आगे बढ़ी। बिजली की चापें हवा में उड़ गईं, उनमें से कुछ तेजी से जमीन पर फैल गईं।
बिजली की चिंगारी ने जल्द ही लड़कियों के चारों ओर 20 मीटर की परिधि के साथ एक विद्युत क्षेत्र का निर्माण किया। लड़कियों की ओर ले जाते ही बिजली की चाप तेज़ी से फटी। पानी ने बिजली का संचालन करना आसान बना दिया। मूल स्तर के मंत्र जो वे अंत में डालने में कामयाब रहे, वे तुरंत बिखर गए। वे बेतहाशा नाचने लगे जैसे कि वे झटके से आग के गड्ढे में हों। उनके बाल झुलसे हुए काले थे, जबकि उनके भीगे कपड़े सूखे भुने हुए थे। जो लड़कियाँ कुछ समय पहले अपेक्षाकृत अच्छी दिखने वाली थीं, वे अब भूतों से भी अधिक भद्दी लगती थीं। आदर्श ने बिजली गिरने की शक्ति को पहले ही नियंत्रित कर लिया था ताकि उन्हें कोई नुकसान न हो। अन्यथा वह गारंटी दे सकता था कि उनके पास और भी अधिक समय होता। The lightning strike. Liu Yilin चौंका। चेन युन की एक इंटरमीडिएट जादूगर था और अन्य दो लड़कियाँ भी कमज़ोर नहीं थीं, इंटरमीडिएट स्तर के आधे रास्ते में। हालाँकि न केवल उनके प्रतिद्वंद्वी पहले ही अपना जादू चलाने में कामयाब रहे थे, बल्कि वे एक बेसिक स्पेल के खिलाफ भी कुछ नहीं कर सकते थे। लाइटनिंग स्ट्राइक का उपयोग करने वाला जादूगर स्पष्ट रूप से जानता था कि अपनी ऊर्जा को कैसे नियंत्रित किया जाए, केवल उन्हें चोट पहुँचाने के बजाय उन्हें सबक सिखाने की कोशिश कर रहा था। बच्चियों की इस हालत को देख राहगीरों की हँसी छूट गई। आप आप बस प्रतीक्षा करें। हिम्मत हो तो अपना नाम बताओ। मैं चेन युन की तुम्हें निश्चित रूप से भुगतान करवाऊँगा, चेन युन की धुआँ उगलते हुए गाली देने लगा। काली शर्ट वाला आदमी बुरी मुस्कुराहट के साथ बोला, मैं उनमें से एक हूँ जिसने कभी झूठी पहचान का इस्तेमाल करने की परवाह नहीं की, पर्ल इंस्टीट्यूट से शेन मिंगजियाओ। शेन मिंगजियाओ। बहुत अच्छा, तुम इंतज़ार करोगे। धमकी देने के बाद चेन युन की जल्दी से निकल गया। एक महिला के रूप में वह अभी भी अपनी छवि की रक्षा करना चाहती थी। तीनों अब और नहीं रुकना चाहते थे और भीड़ का उपहास का पात्र बनना चाहते थे। तीन लड़कियों को भागते देख काली कमीज वाला आदमी हंस पड़ा। वह शिनक्सिया तक गया। व्हीलचेयर पर जिनक्सिया की आँखें चमक रही थीं, उसका मुँह थोड़ा खुला हुआ था। उसका चेहरा खुशी और आश्चर्य से भर गया। जल्द ही उसकी आँखें गीली और लाल हो गईं। पलक झपकने के बाद उसकी पलकें आंसुओं से भीग गईं। बेवकूफ़ लड़की, तुम किस लिए रो रही हो? क्या मैंने आपको नहीं बताया कि मैं अभी भी ज़िंदा हूँ? आदर्श जेब में हाथ डालकर शिनक्सिया के सामने खड़ा हो गया। शिनक्सिया के गालों को घूरते हुए वह आधा झुक गया, जैसे कि वह शांत अभिनय कर रहा हो। हालाँकि जब उसने देखा कि उसकी आँखों से आँसू बह रहे हैं तो वह घबरा गया और अपने हाथ खींच लिए। उसकी उंगलियाँ उसके गालों पर लुढ़कते आंसुओं से छुटकारा पाने के लिए उसके गोलमटोल चेहरे पर घूम गईं। शब्द सुनते ही शिनक्सिया अपने आँसू नहीं रोक पाई। उसने अपनी बाहें खोली और आदर्श के गले से लिपट गई, अपना चेहरा आदर्श के पास चिपका लिया। आदर्श थोड़ा चौंका। वह लड़की के चेहरे की कोमलता और गर्माहट को महसूस कर सकता था। उसका दिल, जो अभी भी उदासीन महसूस कर रहा था, तुरंत पिघल गया। उसकी टेढ़ी मेढ़ी आँखों ने दिखाया कि उसने कितनी राहत महसूस की, जबकि उसका मुँह, जो आमतौर पर अहंकार और बुरे इरादों को चित्रित करता था धीरे धीरे एक राहत भरी मुस्कान में ऊपर की ओर मुड़ा। व्हीलचेयर पर बैठी एक लड़की और आलिंगन का आनंद लेते हुए आधा झुके हुए एक लड़का इतनी संख्या में होते हुए भी भीड़ किसी तरह पृष्ठभूमि में बदल गई थी और दोनों ओर पेड़ों की कतारें थीं।
यह एक शांतिपूर्ण दोपहर थी, स्थिर और कोमल श्वास के साथ और खुशी के आँसू। क्या आपको अभी भी वह कहानी याद है जो मैंने आपको सुनाई थी? एक बार की बात है, एक राजा की दो बेटियाँ थीं। वे सुंदर पैदा हुए थे और उनमें एक अनोखी क्षमता थी। उनके आँसू पल भर में मोती बन जाते थे। राजा ने तब अपनी सबसे बड़ी बेटी को दूसरे राज्य के राजकुमार से शादी करने दी। राजकुमार हमेशा उसे चोट पहुंचाता था, इस प्रकार उसे रुलाता था। उसके द्वारा बनाए गए मोती पृथ्वी को दो बार लपेटने के लिए पर्याप्त थे। छोटी बेटी ने एक किसान से शादी की। राजा भ्रमित था, क्योंकि आंसुओं की एक बूंद उन्हें एक शानदार जीवन जीने दे सकती थी, लेकिन वे बदले में गरीब बने रहे। हालाँकि राजा को जल्द ही एहसास हो गया कि किसान अपनी बेटी को आँसू की एक भी बूंद नहीं बहाने देने को तैयार नहीं है। राजा ने राहत के साथ किसान से कहा, तुम एक अच्छे पति हो, दूसरे राजकुमार के विपरीत जो केवल अपनी बेटी के आंसुओं के साथ अधिक मोती पैदा करने की परवाह करता था। आदर्श ने धीरे धीरे क्लासिक कहानी सुनाई। शिनक्सिया ने ज़ोर से सिर हिलाया। वह कहानी पहले भी सुन चुकी थी और सिर्फ़ एक बार नहीं। थोड़ा शर्माते ही उसका दिल धड़क उठा। क्या आदर्श ने सिर्फ़ इशारा किया था कि वे पति पत्नी की तरह हैं? किसान राजा के शब्दों को सुनकर एक पल के लिए चुप हो गया, इससे पहले कि वह फूट पड़े। आदर्श ने देखा कि शिनक्सिया के गालों पर अभी भी आँसू थे, इस प्रकार उसने किसान होने का नाटक किया और कहा, मेरे राजा, मुझे यकीन है कि आप भूल गए हैं। वह नेत्रहीन होने के बाद ही मुझसे प्यार करती है। यह सुनकर शिनक्सिया ने तुरंत माहौल को टूटता हुआ महसूस किया। उसने अपनी छोटी छोटी मुट्ठियाँ भींची और आदर्श के कंधे पर मुक्के मारे। यह गधा फिर से परियों की कहानियों को नष्ट करने की कोशिश कर रहा है। उनमें से ज़्यादातर पहले ही उसके हाथों शिकार हो चुके हैं। क्या वह उन्हें सुखद अंत के साथ समाप्त नहीं कर सकता? हालाँकि जब उसने किसान की नकल करते हुए आदर्श के लहजे को याद किया तो वह खुशी के मारे फूट पड़ी। अंधेरे परियों की कहानियों के साथ उसका ब्रेन वॉश करने के लिए इस झटके का धन्यवाद। किसी तरह वह इतनी खराब पंचलाइन पर हंसती भी। शिनक्सिया, क्या यह आपका भाई है जिसका आपने पहले उल्लेख किया था? हाँ मैं लियू यिलिन हूँ। आपसे मिलकर अच्छा लगा। लियू यिलिन केवल तमाशबीन बनकर कभी संतुष्ट नहीं थे। वह जल्द ही दोनों के पास गया। आदर्श पाखंडी लियू यिलिन की ओर मुड़ा और बोला, क्या तुम नहीं जानते थे कि स्नेह का सार्वजनिक प्रदर्शन करने वाले एक जोड़े को परेशान करना अशिष्टता है? आत्मीयता का खुले में प्रदर्शन लियू यिलिन दंग रह गया। इससे पहले कि उसने हैरान स्वर में पूछा, क्या तुम दो भाई बहन नहीं हो? वह एक ब्रोकन है और मैं एक सिस्कोन हूँ। आपको इससे कोई समस्या है? आदर्श ने कहा। Prince of ice Liu Yilin ने जो अभिव्यक्ति पहन रखी थी, वह अजीब की शुद्ध परिभाषा थी। कठोर मुस्कान के बावजूद उनके दिल में एक नाटकीय एकालाप चल रहा था। ये शिनक्सिया का इतना अजीब भाई क्यों होगा? वह न केवल लड़कियों के साथ असभ्य व्यवहार कर रहा था, बल्कि उसने ब्रोकॉन या सिस्कॉन जैसी बातें भी कही, कितनी नीचता है।
यदि आपके पास कहने के लिए और कुछ नहीं है तो कृपया मेरी दृष्टि से दूर हो जाओ। आपको जहां जाना चाहिए वहां जाएं। आदर्श ने शिनक्सिया की व्हीलचेयर को धक्का दिया और स्कूल के प्रवेश द्वार की ओर बढ़ गया। ऐसा कोई मौका नहीं था कि लियू यिलिन उन्हें ऐसे ही जाने देगा। उसकी प्रवृत्ति उसे चेतावनी दे रही थी कि यह व्यक्ति कितना अविश्वसनीय था। शिनक्सिया पहले से ही एक कमजोर लड़की थी जिसकी चालचलन बाधित थी। यह एक आपदा होगी अगर उसे इस अजीब आदमी ने छीन लिया। इसलिए लियू यिलिन ने मुस्कुराते हुए कहा, चूंकि तुम शिनक्सिया के दोस्त हो, तुम मेरे भी दोस्त हो। मुझे विश्वास है कि आप अभी यहां पहुंचे हैं। कृपया मैं आपके लिए भोजन खरीद दूं। यार, क्या तुम गुस्सा नहीं कर रहे हो? हम अपने प्यार को साझा करने और बच्चों के लिए उपयुक्त कुछ नहीं करने के लिए लोगों के बिना एक जगह खोजने जा रहे हैं। क्या आप कृपया बात करना बंद कर सकते हैं और एक तरफ हट सकते हैं? आदर्श ने बेसब्री से कहा। शब्द सुनते ही शिनक्सिया शर्मा गई। हमारे प्यार को साझा करने और कुछ ऐसा करने का क्या मतलब है जो बच्चों के लिए उपयुक्त नहीं है? वह आवाज कितनी शर्मनाक है। लियू यिलिन का चेहरा तेजी से नीला और सफेद हो गया। यह व्यक्ति वास्तव में शिनक्सिया के प्रति बुरे विचार रख रहा था। वह बहुत दयालु और कोमल थी, वह उसे अस्वीकार करने का साहस भी नहीं कर सकती थी। कोई रास्ता नहीं, भले ही शिनक्सिया उसे अस्वीकार नहीं कर रहा था, मैं कैसे खड़े होकर उसे भेड़िए के मुंह में गिरते हुए देख सकता था। लियू यिलिन निर्णायक रूप से आगे बढ़े और सख्त चेहरे के साथ कहा, दोस्त, तुम इसके साथ बहुत दूर जा रहे हो। मैं पिछले कुछ महीनों से शिनक्सिया की देखभाल कर रहा हूं। मुझे पता है कि वह कितनी कोमल है। मैं आपको उसके व्यक्तित्व का दुरुपयोग नहीं करने दूंगा और उसे आपकी इच्छानुसार परेशान नहीं करूंगा। वह चुप रह सकती है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि मैं लियू यिलिन इसकी अनुमति दूंगा। शिनक्सिया कुछ कहने वाली थी, क्योंकि वह लियू यिलिन से सहमत नहीं थी। वास्तव में शिनक्सिया ने पहले ही लियू यिलिन को सब कुछ स्पष्ट कर दिया था, लेकिन यह आदमी अपनी ही दुनिया में जी रहा था। हालांकि आदर्श ने उसे रोक लिया। उसने तिरछी नजर से लियू यिलिन को देखा, जिसकी उपस्थिति और हरकतें संकेत दे रही थीं कि वह काफी अच्छा व्यवहार करने वाला व्यक्ति था। उसने मुस्कुराते हुए पूछा, क्या आप उसे पसंद करते हैं? आप क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं? लियू यिलिन ने कहा, यदि ऐसा है तो मुझे अभी भी लगता है कि आप यथोचित व्यवहार कर रहे हैं। अन्यथा क्या आप अन्य लोगों के व्यवसाय के बारे में बहुत अधिक देखभाल नहीं कर रहे हैं? आदर्श को श्राप दिया। लियू यिलिन को यह पसंद नहीं था कि कोई उसे गाली दे। उसने शिनक्सिया को देखा और उसकी भौहें तनी। यह ठीक है। वह अपनी भावनाओं को व्यक्त करने के अवसर का उपयोग कर सकता था। अन्यथा वह जिस महिला से प्यार करता था वह इस विकृत भेड़िए द्वारा घसीटी जाएगी, उस शुद्ध भोली महिला को कलंकित करेगी जिसे वह पसंद करता था। तो क्या हुआ अगर यह सच है? लियू यिलिन ने सख्त नजर से कहा। तो क्या हुआ अगर यह सच है?
मैं पहले से ही निराश था जब वे लड़कियाँ उसे उठा रही थीं। यदि आप एक पुरुष हैं तो आपको उनसे बहस करने के बजाय अपना समय बर्बाद करने के बजाय सीधे उन्हें लात मार देनी चाहिए थी। और अब तुम मुझे कह रहे हो कि तुम उसे पसंद करते हो। आदर्श की मुस्कान एक उपहासपूर्ण मुस्कराहट में बदल गई थी। मुझे शिनक्सिया का ख्याल रखा जा रहा था, लियू यिलिन ने उदास चेहरे के साथ खुद को समझाया। मेरे गधे पर विचार करें। सुनो, वह मेरी बहन है और मेरी पत्नी है जिसे मैंने बचपन से पाला है। वह मेरी है, समझे? मक्खी की तरह बेशर्मी से उसे परेशान करना बंद करो। मैं तुम्हारे बारे में बकवास करूँगा ताकि तुम्हारी माँ भी तुम्हें पहचान न पाए, आदर्श ने ठीक से बोला। आदर्श की वर्तमान उपस्थिति एक प्रभावशाली सीईओ के अपेक्षित व्यवहार के बिल्कुल अनुकूल है, जिसके बारे में लड़कियाँ हमेशा कल्पना करती थीं। शिनक्सिया ने लियू यिलिन को बताया था कि उसका दिल पहले से ही भरा हुआ था। हालाँकि जब उसने आदर्श को अपनी पत्नी के रूप में संदर्भित करते हुए सुना, जिसे उसने युवावस्था से पाला था, तो उसे लगा कि वह खुद को खोदकर उसके अंदर छिप जाए। बीच बीच में लोग गुजरते रहे। क्या उसे वास्तव में ज़ोर से कहना पड़ा? मुझे बकवास मारो कि मेरी माँ मुझे पहचान भी नहीं पाएगी, लियू यिलिन की अभिव्यक्ति गहरी हो गई। वह अब अपने विनम्र व्यवहार पर कायम नहीं रह सका। मुझे यकीन है कि आपको जाकर पूछना चाहिए, यह देखने के लिए कि क्या यहाँ झेजियांग संस्थान में कोई मेरा इस तरह अपमान करने की हिम्मत करता है। स्थिति तुरंत दोनों के बीच तनातनी बन गई। उनका औरस टकराया, बर्फ़ तत्व और बिजली तत्व की ऊर्जा जल्द ही पास की हवा में घुल गई। भीड़ को जल्दी ही आभास हो गया कि दोनों एक विवाद शुरू करने वाले थे। वे तुरंत पीछे हट गए और उन्हें ग्लानि के संकेत के साथ देखा। यह बच्चा कहाँ से आया है? क्या वह वास्तव में इतना अंधा है कि बर्फ के राजकुमार को चुनने की कोशिश कर रहा है? लियू यिलिन के सहायकों में से एक ने कहा। खुद ही देख लो, यह काली शर्ट वाला लड़का है। लियू यिलिन ने उन्हें पहले ही लाइन पार नहीं करने की चेतावनी दी थी। हालाँकि उस आदमी ने बिल्कुल भी सम्मान नहीं दिखाया। भले ही मरहम लगाने वाली लड़की शिनक्सिया बिगड़ा हुआ आंदोलन के साथ पैदा हुई थी, फिर भी कुछ लड़के उसमें रुचि रखते हैं। हालाँकि या तो उन्होंने बर्फ के राजकुमार के साथ प्रतिस्पर्धा करने की हिम्मत नहीं की, या उन्हें पर्दे के पीछे एक सबक सिखाया गया था। इस आदमी के पास कठिन समय होने वाला है, एक छात्र ने कहा जो समाचार में अप टू डेट था। विद्यालय? वैसे क्या कोई जानता है कि वह लड़का कौन है? मुझे नहीं लगता कि वह झेजियांग इंस्टीट्यूट से हैं। निश्चित रूप से नहीं, अन्यथा वह लियू यिलिन के खिलाफ जाने से भी क्यों परेशान होता। उसे देखो, अभी भी सोच रहा है कि वह अच्छा है। मुझे यकीन है कि उसे पता भी नहीं चलेगा कि वह बाद में कैसे लड़ाई हार जाता है। लियू यिलिन के साथी की हँसी फूट पड़ी। एक असामान्य हवा ने जगह को भर दिया। गिरी हुई पत्तियाँ हवा में उड़ गईं। भीड़ उत्सुक थी। उन्होंने पूरी जगह को घेर लिया था और दोनों के बीच लड़ाई शुरू होने का इंतजार कर रहे थे। स्कूल ने नियम बनाए थे, लेकिन कितने जादूगर वास्तव में अपने हाथों को नियंत्रित कर पाए। शिनक्सिया, एक तरफ हटो। मैं इस मूर्ख को सबक सिखाऊँगा। मेरा हिम तत्व काफी शक्तिशाली है।
मैं दुर्घटनावश तुम्हें चोट नहीं पहुंचाना चाहता, लियू यिलिन ने विनम्रता से कहा। आदर्श ने जानबूझकर शिनक्सिया को दूर नहीं धकेला। उसकी आँखें बैंगनी काली बिजली की चमक से झिलमिला रही थीं। यह एक संकेत था कि वह अपनी ऊर्जा जमा कर रहा था। मैं आप जैसे लोगों के खिलाफ प्रकाश व्यवस्था का उपयोग करना पसंद करता हूँ, आदर्श शिनक्सिया के पास खड़ा था। लाइटनिंग एलिमेंट स्टार पैटर्न उसके पैरों के नीचे जल्दी से तैयार हो गया था। प्रक्रिया एक मूक फिर भी तेज़ी से समाप्त हो गई थी। धिक्कार है, मेरे खिलाफ लड़ते हुए शिनक्सिया आपके साथ है। तुम्हें पता है कि मैं तुम पर कोई जादू नहीं करूँगा। लियू यिलिन ने कड़ी नज़र से कहा। यह इतना जटिल नहीं है। आदर्श मुस्कुराया। वास्तव में भीड़ के लिए द्वंद्व के लिए उन्हें एक बड़ा स्थान देना अनावश्यक था। दुर्घटना से आहत होने से बचने के लिए शिनक्सिया को उनसे दूर जाने की कोई आवश्यकता नहीं थी। आदर्श अपने जैसे प्रतिद्वंदी को एक ही वार से आसानी से हरा सकता था। कियानजुन, वज्र, यक्ष, आदर्श इंटरमीडिएट स्पेल डालने में अविश्वसनीय रूप से तेज थे। वह पहले से ही अपनी उंगली हवा में इशारा कर रहा था जब वह शब्दों का उच्चारण कर रहा था, यह इतना जटिल नहीं है। एक बड़ी झिलमिलाहट पूरे आकाश में फैल गई। यह कांटा और तेज़ी से नीचे मारा। बिजली गिरने से पास के पेड़ तुरंत काले टुकड़ों में बिखर गए। घने बैंगनी बिजली के बोल्ट स्पष्ट आकाश से कहीं से भी प्रकट हुए, जैसे शैतान का पंजा। बर्फ़ के राजकुमार लियू यिलिन खुद को तैयार भी नहीं कर सके। उसने कभी नहीं सोचा था कि उसका प्रतिद्वंद्वी उसकी गति से दोगुनी गति से एक इंटरमीडिएट जादू करने में सक्षम था। उसने केवल आधा स्टार पैटर्न बनाया था। लियू यिलिन ने यह जानते हुए कि स्थिति उनके पक्ष में नहीं है, जल्दी से अपने मैजिक शील्ड को सक्रिय कर दिया। शील्ड एक विस्तारित फिन की तरह लग रही थी। इसकी सतह तराजू से बनी थी, प्रत्येक एक अद्वितीय रंग को दर्शाता है। बैंगनी काले बिजली के बोल्ट ने शील्ड पर भारी प्रहार किया। हर किसी के आश्चर्य के लिए बिजली के शक्तिशाली बोल्ट से यह तुरंत टुकड़ों में बिखर गया। भले ही उपकरण काफ़ी मज़बूत दिख रहा था, लेकिन बिजली का सामना करने पर यह अविश्वसनीय रूप से नाजुक था। शील्ड के नष्ट होते ही लियू यिलिन को ज़मीन पर पटक दिया गया। उसके शरीर से धुएँ के नीले गुबार उठे। हालाँकि उनके उपकरण उन्हें बिजली से बचाने में कामयाब रहे, लेकिन उनका शरीर प्रभाव से गति का सामना नहीं कर सका। वह अपना चेहरा नीचे करके ज़मीन पर गिर गया। उसकी खून बहने वाली नाक से खून तुरंत उस चेहरे पर फैल गया जिस पर उसे गर्व था। लियू यिलिन कांप गया। जब उसने ज़मीन से उठने की कोशिश की तो ऐसा लगा जैसे उसकी हड्डियाँ टूटने की कगार पर हों। अविश्वसनीय दर्द ने उसे अपने दांत भींचने पर मजबूर कर दिया। इस बीच अचंभित करने वाली भीड़ उनकी आँखें चौड़ी थीं। उन्हें विश्वास नहीं हो रहा था कि उनके स्कूल की प्रसिद्ध प्रतिभा एक ही हमले से हार गई। यह राक्षसी बच्चा कहाँ से आया? बकवास लियू यिलिन ने खुद को लोहे की प्लेट में तोड़ लिया है। वह पागल है, उसने अभी अभी बर्फ़ के प्रसिद्ध राजकुमार को एक जादू से हरा दिया है।
भीड़ की टिप्पणियों और अजीब निगाहों से वाकिफ होने के कारण लियू यिलिन ने अपना आपा खो दिया। हालाँकि जब उसने काली शर्ट में उस आदमी को देखा तो लियू यिलिन ने उसे फिर से कम आंकने की हिम्मत नहीं की। तथ्य यह है कि उसने एक स्पिरिट ग्रेड सोल सीड हासिल कर लिया था और दूसरी स्तरीय स्टॉर्म क्लाउड में महारत हासिल करने में सक्षम था। यह बताने के लिए पर्याप्त था कि वह कोई साधारण जादूगर नहीं था। लियू यिलिन यह स्वीकार किए बिना नहीं रह सका कि उसने गलत लड़ाई चुनी थी, लेकिन वह आसानी से हार नहीं मानेगा। मुझे तुम्हें फिर से देखने मत देना। नहीं तो जब भी मैं तुम्हें देखूँगा, मैं तुम्हारे बारे में बकवास करूँगा, आदर्श ने लियू यिलिन को देखा, जिसे अभी भी ज़मीन से उठने में परेशानी हो रही थी। उनकी अभिव्यक्ति और लहजा दोनों ही अविश्वसनीय रूप से आत्मसंतुष्ट थे। हर बार जब आप मुझे देखते हैं तो मुझे मारो, यह पहली बार था जब लियू यिलिन ने किसी को ऐसा कहते सुना था। तथ्य यह था कि उनके लगातार बने रहने से बहुत कम फ़र्क पड़ेगा। उसकी ताकत स्पष्ट रूप से उसके प्रतिद्वंद्वी के समान स्तर पर नहीं थी। आदर्श ने बेवकूफ़ के साथ और समय बर्बाद नहीं किया। उसने शिनक्सिया की व्हीलचेयर को धक्का दिया और वहाँ से चला गया। भीड़ को पीछे छोड़कर आखिरकार उन्हें कुछ शांति मिली। आदर्श ने शिनक्सिया पर नज़र डाली, जो काफ़ी शांत था, और हंसा, क्या आपको लगता है कि मैं बहुत दूर चला गया हूँ? आपके सहपाठी को इस तरह पीट रहा हूँ। शिनक्सिया ने अपना सिर हिलाया और कहा, वह वास्तव में खुद से बहुत भरा हुआ है। शिनक्सिया को पता नहीं था कि लियू यिलिन के बारे में क्या कहा जाए। उसके आसपास एक सज्जन की तरह व्यवहार करने के बावजूद वह अवचेतन रूप से अपने दिल में गर्व को कम विवरण के साथ प्रदर्शित करेगा। वह उसके करीब जाने को तैयार नहीं थी, लेकिन उसे हमेशा लगता था कि चेन युन की जैसी लड़कियों द्वारा चुने जाने के डर से वह अपना एहसान छिपा रही है। उसने पहले ही उसे बता दिया था कि उसे उसमें कोई दिलचस्पी नहीं है, लेकिन उसने मान लिया कि वह केवल अपने प्राकृतिक दोष के कारण अयोग्य महसूस कर रही थी। ओह तो तुम भी उसे पसंद नहीं करते। मुझे उसे दूसरे जादू से मारना चाहिए था। मुझे उनके जैसे बेवकूफों से नफरत है जो सोचते हैं कि वे सबसे ज़्यादा व्हाइट प्रिंस हैं, आदर्श ने कहा। स्कूल छोड़कर आदर्श ने देखा कि शिनक्सिया ने अभी भी वही पुराने कपड़े पहने हुए हैं, इसलिए उसने उसे खरीदारी करने का फैसला किया। पतझड़ भी आ गया था। इस काव्यात्मक मौसम में एक लड़की कैसे ठीक से कपड़े नहीं पहन सकती थी। इसके अलावा आदर्श ने अलग अलग आउटफिट्स पर कोशिश करते हुए उसके अलग अलग इंप्रेशन देखकर मजा लिया। आदर्श ने महसूस किया कि कई जोड़े स्कूल गेट पर टैक्सी चला रहे थे। आदर्श जल्दी में नहीं था। वह अपनी बारी के लिए धैर्यपूर्वक कतार में खड़ा हो गया। जब उसकी सवारी आई तो आदर्श शिनक्सिया को उसकी ओर धकेलने ही वाला था कि कोई जल्दी से कार के पास गया और अपनी प्रेमिका के साथ उसमें बैठ गया। अरे, मैं पहले ही अपना हाथ हिला चुका हूँ, आदर्श ने अप्रिय स्वर में कहा। भाई, मैंने भी अपना हाथ हिलाया। बहुत अफसोस है कि आपने इसे नहीं देखा, बस अगले वाले का इंतज़ार करें, बेसबॉल टोपी वाले युवक ने कहा। ड्राइवर ने देखा कि आदर्श व्हीलचेयर पर एक लड़की के साथ था और अनजाने में परेशानी से बचना चाहता था। उसने आदर्श से रास्ता निकालने का आग्रह करते हुए हॉर्न बजाया। फिर मिलेंगे भाई। मुझे दोष मत दो क्योंकि तुम्हारी प्रेमिका बिगड़ी हुई है, इसलिए तुम्हें खुद गाड़ी चलानी चाहिए, युवक ने गर्व भरे स्वर में कहा।
यह कुछ समझ में आता है, आदर्श ने सिर हिलाया। टैक्सी बुलाना वास्तव में सुविधाजनक नहीं था। वह यहाँ इंतजार क्यों कर रहा था जब उसके पास पहले से ही परिवहन का एक बढ़िया साधन था। आदर्श ने कुछ देर के लिए आँखें बंद कर लीं। जब वे फिर से उछले तो उनकी पुतलियाँ चंद्रमा की सफ़ेद चमक के साथ झिलमिला उठीं। उसी रंग की निहारिका आदर्श के सामने प्रकट हुई, जिससे उनकी दुनिया को एक और जादुई साम्राज्य से जोड़ने वाला एक आयाम अंतर बन गया। आवू टिल्ड टिल्ड टिल्ड। एक चीख ने एक पल के भीतर एक मज़बूत झोंका उड़ा दिया। इस समय स्कूल के गेट पर काफ़ी भीड़ थी। शोर सुनकर वे तुरंत पलटे। हर किसी को आश्चर्य करने के लिए एक सुंदर नीला भेड़िया खाई से बाहर निकल आया। इसके बाल हवा में ज़ोर से लहराते थे, इसे अवर्णनीय जंगलीपन और शैली प्रदान करते थे। आओ, हमारी सवारी यहाँ है, आदर्श ने शिनक्सिया को उठा लिया और उसे स्विफ्ट स्टार वुल्फ की पीठ पर बिठा दिया। जैसे ही शिनक्सिया ने अपने विचार एकत्र किए, उसने महसूस किया कि वह एक शानदार जानवर की पीठ पर बैठी थी। उसने डर के मारे स्विफ्ट स्टार वुल्फ का फर पकड़ लिया। आदर्श ने व्हीलचेयर को मोड़ा और उसे अपनी पीठ पर लाद लिया। वह शिनक्सिया के पीछे बैठकर स्विफ्ट स्टार वुल्फ की पीठ पर कूद गया। उसने मौके का फ़ायदा उठाते हुए उसे कमर से लगा लिया, जबकि उसकी नाक उसके बालों की सुखद सुगंध का आनंद ले रही थी। स्कूल के गेट पर लगी भीड़ ने हंगामा कर दिया। टैक्सी चलाने वालों के अलावा, यहाँ तक कि अपनी गर्लफ्रेंड को लेने के लिए अपनी शानदार कारों को चलाने वाले भी अतुलनीय थे। इस आदमी ने स्नेह का सार्वजनिक प्रदर्शन करने के उच्चतम स्तर को फिर से परिभाषित किया था। आदर्श से टैक्सी छीनकर गर्व महसूस करने वाला शख्स दंग रह गया। यहाँ तक कि चालक भी गाड़ी भगाने से डर रहा था। शिनक्सिया के कोमल शरीर को पकड़े हुए और शानदार स्विफ्ट स्टार वुल्फ की सवारी करते हुए आदर्श ने इन लोगों को अपनी सबसे अच्छी सवारी दिखाने का फैसला किया था, जिसमें एक गर्जनापूर्ण छलांग शुरू 270 डिग्री का एक ओपन टॉप दृश्य और एक शानदार टू सीटर शामिल था। जानवर के साथ साथ तेज हवा चली। जंगली के विपरीत स्विफ्ट स्टार वुल्फ की सवारी के रूप में विकसित शहर में दौड़ना एक बिल्कुल अलग अनुभव था। ऊँची इमारतें तेज़ी से किनारों पर बह गईं, जानवर आसानी से सड़कों पर दौड़ते वाहनों की चपेट में आ गए। आदर्श ने राहगीरों की भयभीत या ईर्ष्यालु निगाहों की एक झलक भी देखी। ऐसे समय में क्या आदर्श को इस बात की परवाह थी कि उसके पास हांगजो शहर के लिए एक समन बीस्ट परमिट है? वास्तव में प्रत्येक शहर ने स्पष्ट रूप से कहा था कि बुलाए गए जानवरों को अनावश्यक आतंक से बचने के लिए सड़कों पर स्वतंत्र रूप से चलने की अनुमति नहीं थी। कर्तव्य पर जादूगरों पर नियम लागू नहीं हुआ, क्योंकि उन्हें ऐसा करने के लिए विशेष परमिट दिए गए थे। आदर्श परमिट न होने की परवाह नहीं कर सकता था, क्योंकि उसे विश्वास था कि कोई भी उसे रोकने की हिम्मत नहीं करेगा। इसके अलावा, वह मोटरवे का उपयोग कर रहा था, इस प्रकार वह पैदल चलने वालों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। हालाँकि मध्य क्षेत्र में पहुँचने पर आदर्श ने अकड़ने की हिम्मत नहीं की। उसने स्विफ्ट स्टार वुल्फ को वापस ले लिया और शिनक्सिया को उस पर रखने से पहले व्हीलचेयर को खोल दिया। जब वे खरीदारी के लिए गए तो वे अंततः शिनक्सिया को आगे बढ़ा सके। मौसम ठीक था। सूरज बादलों के पीछे छिप गया। कभी कभी एक सुखदायक हवा उनके चेहरों को सहलाती थी। खरीदारी करने जाने के लिए यह निश्चित रूप से सही मौसम था।
आदर्श ने शिनक्सिया के लिए एक गर्म पेय खरीदा। उसने इसे अपने दोनों हाथों से पकड़ा और कभी कभी एक छोटा घूंट लिया। उसकी आँखें आसपास की दुकानों को देख रही थीं, चमकदार वस्तुओं के साथ नाजुक प्रदर्शन खिड़कियाँ और जिन चीजों में उसे काफी दिलचस्पी थी। उसके बिगड़े हुए आंदोलन के कारण उसे शायद ही कभी व्यस्त जिले में खरीदारी करने का मौका मिला, नहीं उसके पास खरीदारी करने का मौका था। एक ऐसा आभूषण पाकर खुशी से झूमने का मौका मिला जो उसे बेहद पसंद था। शिनक्सिया के कई दोस्त थे जो उसके प्रति बेहद दयालु थे। हालाँकि हर कोई इस तरह की जगहों पर उसके साथ घूमने में इतना समय नहीं बिताएगा। वह चलने वाले पैदल यात्रियों, सड़कों पर ऊपरी पुलों और शॉपिंग मॉल में एस्केलेटर के बीच जगह से बाहर लग रही थी। यह आसान था जब शिनक्सिया आदर्श के साथ खरीदारी करने जा रही थी। जब रास्ते में सीढ़ियां होती तो आदर्श उसे उठाकर ले जाता। वह ऐसा करने के लिए तैयार था क्योंकि इसने उसे कई बार उसका फायदा उठाने का मौका दिया। उस लड़के को उपलब्धि का एहसास होगा जब उसने उसे प्यार से शर्माते हुए देखा होगा। एक परिधान चुनने के बाद आदर्श ने शिनक्सिया को ड्रेसिंग रूम में धकेल दिया। इसे स्वयं मेरे द्वारा किया जा सकता है। शिनक्सिया ने आदर्श को बाहर छोड़ दिया और पर्दा खींच दिया। आदर्श ने बेशर्म मुस्कुराहट के साथ कहा, यह ठीक है, मुझे बुरा नहीं लगेगा। पिछले दो सालों से वे दोनों अपने अपने स्कूल में व्यस्त थे। वे अक्सर नहीं मिलते थे। इस प्रकार कुछ समय हो गया था जब उसने आखिरी बार उसके यौवन पर जांच की थी। वह एक भाई के रूप में अपनी भूमिका को पूरा नहीं कर रहा था। बेशर्म आदर्श के विपरीत शिनक्सिया के पास अभी भी सिद्धांत थे जिनका वह पालन करेगी। आदर्श चाहे कितनी भी कोशिश कर ले, उसने ठान लिया था कि वह उसे बदलने में उसकी मदद नहीं करेगी। शिनक्सिया को खड़े होने में कोई समस्या नहीं थी। उसकी सीधी लेकिन पतली टांगें उसकी उम्र की अधिकांश लड़कियों की तुलना में अधिक आकर्षक थीं। वे कला के एक टुकड़े की तरह थे जिसे कोई नुकसान नहीं हुआ था। उसे अपने कपड़े बदलने के लिए कभी किसी की मदद की जरूरत नहीं पड़ी, जिसमें ड्रेस बदलना भी शामिल है। एक तरफ ध्यान दें, आदर्श को निश्चित रूप से एक महिला के लिए वस्त्र चुनने में कोई रुचि नहीं थी। उसने केवल कपड़ों का एक पुराना टुकड़ा देखा और मान लिया कि यह शिनक्सिया के व्यक्तित्व की कल्पना में फिट बैठता है। जैसे उसने तुरंत दावा किया कि वह कीमत पर विचार किए बिना भी इसमें अच्छी लगेगी। यह हान राजवंश के दौरान कपड़ों के डिजाइन के समान एक लंबी बाजू का गाउन था, जिसमें एक रेशम रिबन बेल्ट के रूप में काम करता था। यह शरद ऋतु के लिए उपयुक्त था। विंटेज के एक टुकड़े के बजाय जो ऐसा लगता था कि यह समय के साथ यात्रा कर रहा था, इसमें वर्तमान प्रवृत्ति का भी मिश्रण था। जब शिनक्सिया ने इसे पहना था तो यह बहुत अलग नहीं था। चीनी संस्कृति की एक मजबूत भावना के साथ यह प्राकृतिक, ताजा और आधुनिक महसूस हुआ। शिनक्सिया के नए रूप को देखकर आदर्श ने संतोषपूर्वक अपना कार्ड स्वाइप किया। खरीदारी करने के पूरे अनुभव में निश्चित रूप से बढ़िया भोजन खरीदना शामिल है। आदर्श जल्दी ही एक काफी ऊंचे रेस्तरां में पहुंचे जहां का नजारा शानदार था। वह स्वेच्छा से काम कर सकता था क्योंकि वह अब काफी अमीर था। अधिकांश अमीर लोगों की तरह आदर्श को कांच की खिड़कियों वाले शानदार रेस्तरां में जाना अच्छा लगता था। वह एक के पास एक स्थान का चयन करेगा और आधुनिक शहर के दृश्य का आनंद उठाएगा। वह कोक का एक गिलास मंगवाता था। ओह, शराब और मेज पर एक भव्य सुंदरता के साथ एक सुखद समय बिताया। आह, क्या सुखद जीवन है।
आदर्श पहले एक गुफावासी की तरह रहते थे। उसने एक तनावपूर्ण माहौल का अनुभव किया था जहाँ जंगल में किसी भी क्षण एक गंभीर खतरा उस पर मंडरा सकता था। इस प्रकार वह एक शांत, मधुर जीवन जीने के अवसर को अनमोल समझ रहा था। शिनक्सिया, जो उस क्षण को समान रूप से महसूस कर रही थी, आदर्श की आँखों में घूरते हुए बड़बड़ाई, भाई आदर्श, क्या आप कृपया शहर को फिर से नहीं छोड़ सकते? मेरे बारे में चिंता मत करो, यह इतना खतरनाक नहीं था, आदर्श ने मुस्कुराहट के साथ कहा। निंगशु ने मुझे पहले ही बता दिया है, शिनक्सिया ने अपने होंठ घुमाए। वह जानती थी कि आदर्श उसे दिलासा देने की कोशिश करेगा और उसे चिंता करने से रोकेगा। ओह ओह। आदर्श ने अपना सिर अजीब तरह से रगड़ा। म्यू निंगशुए और शिनक्सिया हमेशा करीब रहे थे। इसलिए यह कहने की ज़रूरत नहीं थी कि म्यू निंगशुए शिनक्सिया को पूरी घटना बताएगी। आदर्श को अचानक एहसास हुआ कि झूठ बोलकर शिनक्सिया को दिलासा देने की कोशिश करना एक बुरी चाल थी। उसे और सावधान रहना था। उन्हें झूठ बोलने से पहले अपनी पहली और दूसरी पत्नियों की सांठगांठ की संभावना पर विचार करना पड़ा। आदर्श को विषय जारी रखने में कोई दिलचस्पी नहीं थी। शिनक्सिया का ध्यान आकर्षित करने की उम्मीद में उसने बाहर के दृश्यों पर नज़र डाली। यह बहुत ऊँची इमारत थी। हालाँकि वे आसपास कुछ ऊँची संरचनाएँ थीं, लेकिन वे उस संपूर्ण दृश्य को अवरुद्ध करने में असमर्थ थे जो रेस्तरां में था। उसकी नज़र तेज़ी से आसपास की इमारतों में से गुजरी, शहर की रंगीन रोशनी को प्रतिबिंबित कर रही थी और दूरी में पश्चिम झील को देखा जो सदियों से अपेक्षाकृत शांत थी। किसी कारण से जब उसने झील की सतह पर प्रतिबिंब को देखा, आदर्श का दिमाग बदसूरत विशालकाय छिपकलियों से भरा हुआ था, शायद इसलिए कि वह हाल ही में बहुत सारे दलदल देख रहा था। थोड़ा सा बाईं ओर एक ऊँची इमारत थी जो एक बैंक की थी। इमारत बहुभुज के आकार की थी और इसका शीर्ष नुकीला था। इसमें चांदी के एलईडी लगे हुए थे और मुख्य रूप से परिष्कृत कांच के साथ बनाया गया था। आदर्श के कोण से वह एक बाहरी तरणताल को एक और दृष्टि से देख सकता था। स्विमिंग पूल स्पष्ट रूप से जनता के लिए खुला नहीं था। वहाँ कुछ ही लड़कियाँ बिकिनी में नज़र आईं। कहीं उसके दाहिनी ओर एक पाँच सितारा अंतर्राष्ट्रीय होटल खड़ा था। यह निश्चित रूप से पास की सबसे ऊँची इमारतों में से एक थी। यह हांगजो में वेस्ट लेक के शानदार दृश्य के कारण प्रसिद्ध था। आदर्श की नज़र से उसे पूरा पाँच सितारा आलीशान होटल नज़र आ रहा था। अजीब बात है, हम अभी अभी वहाँ से गुजरे हैं। वह इमारत क्या है? आखिरकार आदर्श को शिनक्सिया का ध्यान हटाने के लिए एक संभावित विषय मिल गया। उन्होंने गगनचुंबी इमारत और पाँच सितारा होटल के बीच लंबी काली छाया की ओर इशारा किया। शिनक्सिया ने भ्रमित नज़र से अपना सिर घुमा लिया। इसमें कोई प्रकाश नहीं है। क्या यह नया है? आदर्श से पूछा। शिनक्सिया ने अपना सिर हिलाया। मैं हाल ही में इस क्षेत्र से गुजरी, लेकिन मुझे इमारत को देखकर याद नहीं आया। करीब से देखने के बाद शिनक्सिया ने अचानक अजीब व्यवहार किया। वह पीछे मुड़ी और एक अजीब भाव के साथ बोली, आदर्श भाई, मुझे नहीं लगता कि यह एक इमारत की तरह दिखता है।
यह एक इमारत की तरह नहीं दिखता है, आदर्श चौंक गया। आदर्श ने जल्दी से अपने होश से करीब से देखा। अगले सेकंड में वह चौंक गया। आदर्श का चेहरा धीरे धीरे अविश्वास से भर गया, जो जल्द ही परछाई को करीब से देखने पर डर में बदल गया। अंत में वह भय से अभिभूत हो गया। हांगजो के सबसे व्यस्त ज़िले में खड़ी छाया धीरे धीरे घूम गई। यह ऐसा था जैसे यह किसी को देखने के बारे में जागरूक होने के बाद घूम रहा था। यह सचमुच घूम रहा था। काली छाया निश्चित रूप से पहले नहीं थी। यह वर्तमान में चांदी की गगनचुंबी इमारत और शानदार पाँच सितारा होटल के बीच खड़ा था। आदर्श जिस रेस्तरा में था, उसके खिलाफ उसकी पीठ थी और अब वह घूम रहा था। इसका विशाल चेहरा था, भले ही इसका अधिकांश हिस्सा सपाट था। इसकी दो त्रिकोणीय आकार की आँखें चमक रही थीं, जैसे गगनचुंबी इमारत के शीर्ष पर लोगों को रोशन करने वाली स्पॉटलाइट। इसकी झिलमिलाहट बहुत तेज नहीं थी, लेकिन यह भयानक रूप से भयानक थी, जैसे कि यह किसी के दिल में गहराई तक जा सकती है। इसके सिर और गर्दन की चौड़ाई लगभग समान थी। गर्दन थोड़ी फूली हुई थी, जैसे उसने एक विशाल कवर पहना हो। यह रंग में पूरी तरह से काला था, लेकिन पड़ोसी टावर की रोशनी के तहत इसकी त्वचा पर तराजू मुश्किल से देख सकते थे। बाकी आदर्श की आगे देखने की हिम्मत नहीं हुई। यह ठीक उसी को घूर रहा था। तथ्य की बात के रूप में इसकी व्यापक दृष्टि के कारण खिड़की में लोगों के बजाय इमारत को घूरना अधिक समझ में आता है। हालाँकि आदर्श को किसी तरह यह एहसास हो गया था कि वह ठीक उसी को देख रहा है। घूरने से उसे बेहद छोटा और क्षुद्र महसूस हुआ। यह एक सम्राट की तरह विकसित शहर के व्यस्ततम ज़िले में खड़ा था। सड़कों पर अनगिनत लोग और आसपास की ऊँची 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 इमारतों के बावजूद वह वहीं खड़ा था। ऐसा लग रहा था कि वह कुछ पल पहले दिखाई देने के बजाय हज़ारों साल से वहाँ है। हवा में एक हेलीकॉप्टर ने काली छाया की परिक्रमा की और उस पर अपनी रोशनी डाली। अंधेरे में आदर्श को आखिरकार अपना रूप स्पष्ट नज़र आ गया। सांप वह सांप था। उसका शरीर मूर्ति की तरह सीधा था। यदि यह अपना सिर नहीं घुमाता तो अधिकांश लोग इसे एक नई निर्मित गगनचुंबी इमारत मान लेते। यह अत्यंत विशाल था। आदर्श को भरोसा था कि उसके जैसा जानवर सिर्फ़ घूमने भर से शहर में भारी तबाही ला सकता है। हालाँकि यह नहीं चला। इसने अपना सिर घुमाने के बाद अपनी मुद्रा बनाए रखी। एकमात्र सुराग जिसने यह साबित किया कि वह मूर्ति नहीं थी, उसके मुँह से जीभ बाहर निकल रही थी। आकाश क्या? वह क्या है? रेस्तरा में किसी ने आखिरकार आश्चर्यजनक दृश्य देखा और चिल्लाने लगा। सांप, यह सांप है। एक सांप, यह वास्तव में एक सांप है। मदद करना। रोमांटिक माहौल से भरे रेस्टोरेंट में कुछ देर पहले ही कोलाहल मच गया। सभी की आँखें अत्यधिक आतंक से भरी हुई थीं, फिर भी वे अपने आप को इतना नीचा महसूस करते थे कि गगनचुंबी सांप उन पर एक नज़र नहीं डाल सकता था। रेस्टोरेंट चीखों और चीखों से भर गया। यहाँ तक कि आदर्श जैसे जादूगर भी अपने रोंगटे खड़े महसूस कर सकते थे, उन आम लोगों की तो बात ही छोड़ दें जिन्होंने पहले कभी राक्षसी जानवर नहीं देखा था। रेजरटेल ड्रेक ने भी आदर्श को इतना बड़ा रूह कांपने वाला खौफ नहीं दिया था। क्या कोई उसे बता सकता था कि वह क्या देख रहा था? वह इस समय हांगजो में थे। आधुनिक शहर मानव सभ्यता द्वारा हज़ारों वर्षों में बनाया गया था। गगनचुंबी सांप अब इसके केंद्र में कहीं से भी क्यों निकलेगा?
झिनक्सिया, मेरे पीछे, आदर्श ने अपनी ही जीभ काट ली। केवल यही उसे उस डर पर काबू पाने में मदद करेगा जो उसके दिल को भर रहा था। पारदर्शी खिड़की के पीछे खड़े होकर आदर्श बाकी भीड़ की तरह अपनी जान बचाने के लिए नहीं भागा। वह स्पष्ट रूप से जानता था कि मनुष्य की गति के साथ गगनचुंबी सांप का सामना करते हुए अपनी मृत्यु की प्रतीक्षा में खड़े होने से कुछ अलग नहीं होगा। जैसा कि आदर्श ने महसूस किया कि गगनचुंबी सांप धीरे धीरे अपनी दिशा में उसके सिर पर पहुँच रहा है, आदर्श ने अवचेतन रूप से शिनक्सिया को खींच लिया, जिसका दिमाग खाली हो गया था, उसके पीछे। गगनचुंबी सांप अपने शरीर को बढ़ा रहा था। उसका चेहरा धीरे धीरे आगे की ओर झुक गया जैसे उसने कुछ दिलचस्प देखा हो। यह धीरे धीरे रेस्तरां की खिड़की के पास पहुँचा। इसकी लालटेन के आकार की आँखें इमारत की सत्तरवीं मंजिल पर स्थित रेस्तरां के समानांतर थीं। मनुष्य की एक जोड़ी आँखें असीम आतंक से भरी होने के बावजूद उनमें जीने का दृढ़ निश्चय रखती थीं। क्रोध या खुशी के किसी भी संकेत के बिना सांप की आँखों की एक जोड़ी। यह बताना असंभव था कि यह क्या करने की योजना बना रहा था। हो सकता है कि यह बेतरतीब ढंग से एक जगह पर अपनी टकटकी लगा रहा हो और किसी तरह यह जोड़ी बस अपनी दृष्टि के भीतर हो गई। यह स्काई स्क्रैपिंग स्नेक की एक नासमझ हरकत हो सकती है, लेकिन इसने एक ऐसा खतरा पैदा कर दिया, जो उस आदमी को था जो अपने पीछे चल रही महिला की रक्षा करने की कोशिश कर रहा था, उसने पहले कभी महसूस नहीं किया था। काले बादलों ने शहर की चमकदार रोशनी को प्रतिबिंबित किया। बादलों की निकटतम परत प्रतीकात्मक गगनचुंबी इमारतें थीं जो ऊँचे पेड़ों की तरह खड़ी थीं। वे मानव जाति के आधुनिक और समृद्ध का प्रतीक थे, लेकिन आज रात वे बादलों के सबसे करीब नहीं थे। वह एक पौराणिक सांप था जो अपने शरीर को सीधा कर रहा था। आश्चर्यजनक दृश्य मानव सभ्यता के लिए एक जोरदार तमाचा था। विशाल जानवर के सामने अपमान और क्षुद्रता ने मानवता की समझ को पूरी तरह से खत्म कर दिया था, जिसने महसूस किया कि वे केवल कुएँ के तल पर रहने वाले मेंढक थे। यह हिल नहीं रहा था, न ही यह कुछ नष्ट कर रहा था, लेकिन यह पहले से ही उस स्थान के लिए एक बड़ी आपदा थी। बड़ी ऊंचाई से घने काले बिंदुओं की तरह दिखने वाली भीड़ सभी दिशाओं में दौड़ पड़ी। सभी चौराहों पर वाहनों ने जाम लगा दिया था। कई लोग अपनी कारों से निकलकर पैदल ही भाग रहे थे। एक दुःस्वप्न अभी अभी आया था, बिना किसी संकेत या मनुष्यों के खुद को तैयार करने का कोई मौका नहीं। कुछ मिनट बाद कुछ लोग अपनी पीठ पर पंखों के साथ दिखाई दिए। जादूगर जो उड़ने में सक्षम थे, मनुष्यों के बीच अत्यधिक सम्मानित थे, क्योंकि वे अत्यधिक शक्तिशाली थे। हालाँकि वे स्काई स्क्रैपिंग सांप के चारों ओर चक्कर लगाने वाली मक्खियों और मच्छरों की तरह थे, किसी भी करीब जाने की हिम्मत नहीं कर रहे थे। अच्छी खबर यह थी कि विशाल सांप ने अपनी निगाहें हटा ली थीं, जैसे कि किसी और चीज़ ने उसका ध्यान खींचा हो। जैसे ही उसकी गर्दन का विस्तार होने लगा, वह बगल में झुक गया। वह बादल के समान विशाल था। इसकी आँखों को एक फोकस मिला। वे एक सफ़ेद शर्ट वाले आदमी पर टिक गए, जिसके लंबे बाल दक्षिण की ओर उड़ रहे थे। उस आदमी के बाल महिलाओं की तरह लंबे थे, बिल्कुल सीधे लंबे बाल। वह आदमी पास की गगनचुंबी इमारत के नुकीले सिरे पर जा गिरा। उसके नीचे स्विमिंग पूल था, जहाँ अमीर पृष्ठभूमि की लड़कियाँ पहले ही बेहोश हो चुकी थीं, जिसके परिणामस्वरूप एक अंतरंग दृश्य दिखाई दे रहा था। लंबे बालों वाले आदमी ने अपना सिर उठाया और विशाल सांप की आँखों में देखा। आसपास के हज़ारों लोगों के बीच उनकी आँखें चील की तरह तेज केवल एक ही थीं जो भय से भरी नहीं थीं।
भले ही आप पर मुहर कुछ भी नहीं थी, यह आपको सड़कों पर इस तरह के दृश्य को छेड़ने का अधिकार नहीं देता है, वह आदमी चिल्लाया, जैसे वह गगनचुंबी सांप से बात कर रहा हो। गगनचुंबी सांप ने आदमी को पूरी तरह से नजरअंदाज कर दिया। उसने धीरे से अपना सिर उठाया, निकटतम काले बादलों को घूरते हुए और फुफकारता हुआ। अचानक गगनचुंबी इमारत बनाने वाले सांप के शरीर पर एक धुंध छा गई। शुरुआत में धुंध फीकी थी, केवल सांप के आश्चर्यजनक आकार को आंशिक रूप से ढका हुआ था। यह जल्दी से काले बादलों की तरह घना हो गया, गगनचुंबी सांप को पूरी तरह से अपने भीतर छिपा लिया। धुंध और घनी हो गई और जल्द ही पूरे गगनचुंबी सांप को ढक लिया। इसने धीरे धीरे ज़मीन को बादलों से जोड़ते हुए एक सांप का आकार बना लिया। यह लंबे समय के बाद विलुप्त होने का कोई संकेत नहीं दिखा। जैसे ही वेस्ट लेक से हवा चली, सांप के आकार की धुंध आखिरकार गायब होने लगी धीरे धीरे दूर जा रही थी। इस प्रक्रिया के दौरान लोग गगनचुंबी सांप की आश्चर्यजनक आकृति नहीं देख सकते थे। वास्तव में जानवर तब तक जा चुका था जब तक धुंध उसके शरीर के चारों ओर लिपटी हुई थी। हालाँकि लोगों ने अभी भी यह मान लिया था कि यह अभी भी वहाँ था, क्योंकि इसमें से थोड़ी सी भी हलचल सड़कों पर बुलडोजर चलाने के लिए पर्याप्त थी। हर किसी के आश्चर्य के लिए वह जैसे पतली हवा में गायब हो गया था। उसने एक भी इमारत को नष्ट नहीं किया, न ही उसने एक भी रोना नहीं बोला। चांदी की गगनचुंबी इमारत और पाँच सितारा होटल के बीच गायब धुंध के अलावा कुछ भी नहीं बचा था। ओह, यह सच नहीं था। इसने पूरे हांगजो को ढकने के लिए भय की धुंध छोड़ दी। रेस्टोरेंट के अंदर आदर्श की काली शर्ट पहले से ही पसीने से लथपथ थी। यह पुष्टि करने के बाद कि विशाल सांप चला गया था, आदर्श अपने अंगों को कमज़ोर होते महसूस कर सकता था। सच कहूँ तो वह विश्वास करेगा कि वह एक दुःस्वप्न देख रहा है, क्योंकि ऐसा अविश्वसनीय दृश्य केवल सपनों में ही हो सकता है। एकमात्र समस्या यह थी कि वह अकेला ही उस डर की व्याख्या करने के लिए पर्याप्त नहीं था जो इतना वास्तविक लगा, जिसके परिणामस्वरूप वह ठंडे पसीने से भीग गया था। भाई, आदर्श शिनक्सिया ने अपनी आँखें खोली और केवल आदर्श की पीठ देख सकी। भीगी कमीज उसकी पीठ से चिपकी हुई थी। आदर्श अभी भी खड़ा था। जैसे ही उसने और अधिक साँसें लीं, उसका शरीर अवचेतन रूप से ज़बरदस्त रूप से कांपने लगा। शिनक्सिया की पुकार सुनकर आदर्श ने अपने विचारों को शांत करने की पूरी कोशिश की और मुस्कुराने पर मजबूर कर दिया। सब कुछ, अब सब कुछ ठीक है। क्या यह गायब हो गया? शिनक्सिया ने भयभीत स्वर में पूछा। मुझे भी ऐसा ही लगता है। क्या आप जानते हैं कि यह क्या था? उसने कमज़ोर स्वर में पूछा। आदर्श ने सिर हिलाया। उसने धीरे से अपना फोन निकाला और इंटरनेट ब्राउज किया। जैसा उसने सोचा था, खबर जल्द ही व्यापक रूप से फैल गई। हांगजो शहर में स्काई स्क्रैपिंग स्नेक का विषय हर सामाजिक मंच पर छा गया। आदर्श ने कहा, सरकार हमें एक स्पष्टीकरण देगी। किसी भी तरह से चलो, पहले इस जगह को छोड़ दें।
मम्मा, शिनक्सिया ने सिर हिलाया। वह जिला जो कुछ क्षण पहले अपेक्षाकृत शांत था, हॉर्न, चीख और चीख पुकार से पूरी तरह अस्तव्यस्त हो गया था। लोग अब भी इधर उधर भाग रहे थे। किसी को नहीं पता था कि सांप दोबारा दिखाई देने वाला है या नहीं। हर कोई दुःस्वप्न की भूमि छोड़ने की पूरी कोशिश कर रहा था। आदर्श कानूनों की कम परवाह नहीं कर सकता था। उन्होंने स्विफ्ट स्टार वुल्फ को बुलाया और जल्दी से क्षेत्र छोड़ दिया। वह एक शब्द भी नहीं कहना चाहते थे और न ही वह इंटरनेट पर हो रही चर्चाओं की परवाह करने के मूड में थे। वह पूरी तरह से शिनक्सिया को कहीं सुरक्षित लाना चाहता था। आदर्श को पता नहीं था कि इसके बाद क्या होगा। डर के मारे वह अपनी जिज्ञासा पूरी तरह खो बैठा। वह केवल यही चाहता था कि वह वस्तु उसके सामने फिर कभी प्रकट न हो। हांगजो के लोग डरो मत। यह केवल एक जानवर की छाया है जिसका आविष्कार हाल ही में किया गया है। सांप बिल्कुल भी असली नहीं है। यह केवल एक भ्रम है, यही कारण है कि यह बिना किसी संकेत के प्रकट और गायब होने में सक्षम था। यदि यह एक सच्चा दानव जानवर होता तो इसका आकार ही शहर में पूर्ण विनाश लाता। एक घंटे से भी कम समय में आधिकारिक पार्टी ने चौंकाने वाली घटना पर टिप्पणी की थी। तो यह केवल एक भ्रम था, उन्होंने कहा कि यह धुंध से बना है, लेकिन यह बहुत वास्तविक लग रहा था। हाँ, आंखें स्पॉटलाइट के जोड़े की तरह थीं। मैं दस सड़कों से अधिक दूर था, लेकिन ऐसा लगा कि वह चीज ठीक मेरे सामने थी। कोई रास्ता नहीं है कि एक भ्रम है। वे कुछ छिपा रहे हैं। जब यह हुआ तो मैं होटल में ही था। मैं अपने कोण से उसका सिर स्पष्ट रूप से देख सकता था। यह निश्चित रूप से किसी जादू से बना भ्रम नहीं है। एक दिन के अंदर इस हैरान कर देने वाली खबर पर पूरे देश के लोगों की नजरें टिकी थीं। घटना के समय मौजूद कई लोगों ने सरकार पर कुछ छिपाने का आरोप लगाया। हालांकि हर दूसरी महाकाव्य घटना की तरह इसे धीरे धीरे भुला दिया जाएगा जब इसके बाद कोई खबर नहीं आएगी, क्योंकि देश भर में हो रही अन्य घटनाओं ने लोगों का ध्यान खींचा था। दूसरे दिन लोग अभी भी सबूतों को इंटरनेट पर सूचीबद्ध कर रहे थे, आधिकारिक पक्ष से स्पष्टीकरण देने की मांग कर रहे थे। तीसरे दिन ज्यादातर लोगों का झुकाव सरकारी बयान पर विश्वास करने की ओर रहा। कोई फर्क नहीं पड़ता कि गगनचुंबी सांप कितना असली दिखता है, कोई भी यह नहीं बता सकता कि यह कैसे प्रकट हुआ और बादल के टुकड़े की तरह गायब हो गया। दानव जानवर स्वभाव से जंगली थे। यदि ऐसा विशाल जानवर वास्तव में प्रकट होता तो पूरा जिला खंडहर हो जाता। एक हफ्ते बाद कम लोग इस विषय पर चर्चा कर रहे थे। जनता ने अपना ध्यान दानव जानवर की नई प्रजाति की ओर स्थानांतरित कर दिया था जो तट के किनारे दिखाई दी थी। आदर्श सप्ताह के दौरान हांगजो में रुके थे। उसके दिल से डर की धुंध छटने में पूरा एक हफ्ता लग गया। भ्रम, छाया तत्व से निर्मित किसी प्रकार का निर्माण। एक जादूगर के रूप में जिसने काफी समय जंगल में जीवित रहने में बिताया था, आदर्श एक आदमी के रूप में उसके पास जो कुछ भी था उसके साथ गारंटी दे सकता था कि यह निश्चित रूप से सिर्फ एक भ्रम नहीं था। स्काई स्क्रेपिंग स्नेक असली था और आदर्श को एक मजबूत एहसास था कि यह फिर से खुद को दिखाएगा। आदर्श ने अपना ज्यादातर समय उस अपार्टमेंट में बिताया जो उन्होंने किराए पर लिया था। वह अपनी खेती पर भी ध्यान नहीं दे पाता था। हर बार जब वह अपनी आंखें बंद करता तो उसका मन सांप के विशाल चेहरे और उसकी घातक ठंडी आंखों से भर जाता। यह वास्तव में क्या था?
इस दुनिया की कोई भी सरकार राक्षसी जानवर के बारे में जानकारी छिपाने की कोशिश नहीं करेगी। अधिकारी यह दावा क्यों करेंगे कि यह उनके बयान में भ्रम था? व्यस्ततम सड़कों के बीच इतना विशालकाय सांप कैसे दिखाई दिया और बिना किसी विनाश के गायब हो गया? जानवर किस श्रेणी का होगा? यह निश्चित रूप से कमांडर स्तर का नहीं था। आदर्श ने सेनापति स्तर के बहुत सारे राक्षस जानवरों को देखा था और फिर भी वह पहले कभी किसी से इतना भयभीत नहीं हुआ था। आदर्श सांप के साथ कुछ नहीं करना चाहता था। हालाँकि इसे देखने के बाद उन्होंने महसूस किया कि वह अपनी खेती पर ध्यान केंद्रित नहीं कर सकते। अगर उसके मन में संदेह और भय बना रहता है तो वह असहज महसूस करता है। मुझे लगता है कि कोई है जो मैं पूछ सकता हूँ कि क्या मैं इसके बारे में और जानना चाहता हूँ। आदर्श ने अपना मन बना लिया। वह कम से कम यह जानना चाहता था कि यह क्या था, और यह पता चला कि इसने उसके साथ क्या किया था, ताकि जब भी वह अपनी आँखें बंद करे तो उसका मन भय से अभिभूत हो जाए। मिस टांग्यो, क्या तुम आज़ाद हो? मैं हांगजो में हूँ, आदर्श ने कहा। सेना में आराम करने के बजाय आप वहाँ क्या कर रहे हैं? तेंजुए ने उसे डांटा। मैं अच्छी तरह से आराम कर रहा हूँ। दरअसल मैं एक हफ़्ते पहले से हांगजो में हूँ, आदर्श ने कहा। तंग्यू एक पल के लिए रुका, गंभीर स्वर में पूछने से पहले, क्या तुमने इसे देखा? हाँ। मेरी जगह पर आओ। मुझे अब वेस्ट लेक क्षेत्र के करीब जाने में काफ़ी डर लग रहा है। हाँ। टिल्डा तांग्यू ने उपहास के संकेत के साथ पूछने से पहले एक सुखद खीस निकाली, यहाँ तक कि एक आदमी जितना निडर आप एक बार के लिए डर लगता है। आदर्श तंग्यू के अपार्टमेंट में आराम करने के बारे में सोच रहा था जब परिपक्व भव्य शिक्षक ढीले सूती निटवेयर में उसके पास आया। ऊँची एड़ी की एक जोड़ी के ऊपर उसके लंबे पैर बिल्कुल आश्चर्यजनक थे। टीएसके टीएसके, उसकी कामुकता और आकर्षण निश्चित रूप से कुछ ऐसी थी जिससे कई युवा लड़कियों को जलन होती थी, और फिर भी कुछ ऐसा था जिसे वे मेकअप के साथ नकल नहीं कर सकती थीं। आपको किसकी तलाश है? आकर्षक शिक्षिका ने आदर्श की ओर आँखें मूंद ली। वह अभी तक किसी ऐसे लड़के से नहीं मिली थी जो आदर्श से ज़्यादा असभ्य हो। ऐसा लगा जैसे वह अपनी आँखें उसके शरीर पर चिपकाना चाहता है। क्या वह जानता था कि एक पीपर क्या था? क्या उसका कोई चेहरा था? आदर्श ने कहा, मिस टांग्यू, मेरा मानना है कि अगर मिडिल स्कूलों में आपके जैसे अधिक शिक्षक होते तो माता पिता को कभी चिंता करने की ज़रूरत नहीं होती कि उनके बच्चे किसी तरह अपने विकास के दौरान अस्थिर हो जाएँगे। तेंजुए अपने गालों को जलता हुआ महसूस कर सकती थी। आगे बढ़ने से पहले उसने एक गाली दी। वह इस छोटे से झटके से अपना समय बर्बाद करने के मूड में नहीं थी। आदर्श ने जल्दी से पीछे पीछा किया और पूछा, हम कहाँ जा रहे हैं? कहीं भी नहीं। तेंजुए एक महान बिल्ली की तरह फैला हुआ है, जो अभी अभी झपकी से जागा है। आदर्श ने तांग्यू ज़िले की ओर एक नज़र डाली। उसे पकड़ने से पहले उसने एक गहरी सांस ली। जब तांग्यू ने देखा कि आदर्श उससे आधा कदम धीमा है तो वह हंसे बिना न रह सकी, क्या यह वास्तव में इतना डरावना था? आदर्श ने सिर हिलाया। उनका मानना था कि उनके राक्षसी रूप में भी गगनचुंबी सांप अभी भी उन्हें तुरंत मार डालेगा। मुझे तुम्हें एक कहानी सुनानी है, तांग्यू ने अपनी गति कम की और आदर्श के साथ साथ चलने लगी। क्या यह सांप के साथ कुछ करना है? आदर्श से पूछा। यह मेरे साथ कुछ करना है।
तेंजुए ने एक आकर्षक मुस्कान पहनी थी। मम, क्या हमें वंस अपॉन ए टाइम से शुरुआत करनी चाहिए? बिल्कुल, टंग्यू ने आदर्श को देखा। आदर्श ने आज्ञाकारी ढंग से अपना मुँह बंद कर लिया, अब माहौल को बिगाड़ने की कोशिश नहीं कर रहा है। टंग्यू धीमी गति से चल रहा था। उसकी हाई हील्स धीमी लय में ज़मीन पर थपकी दे रही थी, जो कानों को काफ़ी सुखद लग रही थी। उसके बालों से मनभावन सुगंध, उसके पसंदीदा इत्र के साथ मिश्रित, जब भी कोई हवा उनके पास से गुजरती थी। यह काफ़ी आकर्षक था, किसी भी पुरुष को उसके परिपक्व, आकर्षक शरीर में गोता लगाने और इसे सूंघने का आग्रह देता था। आदर्श हांगझो से काफ़ी प्यार करता था, क्योंकि उसके साथ हमेशा यहाँ खूबसूरत महिलाएँ होंगी। कम से कम एक हफ़्ते पहले उसने यही सोचा था। मेरा गृहनगर छोटी झीलों से घिरा एक छोटा सा गाँव है। गाँव वास्तव में झीलों द्वारा बिखरा हुआ है। यदि खंडों को आपस में जोड़ दिया जाता तो यह एक कस्बे के आकार का हो जाता। टैंग्यू की आँखें उदासीन दृष्टि से झिलमिला उठीं। ऐसा लगता था जैसे वह वास्तव में झीलों से घिरे एक गाँव में रहती थी। आदर्श ने कहा, मेरा गाँव पहाड़ों से घिरा हुआ था। अरे, मुझे बीच में रोकना बंद करो, टंग्यू ने आदर्श को देखा। आदर्श ने कंधे उचकाए और अपना मुँह बंद कर लिया। इसके अलावा, हमारा गाँव भी सुरक्षित क्षेत्र के बाहर स्थित है। गाँव में ज़्यादातर लोग जादूगर हैं। यहाँ तक कि वे लड़कियाँ भी, जो ऐसा लगता था कि वे हवा के एक झोंके को भी बर्दाश्त नहीं कर सकती, वे यहाँ एक उत्कृष्ट शिकारी होंगी। Thank you एक पल के लिए रुकी और जानबूझकर आदर्श को मुस्कुराहट के साथ देखा। तुमने मुझसे क्यों नहीं पूछा? अर्र, आदर्श अवाक था। क्या आप वही नहीं हैं जिसने मुझे आपको बाधित करने के बारे में चेतावनी दी थी? वह जल्दी से नाटक में शामिल हो गया और पूछा तो वह क्यों था? जैसे ही उसने सवाल पूछा, उसे अचानक एहसास हुआ कि गाँव अजीब लगता है। पूरे गाँव का शक्तिशाली जादूगर होना अभी भी उचित था, क्योंकि वे कुछ ऐसे स्थान थे जहाँ अधिक प्रतिभाशाली लोग थे। हालाँकि चूँकि गाँव सुरक्षित क्षेत्र में स्थित नहीं था, इसका मतलब यह भी था कि यह दानव जानवरों के क्षेत्र में था। यहाँ तक कि यदि कोई शहर सुरक्षित क्षेत्र के बाहर स्थित होता तो वह काफ़ी तेज़ी से राक्षस जानवरों से भर जाता, बकाया रक्षा के बिना एक छोटे से गाँव की तो बात ही छोड़ दें। ऐसा इसलिए है क्योंकि हमारा गाँव एक देवता के संरक्षण में है, तांग्यू मुस्कुराया। उसकी आँखें अर्धचंद्र की तरह थीं। एक भगवान के संरक्षण में आदर्श असमंजस में था। यह सही है, हम राक्षस जानवरों द्वारा घुसपैठ किए जाने के बारे में चिंतित नहीं हैं। भगवान की उपस्थिति के कारण आपको गाँव के 10 किलोमीटर के दायरे में एक भी राक्षस जानवर नहीं मिलेगा, तांग्यू ने कहा। क्या वास्तव में कोई देवता ऐसा कर सकता है? मैंने सोचा कि वे केवल किसी की आत्मा को आराम दे सकते हैं, आदर्श ने कहा। वह भगवान नहीं जिसकी हम पूजा करते हैं। आदर्श ने मज़ाक में कहा तो मुझे बताओ कि तुम किस भगवान की पूजा करते हो? शायद मुझे जल्द ही उनसे मिलने जाना चाहिए, ताकि वह मेरे गृहनगर की भी देखभाल कर सकें।
आप पहले ही मिल चुके हैं, तांग्यू ने आदर्श को देखकर आंख मारी। आदर्श अवाक रह गया। वह कब से अपने भगवान के दर्शन करने लगा। हालांकि किसी कारण से आदर्श का मन तुरंत गगनचुंबी सांप के चेहरे से भर गया। उसे उसकी गहरी आंखें याद आ गईं। यदि वह इसका वर्णन करता तो वह जानवर वहां एक देवता की तरह खड़ा होता। आदर्श सहम गया। उसने मुस्कराते हुए तांग्यू को अविश्वास से देखा। वह अवचेतन रूप से एक कठोर अभिव्यक्ति के साथ कुछ कदम पीछे हट गया, न जाने क्या क्या कहने लगा। तांग्यू मुस्कुराते हुए आदर्श को घूरता रहा। आदर्श हमेशा आध्यात्मिक बातों के प्रति उदासीन रहता था। सच कहूं तो जब धर्म जैसी चीजों की बात आती है तो वह सरल दिमाग के थे। वह एक भावुक व्यक्ति से बहुत दूर थे। तेंजुए ने सोचा कि ऐसा कुछ भी नहीं है जिससे वह डरे। यहां तक कि अगर कोई ऐसी चीज थी जो उसे डराती थी, तब भी वह अपने विशिष्ट काले हास्य के साथ उस पर काबू पाने की कोशिश करता था। हालांकि गगनचुंबी सांप किसी तरह आदर्श की नसों में घुस गया था, इस प्रकार टैंग्यू उसे और छेड़ने की इच्छा के बिना नहीं रह सका। मिस मिस टैंग्यू, कृपया मेरे साथ इस तरह से मजाक न करें, आदर्श को ये शब्द बोलने में काफी वक्त लगा। मैं मजाक नहीं कर रहा हूं, टंग्यू अभी भी वही मुस्कान लिए हुए था। तुम्हारा गा क्या सब सर्प व्यक्ति हैं? आदर्श से पूछा। तेंजुए ने अपनी आंखें घुमाई और कहा, कृपया, हम सब इंसान हैं। मनुष्य, लेकिन तुम एक सांप को भगवान के रूप में पूज रहे हो, आदर्श इसे समझने में असफल रहा। क्या आपने इतिहास भी पढ़ा है? तंग्यू अवाक था कि आदर्श अपनी पढ़ाई में कितना आलसी था। वास्तव में नहीं, कृपया मुझे बताएं, आदर्श दुनिया की अपनी अवधारणा को चरमराते हुए महसूस कर सकता था। स्कूल में इतिहास की कक्षाओं को इसका उल्लेख करना चाहिए था, लेकिन ज्यादा नहीं। यह हमारे गांव का एक रहस्य भी है और हम आमतौर पर इसके बारे में बाहरी लोगों को तब तक नहीं बताते हैं जब तक कि तांग्यू रुक गया। जब तक मैं दामाद नहीं बन जाता, आदर्श को टोका। हम जो तुम्हारे जैसा मैल चाहता है, तांग्यू को बोला। मैंने तुमसे नहीं कहा। मुझे लगता है कि आपके गांव में अभी भी दूसरी लड़कियां हैं, बातूनी आदर्श ने जवाब दिया। मेरे साथ आओ, मैं तुम्हें कहीं ले जाऊंगा, तंग्यू को आदेश दिया। कोई मौका नहीं। तुम्हारा जैसा अजीब गांव निश्चित रूप से कुछ पागल कर देगा, जैसे जीवित बलिदान चढ़ाना। मुझे आपके रहस्य में कोई दिलचस्पी नहीं है और मैं नहीं जा रहा हूं। आदर्श ने जोर से सिर हिलाया। मुझे लगता है कि आप बहुत सारी फिल्में देख रहे हैं। तेंजुए को एक ही समय में रोने और हंसने का मन हुआ। आखिरकार आदर्श ने समझौता कर लिया। तांग्यू ने आदर्श को बताया था कि क्यों उसके दिल में लगातार डर बना रहता है, क्यों वह गगनचुंबी सांप का चेहरा देखता रहता है जब वह अपनी आंखें बंद करता है, उसे अपने ऊपर फुफकारता हुआ देखता है। ऐसा इसलिए था क्योंकि गगनचुंबी सांप ने अपना शिकार चुन लिया था। समय आने पर वह पहले की तरह कहीं से प्रकट होकर उसे जीवित ही अपने पेट में निगल जाती। ओह, अगर आप जागरूक नहीं हैं तो सांप अपने शिकार को जिंदा खाना पसंद करते हैं।
निगलने के बाद आप तुरंत नहीं मरेंगे। इसके बजाय तुम धीरे धीरे पच जाओगे। तांग्यू ने विवरण को और स्पष्ट किया, जिससे आदर्श डर से कांपने लगा। दीदी, कृपया और न कहें। मैंने पहले ही तुम्हारे साथ जाने का वादा किया है। आदर्श ने लंबा चेहरा धारण किया। आदर्श टांग्यू के पीछे वेस्ट लेक तक गया। जैसे ही वे पहुँचे, वे तुरंत एक नाव पर चढ़े और उसे झील के मध्य तक ले गए। पानी साफ़ और शांत था। छोटी नाव के आसपास के प्रतिबिंब से सफ़ेद बादल देखे जा सकते थे। आमतौर पर आदर्श एक छोटी सी नाव पर टांग्यू के साथ अकेले रहकर अश्लील कल्पनाएँ करना शुरू कर देता था। वह कल्पना करेगा कि एक अलग नाव पर होने के कारण वह उसके साथ किस तरह की बुरी चीज़ें कर सकता है। हालाँकि इस बार वह ऐसा नहीं कर सके। वास्तव में उसके मन में भय समाया हुआ था, जिससे वह हर समय असहज महसूस करता था। एक हद तक जब आदर्श साफ़ पानी में घूर रहा था तो वह किसी तरह नाव के ठीक नीचे पानी के अंदर एक विशाल कुंडलित शरीर देख सकता था। नाव केवल एक पत्ते की तरह झील पर तैर रही थी, जबकि उसके नीचे का शरीर केवल एक हिमशैल का सिरा था। पानी अचानक गहरा हो गया, जैसे अंधेरे से सांप का चेहरा अचानक उसके पास आ गया। उसने अचानक खुद को एक गहरी खाई में पाया, डर में खो गया। उसे क्या हो रहा था? आदर्श ने कभी इतना निराश महसूस नहीं किया था। क्या ऐसा हो सकता है कि टंग्यू वास्तव में सच बोल रहा था? वह एक ऐसा शिकार था जिसे चिन्हित किया गया था, जो जानवर अभी आएगा और जब चाहे उसका आनंद उठाएगा। नाव धीरे धीरे झील के केंद्र में एक छोटे से द्वीप की ओर निकली। द्वीप का आकार नो एंट्री साइन जैसा था, जिसके बाहर एक सर्कल था और सर्कल के अंदर एक बड़ा क्रॉस था। बाकी में पानी भर गया। जैसे ही नाव तट पर पहुँची, आदर्श ने तुरंत नीले रंग की पोशाक में एक व्यक्ति को देखा जो इलाके पर नज़र रख रहा था। टंग्यू को देखकर उसकी आँखें चमक उठीं, लेकिन जब उसने आदर्श को देखा तो उसकी उत्तेजना की जगह भ्रूभंग ने ले ली। टंग्यू, हम बाहरी लोगों को यहाँ अनुमति नहीं देते, आदमी ने कहा। दाशिंग, वह कोई बाहरी व्यक्ति नहीं है। टांग्यू ने आदर्श से तट पर जाने का आग्रह किया क्योंकि उसने नाव को डॉक किया। क्या इसका मतलब है तुम दोनों पहले से ही दाशिंग नाम का आदमी हैरान रह गया? यदि वह उसे केवल इसलिए अस्वीकार कर रहे थे क्योंकि वह एक बाहरी व्यक्ति था तो यह अब शुद्ध शत्रुता में बदल गया था। जब उसे इस बात का एहसास हुआ तो टैंग्यू शर्मा गई। वह शर्मा गई, तुम क्या सोच रहे थे? वह मेरा छात्र है। ओह ओह, एक छात्र, मुझे लगता है कि तब आपको एक बाहरी व्यक्ति नहीं माना जाएगा, दाशिंग ने हँसते हुए कहा। आदर्श के प्रति उनकी शत्रुता शीघ्र ही दूर हो गई। तो तुम लोग इस द्वीप के प्रभारी हो। मैंने शुरू में सोचा था कि यह आगंतुकों के लिए खुला है। आदर्श को आश्चर्य हुआ जब उसे पता चला कि द्वीप पर कोई आगंतुक नहीं है। अतीत में यह स्थान अपने दृश्यों के कारण एक प्रसिद्ध आकर्षण हुआ करता था। द्वीप बहुत बड़ा नहीं था। मुश्किल से कोई कदम उठाकर आप खुद को उसी स्थान पर पाएँगे, लेकिन यह झील से घिरा हुआ था और पेड़ पौधों से सजाया गया था। दाशिंग, अब तुम वापस जा सकते हो। इसे मुझ पर छोड़ दो, टांग्यू ने कहा। ओह, पक्की बात, दाशिंग ने नाव ली और बिना किसी हिचकिचाहट के निकल गए। जब आदर्श ने डैशिंग को बिना किसी चिंता के जाते देखा तो वह चकित रह गया। क्या यह द्वीप खाली नहीं है?
कुछ भी हो सकता है जब एक पुरुष और एक महिला को उस पर अकेला छोड़ दिया जाए। क्या वह वास्तव में मानता है कि हम केवल शिक्षक और छात्र हैं? आदर्श के दिमाग में ये विचार भरे हुए थे, लेकिन जैसा कि उसने उम्मीद की थी, जल्द ही इसे सांप के चेहरे से बदल दिया गया। हे भगवान, इसे नरक में ले जा। ठीक है, आज मेरी ड्यूटी पर आने की बारी है, लेकिन जब से तुम यहाँ हो, यह बहुत उबाऊ नहीं होगा, तंग्यू मुस्कुराया। वह आदर्श को लेकर ज़्यादा सतर्क नहीं दिख रही थी। आदर्श यह स्वीकार किए बिना नहीं रह सका कि उसका मन भद्दे विचारों से भरा हुआ था। एक सुनसान द्वीप, एक पुरुष और एक महिला अकेले रह गए। एक सुंदर दृश्य और एक शिक्षक और एक छात्र के बीच एक वर्जित रिश्ता, भले ही वे अब छात्र और शिक्षक नहीं थे। सांप का डर भी अब उसे रोक नहीं सका। तेंजुए ने अपने हाथ उसके पीछे रख दिए। वह एक खुशमिजाज किशोर लड़की की तरह थी, जो अपने एक दोस्त को किसी ऐसे स्थान पर लाती थी जिससे वह परिचित थी। उसकी चलने की गति धीमी और आराम से थी, और जब वह पहली बार एक शिक्षक के रूप में अपनी लुभावनी और आकर्षक आभा के विपरीत वह मिलनसार और कोमल दिखती थी। आदर्श ने टंग्यू का पीछा किया और हरी टाइलों और लाल खंभों से बने क्रॉस के केंद्र में एक इमारत के सामने पहुँचे। इसने क्षेत्र के चारों ओर सिग्नेचर बिल्डिंग स्टाइल को अच्छी तरह से प्रदर्शित किया। इमारत को प्राचीन वस्तुओं से सजाया गया था। जैसे ही आदर्श अंदर गया, न केवल मेज पुरानी वस्तुओं से भरी हुई थी, बल्कि दीवारों पर भी प्राचीन कथाओं के चित्र थे। दीवार चित्रों में मनुष्य और एक अस्पष्ट दानव जानवर शामिल थे। उन्होंने एक गाँव, झीलों और कुछ अजीब दिखने वाले जीवों को गाँव के चारों ओर एक घेरे में चित्रित किया। आमतौर पर आदर्श इस तरह की बातों पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते। यहाँ तक कि अगर उसने किया तो वह कभी नहीं समझ पाएगा कि चित्र क्या दिखा रहे थे। हालाँकि आदर्श ने ड्राइंग के कुछ अंशों को तब समझा जब उसने उस कहानी को याद किया जो टांग्यू ने उसे बताई थी। अस्पष्ट दानव जानवर गाँव के चारों ओर लिपटा हुआ था। करीब से देखे बिना वे गाँव की सीमाओं की रक्षा करने वाली दो दीवारों की तरह लग रहे थे। लेकिन वह वास्तव में एक सांप था। सांप पूरे गाँव में अंगूठी की तरह लिपट रहा था। दानव जानवर एक घेरे में गाँव के चारों ओर बिखरे हुए थे। वे भाग रहे थे, जिसका अर्थ था कि वे गाँव से डरे हुए थे। सच तो यह था, वे गाँव से नहीं, उसकी रक्षा करने वाले सांप से डरते थे। प्राचीन रेखाचित्रों में बहुत अधिक विवरण नहीं थे। कहानी सुने बिना गाँव के चारों ओर का घेरा सांप के रूप में नहीं दिखेगा। क्या तुम मुझे सच कह रहे थे? टांग्यू को देखने से पहले आदर्श ने पुरानी दीवारों पर नज़र डाली। तेंजुए ने सख्ती से सिर हिलाया, यह दर्शाता है कि वह मज़ाक नहीं कर रही थी। सांप वास्तव में तुम्हारे गाँव की रक्षा कर रहा है, आदर्श ने अविश्वास में पूछा। मम्मा, इसलिए हम इसे भगवान कहते हैं। यह द्वीप भी उसी कहानी को चित्रित कर रहा है, टांग्यू ने कहा। आदर्श अवाक रह गया। उसने द्वीप के आकार को याद किया। एक अंगूठी। यह पता चला कि वेस्ट लेक पर यह विशिष्ट द्वीप जो सदियों से अस्तित्व में था, पहले से ही एक संकेत था। कौन जानता था कि यह एक ऐसा आश्चर्यजनक रहस्य छुपा होगा। दुर्भाग्य से उनकी मिस टांग्यू रहस्य की संरक्षक थीं। क्या इसीलिए यह दिखाई दिया, लेकिन एक भी इमारत को नष्ट नहीं किया और न ही इससे कोई हताहत हुआ, आदर्श से पूछा। खबर पहले से ही सार्वजनिक थी।
स्काई स्क्रैपिंग स्नेक ने एक भी इमारत को नहीं रौंदा और न ही इसने एक भी व्यक्ति को मारा। वास्तव में इसके जैसे विशाल जानवर के लिए इसे विशेष रूप से खुद को चींटी जैसे मनुष्यों पर रौंदने से बचने के लिए स्थिति में लाना होगा। तेंजुए सिर हिलाया। सरकार आपके गाँव के बारे में जानती है और जानती है कि यह आपका भगवान है, इसलिए उन्होंने सच्चाई को छिपाने का फैसला किया है, आदर्श से पूछा। तेंजुए ने सिर हिलाना जारी रखा। लेकिन क्या आपको नहीं लगता? यह है। यह यह भयानक है और अगर यह नियंत्रण खो देता है तो यह पूरी तरह विनाश लाएगा। तेंजुए खिलखिलाया। मम्मा, यह सबसे व्यस्त ज़िले में बिना किसी को देखे दिखाई देने और गायब होने में सक्षम है। मेरा मानना है कि अगर इसे सार्वजनिक किया गया तो हांगजो शहर के लोग यहाँ तक कि पूरा देश पागल हो जाएगा। आखिरकार आपका गाँव आपके भगवान से परिचित हो सकता है क्योंकि यह आपकी रक्षा कर रहा है, लेकिन बाकी लोग केवल अज्ञात भय से अभिभूत होंगे। यह डर लोगों को कुछ पागल करने के लिए प्रेरित करने के लिए काफ़ी है, आदर्श ने कहा। आदर्श एक जादूगर था जिसे हाल ही में बहुत कुछ सहना पड़ा था और किसी चीज़ से डरना उसके लिए काफ़ी दुर्लभ था। यहाँ तक कि उसे देखने के बाद उसके दिल पर एक बड़ी छाया छा गई, आम लोगों की तो बात ही छोड़ दीजिए। दर्दनाक सदमे के बाद निश्चित रूप से कई लोगों को अस्पताल में भर्ती कराया गया था। हम भी बल्कि भ्रमित हैं। सात दिन पहले की स्थिति वास्तव में कई वर्षों में पहली थी। हमें नहीं पता कि यह कहीं से भी क्यों दिखाई देगा। आमतौर पर ऐसा तभी होता है जब उसे शहर में एक बड़ा खतरा महसूस होता है। मैं आपको यहाँ इसलिए लाया हूँ क्योंकि मैं आपसे और अधिक विवरण जानना चाहता हूँ। जब यह सब हुआ तब यो मौजूद थे। क्या आपने कुछ गलत देखा, जैसे कि वह क्या देख रहा था? आदर्श ने उस दृश्य को याद किया, लेकिन उसे कुछ भी अजीब याद नहीं आया, क्योंकि पूरी स्थिति उसके लिए बेहद अजीब थी। यदि कोई विशेष चीज़ थी तो वह केवल यह सोच सकता था कि सांप उस इमारत को कैसे घूर रहा था, जिसमें वह था। आदर्श ने ईमानदारी से कहा, मुझे लगता है कि यह मुझे देख रहा था। क्या आपको यकीन है? वास्तव में नहीं, इसकी आँखें इतनी बड़ी थीं। शायद इमारत में कुछ उसे असहज महसूस करा रहा था। मैं वास्तव में नहीं बता सकता, आदर्श ने कहा। इस बीच आदर्श सोच रहा था कि क्या इसका दानव तत्व से कोई लेना देना है। जब उन्होंने शैतानी की तो उन्हें दी गई शक्ति बकाया थी। यदि गगनचुंबी सांप एक संरक्षक होता तो क्या ऐसा हो सकता था कि वह अपने शरीर में बेचैन दानव रक्त का पता लगाने के बाद प्रकट हुआ था, लेकिन जब यह महसूस हुआ कि उसे कोई खतरा नहीं है तो वह तुरंत निकल गया। लेकिन आदर्श को अब भी इससे कोई मतलब नहीं था। यहाँ तक कि जब वह दुष्टात्मा का रूप धारण करता था, तब भी उसकी ताकत की तुलना केवल एक कमांडर स्तर के दानव जानवर से की जा सकती थी। स्काई स्क्रैपिंग स्नेक का स्तर निश्चित रूप से कमांडर स्तर से अधिक था। इसके लिए खुद को दिखाना ज़रूरी नहीं था। हो सकता है वास्तव में उस इमारत में कुछ था जिसमें वह था। तेंजुए गहरी सोच में पड़ गया। वह इस बारे में चिंतित नहीं थी कि गगनचुंबी सांप ने खुद को जनता के सामने कैसे दिखाया था, बल्कि वह क्यों दिखाई दिया था। तो क्या सांप एक अभिभावक की तरह है? आदर्श ने गंभीर स्वर में पूछा। मम, यह एक गाँव की देखभाल करता था, लेकिन वह हज़ारों साल पहले की बात है।
अब यह एक शहर की देखभाल करता है और शहर को हांगजो कहा जाता है, तांग्यू ने कहा। आदर्श ने अपना मुँह चौड़ा किया। यह काफ़ी देर तक खुला रहा, क्योंकि उसे कोई शब्द नहीं मिला। किसने सोचा होगा कि इतना विशाल जानवर जिसने लोगों में इतना भय पैदा कर दिया था, शहर का संरक्षक बन गया। यह निश्चित रूप से अब तक का सबसे अविश्वसनीय रहस्य था जिसका उसने सामना किया था। मैंने इसके बारे में पहले क्यों नहीं सुना, आदर्श ने कहा। आपने कुलदेवता के बारे में सुना होगा, है ना? तेंजुए दूसरी दीवार के पास गया और उस पर पेंटिंग की ओर इशारा किया। कुलदेवता, यह जाना पहचाना लगता है। बहुत समय पहले मानव जनजातियों के अपने झंडे थे और झंडे टोटेम गार्जियन बीस्ट्स के साथ खींचे गए थे। क्या आप मुझे बता रहे हैं कि सांप उनमें से एक है? आदर्श को तुरंत होश आया। उनकी इतिहास की कक्षाओं की पाठ्यपुस्तकों में पहले टोटेम शब्द का उल्लेख किया गया था। प्राचीन समय में मनुष्य अपने निवास स्थान की शांति के बदले में इन टोटेम जानवरों की पूजा करते थे। ये टोटेम जानवर असली राक्षस जानवर नहीं थे, न ही वे बुलाए गए जानवर थे। वे बल्कि एक अद्वितीय अस्तित्व थे, जिसमें मनुष्यों को मारने की वासना नहीं थी, बल्कि वे सहअस्तित्व के लिए तैयार थे या उनकी रक्षा भी करते थे। दुर्भाग्य से ये टोटेम जानवर हज़ारों साल पहले केवल किंवदंतियों में मौजूद थे। जादू के इंसानों के दैनिक जीवन का हिस्सा बनने के साथ उन्होंने खुद की रक्षा करना सीख लिया था। उनका संपर्क केवल टोटेम बीस्ट्स के बजाय समंड बीस्ट्स से था। यह एक प्राचीन टोटेम जानवर है। हमारे लोग इसकी रक्षा करते रहे हैं, जबकि यह शहर की रक्षा करता है। कई मैजिक एसोसिएशन अभी भी उन्हें खारिज कर रहे हैं, क्योंकि वे उनकी भारी शक्ति से डरते थे। इसके अलावा, अधिकांश टोटेम जानवर अब इतिहास बन गए हैं, इस प्रकार शेष कुछ शायद ही कभी खुद को दिखाएँगे। मनुष्य अब उन्हें स्वीकार नहीं करते हैं। मेरा मानना है कि हम जैसे कुछ ही लोग टोटेम बीस्ट्स की रक्षा कर रहे हैं, टैंग्यू ने धीरे से आह भरी। एक टोटेम गार्जियन मुझे नहीं पता था कि मिस टैंग्यू की भी ऐसी विशेष पहचान है। मैजिक कोर्ट में आपकी भूमिका कैसी है? दोनों एक दूसरे के साथ संघर्ष नहीं करते। मैजिक कोर्ट इसकी उपस्थिति से अच्छी तरह वाकिफ है। वैसे मैजिक कोर्ट के प्रमुख मेरे सबसे बड़े चाचा हैं। आदर्श अवाक रह गया। ऐसा प्रतीत हुआ कि उनकी मिस टांग्यू उनके विचार से कहीं अधिक असाधारण थीं। टोटेम गार्जियन की अपनी पहचान को एक तरफ़ रखते हुए मैजिक कोर्ट के प्रमुख की भतीजी के रूप में उनकी पहचान हर प्रसिद्ध परिवार, संघ या सेना के लिए पर्याप्त सम्मान के साथ व्यवहार करने के लिए पर्याप्त थी। उस नोट पर आप बो सिटी में क्यों थे? आदर्श ने एक अहम सवाल याद किया। उसकी अपेक्षाकृत दुर्जय पृष्ठभूमि के साथ उसे बो सिटी जैसी छोटी जगह पर भेजने का कोई मतलब नहीं था। ऐसा इसलिए है क्योंकि बो सिटी में हमारे जैसे टोटेम गार्डियंस का एक समूह भी छिपा हो सकता है, तांग्यू ने कहा। शब्द सुनते ही आदर्श के मन में एक विचार आया। अगर उसे ठीक से याद है। शिनक्सिया ने उसे बताया था कि बो सिटी के लोग एक प्राचीन सम्राट द्वारा नियुक्त कुछ संरक्षकों के वंशज थे। लेकिन क्या वे भूमिगत पवित्र झरने की रक्षा नहीं कर रहे थे? अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग का टोटेम बीस्ट से कोई लेना देना क्यों होगा? तो क्या इसका मतलब यह है कि ब्लैक वेटिकन ने समाज से अपना बदला लेने के लिए बेतरतीब ढंग से बो सिटी को अपनी आपदा के शिकार के रूप में नहीं चुना? आदर्श ने आखिरकार ब्लैक वेटिकन के हमले के पीछे की असली मंशा को समझ लिया।
हमें संदेह था कि वे टोटेम बीस्ट को लक्षित कर रहे थे, जो खो गया था, लेकिन हमें अंततः उनके अन्य लक्ष्यों का पता चला। दुर्भाग्य से मुझे जाँच जारी रखने के लिए नहीं कहा गया था। आदर्श गहरी सोच में पड़ गया। ब्लैक वेटिकन के खिलाफ एहतियात के तौर पर जान कोंग ने जनता के सामने यह खुलासा नहीं करने का फैसला किया था कि वह अभी भी जीवित है। हालाँकि अगर ब्लैक वेटिकन उससे छुटकारा पाने की पूरी कोशिश कर रहे थे तो यह केवल कुछ समय की बात होगी जब तक कि उन्हें सच्चाई का पता नहीं चल जाएगा। आदर्श हक्का बक्का रह गया। ब्लैक वेटिकन के वे गधे क्या चाहते थे? क्या यह भूमिगत पवित्र झरना था या टोटेम जानवर का रहस्य? इस विचार के साथ आदर्श ने दीवार पर एक सुंदर पेंटिंग खोजी। उसके पास एक विशाल सांप था जो बादलों की मोटे तौर पर खींची गई परत तक पहुँचने के लिए काफ़ी लंबा था। विशाल सांप के नीचे एक छोटा जीव था। यह सांप की तुलना में केंचुए की तरह छोटा था। आदर्श खुद को फटकारे बिना नहीं रोक सका तो इस गगनचुंबी सांप का एक छोटा बच्चा भी है। यह काफ़ी प्यारा लगता है। तेंजुए ने अपनी उंगली का अनुसरण किया और मुस्कुराते हुए कहा, जिस बच्चे का आप उल्लेख कर रहे हैं वह स्काई स्क्रैपिंग स्नेक ही है। एफ़ एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क केमी, फिर इसके ऊपर क्या चीज़ है? आदर्श ने अपनी पैंट लगभग गीली कर दी थी। स्काई स्क्रैपिंग स्नेक निश्चित रूप से सबसे चौंकाने वाला आकार था जिसे आदर्श ने पहले कभी नहीं देखा था। अगर बादल होते तो आसानी से ज़मीन को आसमान से जोड़ सकते थे। इस बीच वॉल पेंटिंग में उसमें मौजूद सांप दस गुना से भी ज़्यादा बड़ा था। क्या यह स्वर्ग को ढकने वाला नहीं होगा? मैं भी नहीं जानता। यह प्राचीन काल में लोगों द्वारा खींचा गया था। शायद यह सिर्फ़ एक जंगली कल्पना है कि गगनचुंबी सांप पूजा करता है कि कुछ भगवान मौजूद हैं। यह ऊपर आकाश में रहता है और इसका आकार तो और भी सनकी है। तांग्यू ने उत्तर दिया। यहाँ तक कि उनके कबीले के पास भी बहुत सारी प्राचीन किंवदंतियाँ थीं जिन्हें वे आज नहीं समझा सकते थे। आखिरकार जो ज्ञान दिया जा रहा था, उसका कहीं खो जाना आम बात थी। आदर्श ने भी माना कि यह कोरी कल्पना है। नहीं तो अगर इतना विशाल जानवर असली होता तो उसे इसके बजाय मंगल ग्रह पर जाना चाहिए। पृथ्वी उसके लिए बहुत खतरनाक थी। अचानक उसने एक गहरी दहाड़ सुनी जो किसी की आत्मा में प्रवेश कर सकती थी, झील के बेहद करीब। आदर्श कांपने लगा। उसने अपनी मिस टांग्यू को अविश्वास से देखा। नहीं, मुझे मत बताओ। यह यही है, आदर्श का एक्सप्रेशन अजीब हो गया। आदर्श को अब तंग्यू की बातों पर विश्वास हो गया। उनके इतिहास की पाठ्य पुस्तकों में टोटेम बीस्ट जैसी चीज़ों पर चर्चा की गई थी। हालाँकि जब भी आदर्श को याद आया कि यह कहीं से भी कैसे प्रकट हो सकता है, तब भी वह उस भारी डर को याद कर सकता था। अगली बात जो उसे पता चली, वह ठंडे पसीने से लथपथ था। मम्मा, यह वही है। तेंजुए ने बाहर इशारा किया। आदर्श ने कहा, मिस टांग्यू, हम कहीं और इस पर चर्चा क्यों नहीं करते? चलिए आपके घर चलते हैं।
है तुम्हें इससे इतना डरने की ज़रूरत नहीं है, यह काटती नहीं है। क्या मुझे तुम्हें करीब लाना चाहिए ताकि तुम उससे दोस्ती कर सको? तेंजुए हंसना बंद नहीं कर सका। नहीं नहीं धन्यवाद। मैं तुम्हें तुम्हारे अपने भगवान की पूजा करने दूँगा। मैं एक बाहरी व्यक्ति हूँ, मुझे यकीन है कि आपके भगवान को मेरा लहजा पसंद नहीं है, आदर्श ने सख्ती से कहा। ठीक है, मुझे मज़ा आया। यह वास्तव में यहाँ वेस्ट लेक में रहता है, लेकिन आप इसे तीन मीटर गहराई तक तल में खोदने पर भी नहीं पाएँगे, टैंग्यू ने कहा। ऐसा क्यों? यह चंद्रमा को प्रतिबिंबित करने वाले तीन पूलों की सील में हाइबरनेट कर रहा है, लेकिन शायद उस समय के आसपास जब ब्लैक वेटिकन आपको परेशान करने के लिए शंघाई गया था, चंद्रमा को प्रतिबिंबित करने वाले तीन पूलों की सील अस्थिर हो गई थी, जिससे यह हांगझो में दिखाई दे रहा था या झील जैसी वह चाहे। तेंजुए आदर्श को एक ऐसे स्थान पर ले आया जहाँ वे चंद्रमा को प्रतिबिंबित करने वाले तीन ताल देख सकते थे। एक नज़र से आदर्श को तीन पत्थर की मूर्तियाँ दिखाई दी, जो पानी की सतह पर खड़ी देख जैसी दिखती थीं। यह संभावना थी कि वे पानी के नीचे बहुत लंबे बीम द्वारा समर्थित थे। वे एक विशेष त्रिकोणीय गठन में स्थित थे, उनके बीच समान दूरी के साथ। कड़ाही के अंदर एक छोटी सी लौ टिमटिमा रही थी, जो पानी की सतह पर प्रतिबिंब के रूप में दिखाई दे रही थी। इसमें आतंक की आँखें हैं, जो जीवित चीज़ों में आतंक का बीज बोती हैं, जो उससे कमज़ोर हैं। बीज आत्मा के भीतर गहरा होगा, और शिकार को पता नहीं चलेगा कि यह एक विशाल वृक्ष बन गया है। जब शिकार सांप को फिर से देखता है तो वह डर के मारे अवचेतन रूप से अपने घुटनों पर गिर जाता है। इसके शिकार में इसका विरोध करने का साहस नहीं होगा, टांग्यू ने उसे अपनी स्थिति के बारे में बताया। मुझे भी ऐसा ही लगता है। केवल मिस टैंग्यू जैसी महिला ही मुझे सोने से रोक सकती है। कोई अन्य दानव जानवर ऐसा करने में सक्षम नहीं होगा, आदर्श ने यह दिखाने के लिए हंसा कि वह तनाव मुक्त था। चिकनी जीभ टंग्यू ने आदर्श पर अपनी आँखें घुमाई। टांग्यू ने आदर्श को डर पर काबू पाने का तरीका सिखाया था। यह काफ़ी आसान था। जब वह ध्यान कर रहा था तो जब सांप का चेहरा दिखाई दिया तो उसे अपनी निगाहें बदले बिना उसे घूरने पर ज़ोर देना पड़ा। जब तक वह एक बार डर पर काबू पा लेता, तब तक डर का बीज अंकुरित नहीं होता। अन्यथा, वह हमेशा के लिए दुःस्वप्न में फंस जाएगा, अपनी आंतरिक शांति खो देगा। आदर्श अपना प्रयास करने के लिए चला गया। तेंजुए की व्याख्या से यह काफ़ी सरल लग रहा था, लेकिन ऐसा करने की कोशिश करते समय ऐसा नहीं था। भले ही वह केवल अपनी आध्यात्मिक दुनिया में डर का सामना कर रहा था, फिर भी वह ठंडे पसीने से लथपथ था। हालाँकि प्रभाव तात्कालिक था। डर जल्द ही गायब हो गया, ठीक वैसे ही जैसे पसीना हवा में उड़ गया था। जैसे ही डर गायब हो गया, आदर्श को लगा कि अब तथाकथित भगवान के दर्शन कर लें। दूसरे विचार पर उसने जोखिम नहीं उठाने का फैसला किया। शायद यह वास्तव में बाहरी लोगों का शौकीन नहीं था। यह उसके लिए एक आपदा होगी यदि यह उसकी आत्मा में कुछ आध्यात्मिक धुंध को समाप्त कर दे। मैंने सोचा कि मैं इसका कारण पता लगा सकता हूँ कि यह आपके द्वारा शहर में क्यों दिखाई दिया, इसलिए हम कुछ सावधानी बरत सकते हैं।
यह पता चला कि आप भी उतने ही खोए हुए हैं जितने हम हैं, तंग्यू ने टहलते हुए कहा। आदर्श ने कहा, कृपया, मुझे नहीं लगता कि मैं उस स्तर पर चीज़ों के लिए कोई मदद कर सकता हूँ। क्यों, क्या तुम मेरी मदद नहीं करना चाहते? तेंजुए ने अपनी आँखें झपकाईं। ऐसा नहीं है कि मैं नहीं चाहता। रुको, मैंने कब से कहा कि मैं तुम्हारी मदद कर रहा हूँ, आदर्श चौंक गया। जब आप आने के लिए सहमत हुए। मैं तुम्हें रहस्य बताता हूँ, और तुम मेरी उस चीज़ में मदद करोगे जो काफ़ी समय से मेरे लिए सिरदर्द बना हुआ है। तेंजुए ने अपनी आँखें चौड़ी कर ली। वह एक परिपक्व ग्लैमर्स चेहरा था, लेकिन फिर भी उसने भोली होने का नाटक किया। आदर्श अवाक रह गया। वास्तव में उसे लगा जैसे उसे यहाँ बरगलाया जा रहा है। ऐसा लगा जैसे टैंग्यू पहले से ही अपनी चाल की योजना बना रही थी जब उसने उससे यहाँ पूछा और उसे रहस्य बताने का फैसला किया। तो बताओ तुम्हें क्या चाहिए? आदर्श ने कुटिल मुस्कान के साथ पूछा। भगवान को हर दस साल में परमानंद से गुजरना पड़ता है और अगला चक्र बहुत जल्द हो जाएगा। मैजिक कोर्ट के प्रमुख और ह्यू ने मुझे इसके लिए जिम्मेदार ठहराया है और मुझे कुछ उत्कृष्ट उम्मीदवारों को चुनने के लिए कहा है। ईडीसिस के दौरान भगवान बेहद कमज़ोर होंगे। यह एकमात्र कमजोरी है जो भगवान के पास है, इसलिए उसके प्राकृतिक दुश्मन या बुरे विचारों वाले लोग इस अवसर का उपयोग करने की कोशिश करेंगे। ईडीसिस से पहले यह काफी संवेदनशील होगा। जब तक यह एक मामूली खतरे का पता लगाता है, तब तक यह पागल हो जाएगा। यही मुख्य कारण है कि यह शहर के केंद्र में दिखाई दिया। आमतौर पर अगर हम सील नहीं खोलते हैं तो यह खुद को नहीं दिखाएगी, टांग्यू ने कहा। तो यह क्या करता है? आदर्श कहने की कोशिश कर रहा था, उसका इससे क्या लेना देना है? सच कहूं तो हमें संदेह है कि हमारे जनजाति में कोई दुश्मनों से मिलीभगत कर रहा है। इसलिए चाहे हम कितने भी गुप्त क्यों न हो, फिर भी एक संभावना है कि दुश्मन को हमारी योजना के बारे में पता चल जाएगा। मैंने मैजिक कोर्ट के प्रमुख को प्रस्ताव दिया है कि हम किसी बाहरी व्यक्ति का उपयोग करेंगे जिस पर हम भरोसा कर सकें, टांग्यू ने कहा। तो मैं बाहरी व्यक्ति हूं जिस पर आप भरोसा कर सकते हैं, आदर्श ने खाली चेहरे से अपनी नाक की ओर इशारा किया। उसने सबसे पहले टंग्यू को फोन करने की जहमत क्यों उठाई? अगर वह नहीं होता तो वह अभी इस झंझट में नहीं होता। तेंजुए ने एक आकर्षक मुस्कान दी। उसकी ग्लैमर्स आँखें ठीक आदर्श को घूर रही थीं। मेरे सिर में दर्द हो रहा था जब मैं यह सोचने की कोशिश कर रहा था कि जब आपने स्वयं सेवा की है तो मुझे क्या करना चाहिए। मैं आपको जहाज पर ले जाने से ज्यादा खुश हूं। आदर्श को लगा कि टांग्यू का वर्तमान रूप उस पर फुफकारते हुए एक मोहक सांप की तरह था, मानो वह उसे कभी भी जिंदा खा जाएगी। मुझे आप पर भरोसा है, इसलिए मैं आपको रहस्य बताने को तैयार हूं। इसके अलावा आप हम में से नहीं हैं, नहीं आप किसी संगठन से बंधे हैं। एक शालीनता से साफ पृष्ठभूमि। इसके अलावा आप चतुर हैं, आप जानते हैं कि स्थिति पर तेजी से प्रतिक्रिया कैसे करें। मुझे विश्वास है कि तुम निश्चित रूप से अपने शिक्षक के लिए एक बड़ी मदद बनोगे। टंग्यू इतनी खुश थी कि उसका मन हुआ कि आदर्श को उसके गालों पर एक किस दे दूं।
वह काफी समय से इस मामले को लेकर परेशान चल रही थी। हर दस साल में एक सीसिस बेहद महत्वपूर्ण था। अन्य लोग सोच सकते हैं कि भगवान का अस्तित्व मानव जाति के लिए एक बड़ा खतरा होगा, लेकिन एक अभिभावक की भूमिका निभाने और इतने सालों तक भगवान के साथ रहने के बाद तांग्यू को किसी और की तुलना में अधिक विश्वास था कि वह वास्तव में एक अभिभावक था जो शहर में रहने वाले इंसानों से ज्यादा परवाह करता है। मनुष्यों ने नगरों का निर्माण किया, नगरों ने ईश्वर का पालन पोषण किया और ईश्वर ने मनुष्यों की रक्षा की, जबकि मनुष्यों ने ईश्वर की पूजा की। यदि मनुष्य उसके जैसे भगवान के साथ बातचीत कर सकते हैं तो उन्हें पता चल जाएगा कि भगवान कितने कोमल और दयालु थे। तेंजुए जनजाति में दुर्लभ लोगों में से एक था जो भगवान के साथ संवाद कर सकता था। यह जानते हुए कि भगवान अपने परमानंद के दौरान काफी गर्म मिजाज के होंगे और शक्तिशाली मनुष्यों या जीवित चीजों के प्रति बेहद शत्रुतापूर्ण होंगे, कि मैजिक कोर्ट के प्रमुख और ह्यू ने उन्हें महत्वपूर्ण कार्य के प्रभारी के रूप में रखने का फैसला किया था। जनजाति के पास कई विशेषज्ञ थे, लेकिन उनमें से किसी के पास भी दैनिक आधार पर भगवान के साथ बातचीत करने का मौका नहीं था। इसके अलावा चूंकि भगवान अपने परमानंद के दौरान गर्म स्वभाव के थे, इसलिए बेहतर था कि विशेषज्ञों को उनके करीब न आने दिया जाए। वह निश्चित रूप से नौकरी के लिए सबसे अच्छी उम्मीदवार थीं। यह एक भारी काम था और फिर भी उन्हें विश्वसनीय स्रोतों से पता चला था कि उनके कबीले में एक गद्दार था। इसने टंग्यू के कंधों पर और अधिक भार बढ़ा दिया। संयोग से आदर्श ने उसे किसी तरह ढूंढ ही लिया था। इस बारे में जानकारी लीक होने से बचने के लिए कि भगवान को उनकी मृत्यु के दौरान कहाँ रखा जाएगा, आदर्श सबसे अच्छे व्यक्ति थे जिन्हें सुरक्षा कार्य सौंपा गया था। इसलिए टांग्यू ने आदर्श का फोन आने के बाद ही उसे राज बता दिया था। दूसरे शब्दों में वह उसे जहाज पर घसीटने की कोशिश कर रही थी। जिन लोगों पर वह भरोसा कर सकती थी, आदर्श निश्चित रूप से उनमें से एक थे। भूलना मत, तुम अब भी मुझ पर एहसान करते हो, तेंग्यू ने भींगी आंखों से कहा। मैंने तुम्हारी जान बचाई। हम तुम पहले ही मेरा फायदा उठा चुके हो, टांग्यू ने शर्माते हुए कहा। क्या यह महज स्टारडस्ट मैजिक टूल का एहसान नहीं था? बदले में मैं तुम्हें दो दूंगा। आदर्श भी अब एक अमीर आदमी था। वह पहले था। तेंजुए बुदबुदाया। यह आदमी कितना अविश्वसनीय हो सकता है, उसने खुद इसका वादा भी किया था। इस बीच आदर्श अपने दिल में कोस रहा था, इस बात का स्पष्टीकरण खोजने की कोशिश कर रहा था कि वह इतनी बड़ी गड़बड़ी में कैसे समाप्त हुआ। आदर्श ने कहा, मुझे विचार करने की अनुमति दें। ठीक है। तेंजुए ने उसे मजबूर नहीं किया। आखिरकार यह पूछना कोई छोटा सा एहसान नहीं था। यदि आप तैयार नहीं हैं तो कृपया जो मैंने आपको बताया है उसे भूल जाइए। यह बेहतर है कि कम लोग भगवान के अस्तित्व के बारे में जानते हैं। भगवान को लोगों ने स्वीकार नहीं किया। वह उनके लिए अत्यधिक भय लाएगा। हांगझोउ में सरकार और प्रवर्तन संघ प्राचीन टोटेम जानवरों के उत्तराधिकार की रक्षा करने के इच्छुक हो सकते हैं, लेकिन इसका मतलब यह नहीं था कि राष्ट्र को नियंत्रित करने वाला बड़ा अधिकार इसकी अनुमति देगा। भगवान की हाल ही में शहर में उपस्थिति ने ओरिएंटल पर्ल टॉवर और मैजिक पैलेस से लोगों का ध्यान आकर्षित किया था। वे उम्मीद कर रहे थे कि बहुत सारे जादूगर उनके पास आएंगे और उनसे सवाल पूछेंगे।
यदि वे ईश्वर को मृत्युदंड देने पर ज़ोर देते तो उन्हें मृत्युदंड के दौरान एक मौका भी नहीं मिलता। तेंजुए उसके होंठ काट लिया। उसकी आँखें पानी की सतह पर जलती हुई देगों पर टिकी थीं, जो बहुत लंबे समय से मौजूद थीं। उसे केवल उम्मीद थी कि भगवान आने वाले संकट से बच सकते हैं। ऐसा लगता है कि आप वास्तव में इसकी बहुत परवाह करते हैं, आदर्श ने पूछा जब उसने टंग्यू को गगनचुंबी सांप के लिए प्रार्थना करते देखा। बहुत समय पहले मेरे पिता राक्षसों के खिलाफ युद्ध में मारे गए थे। मैं बहुत कम उम्र में यहाँ अकेला रह रहा था। एक बार मैं एक छोटे से साहसिक कार्य के लिए लिंगैन पर्वत पर गया और एक जानवर से टकरा गया जिसके नुकीले दांत थे, जिसने अपने कबीले को छोड़ दिया था। आसपास कोई नहीं था और जानवर भूखा मर रहा था। मुझे लगा कि मैं वहीं मर जाऊँगा, लेकिन बहुत देर बाद जब मेरी आँखें खुली तो मुझे एहसास हुआ कि जानवर डर के मारे भाग रहा है। मैं मुड़ा और पहाड़ से अंधेरे में वेस्ट लेक को देखा। जैसे ही चांदनी उस पर चमकी, एक विशाल सांप की छाया बेहोशी से दिखाई दी। यह मैं पहली बार देख रहा था। टैंग्यू के होंठ थोड़ा ऊपर की ओर मुड़े और आगे बढ़े, यह अविश्वसनीय रूप से बहुत बड़ा था, लेकिन मैं डरी नहीं थी। यह मेरे बगल में रहने वाले एक बुज़ुर्ग की तरह था, जो मुझे बड़ा होते देख रहा था। जब तक मैं यहाँ वेस्ट लेक पर हूँ, यह मेरी रक्षा करेगा। आदर्श ने बीच में कोई रुकावट नहीं डाली क्योंकि उसने टंग्यू को कड़ी नज़र से कहानी सुनाते हुए देखा। मनुष्य को घर की आवश्यकता क्यों थी इसका कारण यह था कि वे दरवाजे पर कदम रखते ही किसी भी चीज़ की चिंता किए बिना बस खुद हो सकें। अधिकांश बच्चे अपने माता पिता और बड़ों के संरक्षण में शांति से बड़े हुए थे। टांग्यू के लिए गगनचुंबी सांप जिसने शहर के मनुष्यों को आतंकित किया था, ने उसके जीवन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। यह काफ़ी असाधारण था। मैंने सुना है कि एक्सीसिस के बाद की त्वचा उत्कृष्ट कवच बनाने के लिए एक महान सामग्री है। अगर मैं मदद करता हूँ तो बदले में आप मुझे उस आदमी की खाल का एक टुकड़ा देंगे, आदर्श ने कहा। स्काई स्क्रैपिंग स्नेक के आकार के साथ इसकी त्वचा हज़ारों टुकड़ों के कवच बनाने के लिए पर्याप्त थी। हालाँकि उपकरण के एक टुकड़े में डालने से पहले सामग्री को परिष्कृत किया जाना था। आकार के बजाय एक दानव जानवर की हड्डियों, रक्त, त्वचा या मांस की असाधारण शक्ति अधिक मायने रखती है। इसलिए भले ही यह कवच के कुछ दर्जन सेट बनाने के लिए पर्याप्त था, वह उनमें से एक को लेने के लिए बहुत अधिक मांग नहीं कर रहा था। तो आप यही सोच रहे हैं, हम तेंजुए परेशान। पूरी तरह से नहीं, क्योंकि आपने मुझे बताया है कि वह आपके बड़े की तरह है तो वह मेरे लिए भी एक बड़ा है, क्योंकि हम एक परिवार हैं। मैं तमाशबीन नहीं बन सकता, आदर्श ने सख्त लहजे में जवाब दिया। आपको किसने कहा कि हम एक परिवार हैं, क्या आपको कोई शर्म है? तेंजुए शर्मा गया। अपनी मिस टांग्यू को शर्मिंदगी महसूस करते देख आदर्श हंस पड़ा। टांग्यू ने मनमुटाव के बीच अपनी गति तेज कर दी। उसका अपने बुरे छात्र से आगे बात करने का कोई इरादा नहीं था। अपनी शर्मिंदगी को छुपाने के लिए उसने न्यूज़ चेक करने का नाटक करते हुए अपना फोन निकाला। हालाँकि उसके चेहरे की शर्मिंदगी जल्दी ही दूर हो गई। उसका चेहरा अब गुस्से से लाल हो रहा था क्योंकि उसकी आँखें सीधे उसके फोन की स्क्रीन पर जा रही थीं। हास्यास्पद, यह हास्यास्पद है। तेंजुए गुस्से से चिल्लाया। क्या है वह? वे बड़े आदमी को फंसाने की साजिश रच रहे हैं।
तांग्यू ने अपना फोन आदर्श को सौंप दिया, जो ताजा खबर दिखा रहा था। हमें विशाल सांप के साथ हुई घटना से हताहतों की संख्या मिली है। दोनों शिकारियों को किसी जहर से पूरी तरह से जंग लगा दिया गया था, जिससे उनकी पहचान से परे उपस्थिति नष्ट हो गई थी। कोई यह नहीं बता पा रहा था कि वे मानव लाशें थीं, लेकिन उनकी पहचान अभी सत्यापित की गई है। सांप के जहर के दिखाई देने के बाद उनकी मौत की पुष्टि हुई। समाचार देखकर आदर्श असमंजस में पड़ गया। क्या उन्होंने पहले ही एक आधिकारिक बयान जारी नहीं कर दिया था कि इस घटना में किसी की मौत नहीं हुई थी? इतने लंबे समय के बाद अचानक उन्हें दो हताहत क्यों मिले? यह एक फ्रेमअप है, कोई गगनचुंबी सांप के खिलाफ झूठे आरोप लगाने की कोशिश कर रहा है। तंग्यू का चेहरा उग्र रूप से लाल हो गया। आप ऐसा क्यों मान रही हैं कि यह एक सेटअप है? मिस टैंग्यू, आपका फोन बज रहा है, आदर्श ने कहा। टैंजुए ने भौहें चढ़ाकर कॉल रिसीव किया। उसके सख्त हाव भाव से कॉल शायद उसके वरिष्ठ अधिकारी का था। मेरे साथ आइए, टांग्यू ने फोन रख दिया और आदर्श को नाव तक खींच लिया। हम कहाँ जा रहे हैं? प्रवर्तन संघ का बैठक कक्ष। टांग्यू के बाद आदर्श उसके साथ हांगजो के मैजिक एसोसिएशन बिल्डिंग पहुंचे। वे लिफ्ट से सीधे ऊपर की मंजिल पर गए। यह एक बैठक कक्ष था जिसमें पूरे शहर का एक स्पष्ट, शानदार दृश्य दिखाई देता था। कमरे के प्रवेश द्वार पर वर्दी में पुरुषों के एक समूह का परा था। उनमें से प्रत्येक के पास बल्कि उत्कृष्ट खेती थी। आदर्श अपने दिल में चिल्लाए बिना नहीं रह सका, क्योंकि प्रवेश द्वार की रक्षा करने वाले गार्ड सभी उन्नत जादूगर थे। काले लंबे बालों वाला एक आदमी बाहर आने से पहले वे कमरे के बाहर थोड़े समय के लिए इंतजार कर रहे थे। उसकी चील जैसी आंखों ने तांग्यू को देखा, फिर आदर्श को। मेरे छात्र आदर्श ने टंग्यू का परिचय कराया। उस आदमी ने इशारे से दोनों को कमरे में आमंत्रित करने से पहले थोड़ा सिर हिलाया। कमरे में एक मानक विशाल गोल मेज थी। कई उचित कपड़े पहने पुरुषों और महिलाओं को टेबल के सामने बैठाया गया था। उनमें से सात या आठ थे। शेष बीस लोग किनारे खड़े थे। वे सभी मैजिक कोर्ट से थे, उनके पहनावे को देखते हुए। कमरे के बाहर के लोग पहले से ही उन्नत जादूगर थे, लेकिन कमरे के लोग और भी चौंकाने वाले थे। क्या उसके समान स्तर पर कोई था? ये लोग जादूगरों के बीच आधिकारिक व्यक्ति थे। आदर्श लंबे काले बालों वाले आदमी को याद कर सकता था। वह चांदी की गगनचुंबी इमारत पर खड़ा था और गगनचुंबी सांप की आंखों में घूर रहा था। उसकी ताकत काफी हद तक जान कांग की ताकत से अधिक थी, लेकिन वह भी बैठने के बजाय किनारे पर खड़ा था। वह मेरा सबसे बड़ा भाई है, कीव। वह मैजिक कोर्ट का वाइस हेड भी है, तांग्यू ने आदर्श से नरम लहजे में कहा, जो उसके पास खड़ा था। आदर्श ने सिर हिलाया। वह बस यह पता लगाने की कोशिश कर रहा था कि आदमी की खेती किस स्तर पर है, जब एक मोटी दाढ़ी वाले अधेड़ उम्र के आदमी ने मेज पर अपना हाथ जोर से पटका और बोला, लोग मर रहे हैं और फिर भी आप उस जहरीले सांप की रक्षा कर रहे हैं।
मैजिक पैलेस ने मुझे बातचीत करने के लिए यहाँ नहीं भेजा। मैं यहाँ वेस्ट लेक में खतरे को खत्म करने, हांगजो में शांति लौटाने के लिए हूँ। बेहतर होगा आप गगनचुंबी सांप को हमें सौंप दें। तांग्यू ने अपनी सांस के नीचे कोसते हुए उस आदमी की ओर देखा। अपनी अध्यापिका को अपना आपा खोते देख आदर्श ने फुसफुसाया, वह कौन है? झूमेंग एनफोर्समेंट यूनियन की एक सीनेटर, टैंग्यू ने अपने दांत भींचते हुए कहा। ऐसा लगता है जैसे वह आपकी नसों पर हो रहा है, आदर्श ने कहा। तांग्यू ने आदर्श को बिना किसी जानकारी को रोके घटनाओं का पूरा क्रम बता दिया। यह पता चला कि प्रवर्तन संघ गगनचुंबी सांप के अस्तित्व से अच्छी तरह वाकिफ था। हांगजो में शासी निकाय ने मौन रूप से टोटेम जनजाति को उनके उत्तराधिकार के लिए सहमति दी। हालाँकि झू मेंग के नेतृत्व में मैजिक पैलेस में एक पूरे गुट ने इसका बहुत विरोध किया। मैजिक एसोसिएशन और एनफोर्समेंट यूनियन में झू मेंग का गुट छिपे हुए खतरों को खत्म करने का अथक हिमायती था। उन्होंने प्रस्तावित किया कि जो कुछ भी संभवतः शहरों या मानव जाति के लिए आपदा ला सकता है, उसे हर कीमत पर समाप्त किया जाना चाहिए। नतीजतन झूमेंग के गुट में वेस्ट लेक में रहने वाले टोटेम जानवर को खत्म करने के लिए सर्वोच्च प्राथमिकता के रूप में माना गया था। उन्होंने हमेशा चंद्रमा को प्रतिबिंबित करने वाले तीन पुलों पर नज़र रखी थी और शहर के खतरे को खत्म करने के लिए उच्चतम अधिकारियों को अथक रूप से प्रस्ताव दिया था। सच कहूँ तो वे सांप को शहर के अंदर रहने की अनुमति नहीं देंगे, क्योंकि कोई नहीं जानता था कि यह कब क्रोधित हो जाएगा और हांगजो शहर में एक बड़ी आपदा लाएगा। जू मेंग के प्रस्ताव ने कई सीनेटरों से समर्थन अर्जित किया था। इस प्रकार खतरे को खत्म करने के लिए पहले से ही एक ऑपरेशन की योजना बनाई जा रही थी। हालाँकि कुछ पुराने सदस्यों ने दृढ़ता से वकालत की कि प्राचीन काल से टोटेम जानवर को उनके राष्ट्र की एक महान जादुई विरासत माना जाता था। इसके अलावा स्काई स्क्रैपिंग स्नेक ने अभी तक किसी के जीवन को नुकसान नहीं पहुँचाया था। इस प्रकार जब तक हांगजो की सरकार ने निष्कासन के आदेश का अनुरोध नहीं किया, तब तक उन्हें वेस्ट लेक से गगनचुंबी सांप का पीछा करने का कोई अधिकार नहीं था। सरल शब्दों में, यह झूमिंग आपके भगवान का सबसे बड़ा दुश्मन है, दाढ़ी वाले आदमी की ओर देखते हुए आदर्श ने फुसफुसाया। मम्मक वह सीधे यहाँ हमारे खिलाफ दंडात्मक आरोप लगाने के लिए आया है, जब हताहतों की संख्या पाई गई थी। जैसे कि वह काफ़ी देर से इंतज़ार कर रहा था, तांग्यू ने कहा। लेकिन आप इतने आश्वस्त क्यों हैं कि गगनचुंबी सांप को फंसाया जा रहा है? आदर्श असमंजस में था। वास्तव में आदर्श ने माना कि इतने विशाल जानवर को शहर में रहने देना बहुत खतरनाक था। यदि टांग्यू ने उसे अपने गोत्र की विरासत के बारे में नहीं बताया होता तो वह वास्तव में झूमे के प्रस्ताव की ओर झुक जाता। बड़ा आदमी जहरीला होता है, लेकिन वह इसे बेतरतीब ढंग से नहीं फैलाता है, न ही वह इसे इंसानों के खिलाफ इस्तेमाल करेगा। यदि वह अपना जहर छोड़ रहा होता तो आपको वेस्ट लेक के आसपास एक भी जीवित वस्तु नहीं मिलेगी। एक हफ़्ते पहले हमने किसी को जाँच के लिए भेजा था। वह जिस स्थान पर दिखाई दिया, वह एक निर्माण क्षेत्र था जहाँ एक गगनचुंबी इमारत बनाई जा रही थी। जब दिखाई दिया तो वहाँ कोई नहीं था। इसके विशाल आकार ने वहाँ किसी को कुचला भी नहीं, जहर देना तो दूर। तेंजुए गुस्से में बुदबुदाया। किसी और की तुलना में टांग्यू गगनचुंबी सांप से अधिक परिचित था। वह कभी भी अकारण हत्या नहीं करता था, विशेषकर उन मनुष्यों की जो उसकी पूजा करते थे। स्काई स्क्रैपिंग स्नेक निश्चित रूप से उन लाशों के लिए जिम्मेदार नहीं था जो एक हफ़्ते बाद मिली थीं।
सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि गगनचुंबी सांप एक तरल पदार्थ का उत्सर्जन करता है, जो इस अवधि के दौरान उसके ईडिसिस में मदद करता है। इस प्रकार यह इस अवधि के दौरान जहरीला नहीं होगा। इसलिए किसी ने बड़े आदमी को उन दो लाशों के साथ फंसाया होगा जो कहीं से भी निकली थीं। तेंजुए अत्यंत आत्मविश्वासी था। मैं देख रहा हूँ, आदर्श ने सिर हिलाया। ईडिसिस के दौरान गगनचुंबी सांप जहरीला नहीं था, लेकिन जहर से दो लोगों की मौत हो गई थी। आदर्श ने यह नहीं सोचा था कि टांग्यू एक ऐसा झूठ लेकर आएगा जिसे बहुत आसानी से मान्य किया जा सकता है। यह पता चला कि कोई वास्तव में जानबूझकर गगनचुंबी सांप बना रहा था। इस बीच जनता का ध्यान भटकने वाली घटना एक बार फिर हताहतों के कारण पुनर्जीवित हो गई। कई लोगों ने सरकार से खुद को समझाने की मांग की। कुछ ने सरकार पर सच छिपाने का भी आरोप लगाया। तो आपको लगता है कि वह इसके पीछे है? आदर्श ने झूमेंग नामक सीनेटर की ओर देखा और फुसफुसाया। यह वह होना चाहिए, तेंजुए ने आत्मविश्वास से कहा। स्काई स्क्रैपिंग स्नेक को झूमेंग की आँखों में एक बड़ा कांटा माना जाता था, क्योंकि इसका अस्तित्व ही उसके चेहरे पर एक बड़ा तमाचा था। उन्होंने केवल अपनी धमकी उन्मूलन रणनीति का समर्थन करके अपनी प्रतिष्ठा अर्जित की थी। आराम से, सीनेटर झूमेंग, मेरा मानना है कि आप स्काई स्क्रैपिंग स्नेक की क्षमताओं से अच्छी तरह वाकिफ हैं। यदि आप उसे इस तरह के मजबूत जानलेवा इरादे से परेशान करते हैं तो स्थिति और भी खराब हो जाएगी। हमें इसे धीरे धीरे लेना होगा, मैजिक कोर्ट के एक वृद्ध बुजुर्ग ने मुस्कुराते हुए कहा। बकवास के साथ पर्याप्त, आप इस बार उसके लिए बहाने नहीं बना पाएंगे, झूमेंग ने मांग की। बहाने बनाओ, हमें ऐसा करने की आवश्यकता क्यों होगी? काला टोटेम सांप इस शहर में न जाने कितने सालों से रह रहा है। यह उसका निवास स्थान है। मुझे गंभीरता से समझ में नहीं आता कि हमें उसे भगाने का क्या अधिकार है। एक बुजुर्ग जो स्पष्ट रूप से टोटेम जानवर की रक्षा करने के पक्ष में था, ने एक लहजे में कहा, यह तुम्हारा कुलदेवता है, इसका हमसे कोई लेना देना नहीं है। मुझे बस इस बात की परवाह है कि क्या यह जानवर हमारे लिए खतरा पैदा करेगा। झूमेंग ने कहा, मुझे लगता है कि आप ब्लैक टोटेम स्नेक द्वारा शांति भंग करने के बारे में चिंतित नहीं हैं। आप केवल इस बात से चिंतित हैं कि जब तक वह यहाँ है, आपकी धमकी उन्मूलन रणनीति कभी भी पूरे जोरों पर नहीं होगी। इस प्रकार यह आपको अधिक समर्थक नहीं मिल पाएगा, जिसका अर्थ है कि आप कभी भी मैजिक पैलेस के अध्यक्ष नहीं बनेंगे। झूमेंग ने बकरी के साथ बूढ़े व्यक्ति को देखा और जोर से हंस पड़ा। बकरे वाले बुजुर्ग ने बदले में ठंडेपन से परेशान किया। बैठक में किसी ने भी प्रवर्तन संघ के इस सीनेटर को नाराज करने की हिम्मत नहीं की, लेकिन वह लोमिया उससे कभी नहीं डरे। लोमिया खुद भी एक सीनेटर थे, लेकिन उन्होंने सत्ता का पीछा करने वाले किसी व्यक्ति के लिए एक कदम पत्थर के रूप में काले टोटेम सांप की बलि देने की अनुमति कभी नहीं दी। मैं यह स्पष्ट कर दूंगा, सीनेटर लोमिया, वे जिस राक्षस देवता की पूजा करते थे वह मनुष्यों को हानि पहुंचा रहा है।
अगर आपको लगता है कि मैं जानबूझकर उन पर हमला कर रहा हूँ तो आगे बढ़े और हाल ही में सामने आए आतंक के बाद जनता को शांत करने की कोशिश करें। इस नगर में रहने वालों को शांति दो। मुझे यकीन है कि आप सार्वजनिक रूप से स्वीकार कर सकते हैं कि आप एक विशाल सांप की पूजा कर रहे हैं और देखें कि वे क्या सोचेंगे, जू ने कहा। टोटेम बीस्ट के अभिभावक टैंग्यू का धैर्य समाप्त हो गया और वह ज़ोर से बोला, ब्लैक टोटेम सांप कभी किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। आप कैसे साबित कर सकते हैं कि दो लाशें उसी की करतूत थीं? कहाँ से आया है यह बछड़ा? क्या आपको यहाँ बोलने का अधिकार है? सीनेटर जूमेंग के बगल में खड़ा एक पैलेस गार्ड टूट गया। जूमेंग ने तांग्यू पर एक नज़र डाली और उसे तुरंत पहचान लिया। उसने रॉयल गार्ड को नीचे खड़े होने का इशारा करते हुए अपना हाथ लहराया। सब कुछ सबूत के साथ आना है। क्या आपको नहीं लगता कि आपको मिली दो बेतरतीब लाशों की मौत के लिए ब्लैक टोटेम स्नेक पर आरोप लगाना हास्यास्पद है? तांग्यू को बोला। तंग्यू, बस इतना ही कर लो, पीछे हटो, मैजिक कोर्ट के प्रमुख तांग झोंग अपने पैरों पर खड़े हुए और जूमेंग पर नज़र डाली, मेरी भतीजी सही कह रही है। आरोप को साक्ष्य के साथ समर्थित करने की आवश्यकता है। अगर हमारा टोटेम बीस्ट वास्तव में मारना चाहता है तो मुझे नहीं लगता कि वह लाशों को पीछे छोड़ेगा। दो सड़ी हुई लाशें क्यों होंगी जो घटना के एक हफ़्ते बाद ही खोजी गईं? या शायद आपको लगता है कि आप हमारे साथ मंदबुद्धि की तरह व्यवहार कर सकते हैं और हमारे टोटेम बीस्ट पर दो लाशों की मौत के लिए जिम्मेदार होने का झूठा आरोप लगा सकते हैं। एक मध्यस्थ ने कहा, यह सही है, हमें मामले की और जाँच करनी है। जाँच मेरी विशेषता नहीं है। मेरा काम किसी भी संभावित खतरे को खत्म करना है। तथ्य यह है कि उसने खुद को व्यस्त शहर में दिखाया था, उसे हमारे सर्वोच्च प्राथमिकता वाले लक्ष्य के रूप में सूचीबद्ध करने के लिए पर्याप्त है। आपके पास ब्लैक टोटेम स्नेक को सौंपने के लिए दो दिन हैं, या मैं खुद उससे निपट लूँगा। जूमेंग ने काफ़ी मज़बूत रवैये में दो अंगुलियों से इशारा किया। तुम अविश्वसनीय हो। हमारे टोटेम जानवर की निंदा करने के लिए अपनी बकवास धमकी उन्मूलन रणनीति का उपयोग करना बंद करें। बकरे वाला बूढ़ा गुस्से से दहाड़ा। मैं एक सीनेटर हूँ। मेरे पास ओरिएंटल पर्ल टॉवर और मैजिक पैलेस द्वारा प्रदान किया गया सर्वोच्च अधिकार है। अब अगर मैं कहूँ कि वह एक खतरा है तो वह एक खतरा है जूमेंग का अपने टोटेम बीस्ट का बचाव करने वाले जिद्दी लोगों के साथ अपना समय बर्बाद करने का कोई इरादा नहीं था। ब्लैक टोटेम स्नेक ने अपने अचानक प्रकट होने से शहर के लिए खतरा पैदा कर दिया था। हताहतों की खोज की जा रही थी। लोग सरकार से स्पष्टीकरण की मांग करेंगे। फरमान हो या लोगों की मर्ज़ी, ब्लैक टोटेम स्नेक का होगा सफाया। जूमेंग अपने रॉयल गार्ड्स को लाया और लोगों के कमरे को अवाक छोड़कर चला गया। जो लोग तटस्थ थे और ओरिएंटल पर्ल टॉवर और मैजिक पैलेस की ओर झुके हुए थे, उन्होंने छुट्टी ले ली। परिणाम मूल रूप से तय किया गया था। जूमेंग एक मज़बूत बयान और सबूत के साथ आई थी। ब्लैक टोटेम स्नेक इस बार बच नहीं पाएगा। बैठक में भाग लेने वाले अधिकांश लोग जा चुके थे। केवल मैजिक कोर्ट के प्रमुख तांग झोंग के साथ बकरी के साथ बूढ़ा आदमी लुओमिया, लंबे काले बालों वाला आदमी कियू टैंगयुए और आदर्श चले गए। टैंग झोंग ने आह भरते हुए कहा, मैंने इसकी उम्मीद नहीं की थी कि यह इस तरह से निकलेगा, जबकि हम इसे बचाने के लिए बेहद सतर्क रहे हैं, वह काफ़ी थके हुए लग रहे थे। अब क्या करें? झूमेंग टोटेम बीस्ट से निपटने के लिए संकल्पित है।
इस बार उनका पलड़ा भारी है। यहाँ तक कि अगर हम एक उच्च अधिकारी को एक लिखित बयान प्रस्तुत करते हैं तो हम भीड़ को शांत करने में सक्षम नहीं होंगे, ह्यू ने कहा। मुझे लगता है कि जू मेंग सिर्फ़ कठिन अभिनय करने की कोशिश कर रही है। अगर वह टोटेम बीस्ट का सामना करना चाहता है तो उसे करने दें। अगर वह ब्लैक टोटेम स्नेक को पछाड़ सकता है तो उसने सदियों पहले ही ऐसा कर लिया होता, वह आज तक इंतज़ार क्यों करता? वह टोटेम बीस्ट की ताकत से डरा हुआ है, सीनेटर लुओ मिया ने अपनी बकरी को सहलाते हुए कहा। सीनेटर लुओ, आप शायद यह नहीं जानते। टोटेम बीस्ट हर दस साल में एक सीसिस से गुजरता है। उसने खुद को केवल शहर में दिखाया क्योंकि वह इस अवधि के दौरान काफ़ी गर्म स्वभाव का है। एक सीसिस के दौरान उनकी ताकत काफ़ी कमज़ोर होगी, तांग झोंग ने कहा। क्या आप यह कह रहे हैं कि वह जल्द ही अपना परमानंद होगा? लुओ मियाँ दंग रह गई। बिल्कुल, यह परेशानी है। यह झू मेंग जानती थी कि सही समय कैसे चुनना है। हमें लगता है कि हमारे बीच एक गद्दार है, ह्यू ने नरम आवाज़ में कहा। यह बहुत अधिक संयोग था। झू मेंग मांग कर रहा था क्योंकि वह अच्छी तरह से तैयार था। यह सबसे अधिक संभावना थी कि गद्दार ने झू मेंग को मृत्युदंड के बारे में बताया था। Thank you, मैं चाहता हूँ कि आप पहले से ही टोटेम बीस्ट को दूर ले आएँ और उसके लिए एक सुरक्षित जगह ढूंढे ताकि वह अपनी मृत्यु को समाप्त कर सके, टैंग झोंग ने कहा। मम्मा समझ गया, तांग्यू ने सिर हिलाया। फिर मैं उनकी सुरक्षा के लिए जिम्मेदार होऊँगा, ह्यू ने कहा। तांग झोंग ने अपना सिर हिलाया और कहा, इस अवधि के दौरान टोटेम जानवर बहुत संवेदनशील होता है। वह अपने से बीस ली के भीतर किसी भी कमांडर स्तर के दानव जानवर या उन्नत जादूगर के प्रति शत्रुतापूर्ण होगा। तांग झोंग ही एकमात्र व्यक्ति है जिसे वह इस दूरी के भीतर अनुमति देगा। तांग झोंग ने विशेष रूप से आदर्श पर नज़र डाली और बिना पूछे उसकी खेती को तुरंत देख लिया। यह युवा जादूगर अभी उन्नत स्तर का नहीं है, इसलिए यह उसके लिए कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। उसका, हम किसी बाहरी व्यक्ति को इतनी महत्वपूर्ण चीज़ का प्रभारी कैसे बना सकते हैं? इसके अलावा, क्या एक मध्यवर्ती जादूगर हमारे लिए उपयोगी होगा? जू मेंग द्वारा लाए गए रॉयल गार्ड सभी विशेषज्ञ हैं, ह्यू ने तुरंत सुझाव का विरोध किया। ह्यू, तुम उसके बारे में गलत हो। यह युवा जादूगर वास्तव में हमारे लिए बहुत उपयोगी हो सकता है, तांग झोंग ने कहा। आदर्श स्वाभाविक रूप से पूरी तरह से भ्रमित था क्योंकि उसने बातचीत सुनी।